दोस्तों नेक्स्ट अपना इंपॉर्टेंट टॉपिक है that is judicial system. यहां पर हम जानने की कोशिश करेंगे कि पिछले एक साल में क्या इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हुए हैं जुडिशियरी के पॉइंट ऑफ व्यू से, चाहे फिर वो सुप्रीम कोर्ट का कोई डिफरेंट आप कह सकते हो एक इंपॉर्टेंट कोई जजमेंट आया हो, या कोई हाई कोर्ट का कोई जजमेंट है, या फिर अभी रिसेंट टाइम में डिजिटलाइजेशन को प्रमोट करने के लिए सुप्रीम कोर्ट या जुडिशरी के द्वारा कोई एक कहते हैं एक्शन लिया गया है, या फिर हम ये कहें कि हमारा जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है उसके तहत रहते हुए कोई नया इनोवेटिव काम किया गया है, उससे संबंधित कोई जजमेंट है। और इसके साथ साथ में हमें ये भी पता होना चाहिए कि यहाँ पर बार बार दो तीन इंपॉर्टेंट कोड्स की बात आएगी। एक तो आईपीसी हो गया, एक आपका सीआरपीसी हो गया, और कई बार एविडेंसेस एक्ट की भी बात होती है, क्योंकि मोर और लेस इन तीनों ही कोड्स या फिर लॉज पे डिपेंडेंट होता है हमारा क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम। अब क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के मेजर तीन पिलर होते हैं, पहले तो हमें वो पता होना चाहिए। एक तो देखो पुलिस, जिसके पास में सबसे पहले किसी भी क्राइम की रिपोर्ट आती है और इन्वेस्टिगेशन का काम करना होता है। दूसरी हो गई जुडिशियरी, वो ये देखेगी कि भाई जिसके खिलाफ में केस दायर हुआ है और जित जो एविडेंसेस पुलिस ने सबमिट किए हैं वो एक कोहेरेंस में है कि नहीं है। एक इंडिविजुअल को जिसको अक्यूज करार किया गया है, जिस पे एक तरीके से आरोप लगाया है, वो एक्चुअल में दोषी है या नहीं है, उसको सजा होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए, वो जुडिशरी करेगी। और फिर उसके बाद में आ जाती है जेल। अगर किसी इंडिविजुअल का आरोप जो है वो दोष में साबित हो गया कि हाँ वाकई में इस इंडिविजुअल ने कमिट किया था ये क्राइम, तो उसका कन्विक्शन होगा, उसको सजा मिलेगी, और सजा के अकॉर्डिंग फिर उसको जेल में रखा जाएगा या फिर जो कुछ भी एक्स वाई जेड उसको सजा मिल रही है। तो अगर वो जेल में पहुंचा तो जेल में फिर काम होगा उसके रेफॉर्मेशन का, कि उसने जो कुछ भी गड़बड़ियां की हैं वो गड़बड़ियां अगर उसको फिर से नॉर्मल लाइफ के लिए छोड़ दिया जाए तो वो रिपीट ना करे। तो उसके लिए एक ट्रेनिंग टाइप होती है जिसमें बहुत ज़्यादा रिगरस पनिशमेंट के तौर पे भी देखा जा सकता है, जिसको एक पर्टिकुलर एरिया में कन्फाइन कर दिया और वहां पर सारा काम चलता है। ये सारा जो काम है ना सीजेएस का, क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम का, ये मोर और लेस इन तीनों कोड्स या तीनों लॉज पे डिपेंडेंट होता है। आईपीसी है, ये एक सब्सटैंटिव लॉ है जो कि डिफाइन करता है कि क्या तो ऑफेंस है, ठीक है, क्या उसके लिए पनिशमेंट होगी। मोर और लेस पुलिस के द्वारा जब भी कोई चार्जशीट तैयार की जाती है ना एक इन्वेस्टिगेशन के बाद में, जो डॉक्यूमेंट जो जुडिशरी के पास जाता है, है ना, तो वो मोर और लेस आईपीसी के आधार पर ध्यान रखते हुए ही पुलिस के द्वारा तैयार किया जाता है। वहीं फिर जुडिशरी के पास में जब चला गया केस, तो जुडिशरी एक प्रोसेस फॉलो करती है कि किसको क्या कितना पनिशमेंट मिलना चाहिए, कितनी ग्रेविटी है, सिचुएशन क्या कह रही है, कैसा केस है, उसके हिसाब से फिर पनिशमेंट डिसाइड करना या फिर कोई रेमेडी देनी है, तो वो प्रोसेस जो है वो सीआरपीसी के आधार पर फॉलो किया जाता है। और पुलिस के द्वारा जो भी इन्वेस्टिगेशन की जाती है उसमें एविडेंसेस एक्ट के आधार पर जो भी डिफाइंड प्रॉपर एविडेंसेस बताए गए हैं, हाँ भाई इसको एक सबूत के तौर पे कंसिडर किया जा सकता है, सबूत लेने का ये आपका तरीका होगा और इस फॉर्म में आपके पास में सबूत होने चाहिए, वो फिर एविडेंसेस एक्ट के अंडर में आ जाता है। तो एक मोटी मोटी अगर अंडरस्टैंडिंग डेवलप करें तो ये तीनों इंपॉर्टेंट कोड्स हैं या लॉज हैं जिनके आधार पर हमारे यहाँ पर क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है वो काम करता है। और इन्हीं चीज़ों को हम आगे डिटेल में समझने वाले हैं एक एक करके अलग अलग आर्टिकल्स में। तो सबसे पहला आर्टिकल आपके सामने charge sheets and FIR. Recently Supreme Court ने क्या कहा कि देखो चार्ज शीट है ना, ये कोई पब्लिक डॉक्यूमेंट नहीं है जो हर कोई ये डिमांड कर दे कि भाई इसको तो सुप्रीम मतलब कोर्ट्स के द्वारा या फिर पुलिस के द्वारा पब्लिक डोमेन में डाल देना चाहिए, जैसे कि किसी वेबसाइट पे अपलोड कर दिया, एप्लीकेशन पे अवेलेबल करा दिया। बोले इसमें बहुत प्रॉब्लम है। सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट है 1991 का, याद रखें 1991 का एक केस है जिसका नाम है K Veeraswami, K Veeraswami versus Union of India. ये 1991 के जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा था कि पुलिस जब इन्वेस्टिगेट करती है ना, तो उस इन्वेस्टिगेशन के बाद में जो फाइनल डॉक्यूमेंट तैयार होता है जिसमें अक्यूज्ड, कन्विक्ट, ऑफेंस, इनकी सारी डिटेल पुलिस के द्वारा मेंशन की जाती है, तो ये डॉक्यूमेंट मोर और लेस उस इन्वेस्टिगेशन का एक फाइनल डॉक्यूमेंट होता है। पुलिस की तरफ से ये फाइनल डॉक्यूमेंट जो है वो कहीं ना कहीं बहुत सेंसिटिव इंफॉर्मेशन कैरी करता है। अगर इस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट को पब्लिक कर दिया जाए तो यहां पर जो इंडिविजुअल इन्वॉल्व है इस पर्टिकुलर इशू में, चाहे फिर वो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी है, चाहे अक्यूज्ड है, चाहे कोई विक्टिम है, तो उनके अधिकारों का वायलेशन हुआ कि नहीं। तो इस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि ये एक पब्लिक डॉक्यूमेंट नहीं है। आप ये कहो कि हाँ जी इसको फ्रीली पब्लिक के लिए अवेलेबल करा देना चाहिए, बोले इसमें बहुत ज़्यादा रिस्क रहती है। और पब्लिक डॉक्यूमेंट की डेफिनेशन की बात करें तो सीधी बात है, एविडेंसेस एक्ट है ना, एविडेंस एक्ट जो है उसमें सेक्शन 74 और 76 में पब्लिक डॉक्यूमेंट क्या है क्या नहीं है उसके बारे में आपको प्रोविजन हो जाएगा, मिल जाएगा, ठीक है। बट सुप्रीम कोर्ट ने क्या कह दिया, चार्जशीट जो है वो एक पब्लिक डॉक्यूमेंट नहीं है। चार्जशीट क्या होती है ये मैंने आपको अच्छे से पहले समझा दिया कि एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जो पुलिस के द्वारा इन्वेस्टिगेशन के बाद तैयार किया जाता है। इससे संबंधित प्रोविजन आपको सीआरपीसी के सेक्शन 173 के तहत मिलेगा, ये ध्यान रखें, ठीक है। इसके अलावा इसमें क्या-क्या इंफॉर्मेशन होगी, भाई सीधी बात है कौन-कौन इन्वॉल्व है वहां पर, किसने केस किया है, विक्टिम कौन है, अक्यूज्ड कौन है। इसके अलावा इंफॉर्मेशन किस तरीके की उसमें आ रही है उसका नेचर वहां पर रहेगा, साथ में ऑफेंस क्या इन्वॉल्व था उसके बारे में भी वहां पर डिटेल्स अवेलेबल होंगी। एक चीज हमेशा ध्यान रख लेनी है कि किसी इंडिविजुअल पे आरोप लगाया गया और उसको अरेस्ट कर लिया गया, ओके, और अरेस्ट करने के बाद में जब इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट की गई पुलिस के द्वारा, तो आप क्या देखते हो कि इन्वेस्टिगेशन का जो काम है वो दो से तीन महीनों के अंदर अंदर कंप्लीट हो जाना चाहिए, अदरवाइज जिसको आपने अरेस्ट किया है वो इलीगल डिक्लेयर कर दिया जाएगा और आपको अरेस्ट किए हुए इंडिविजुअल को छोड़ना पड़ेगा। तो ये अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट हो जाता है और इसी बात को ध्यान रखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि chargesheet is not a public document, right. इसी के साथ में कई बार हम क्या कंफ्यूज कर जाते हैं कि एफआईआर और चार्जशीट ये दो इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं जो कि क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में या फिर कहें कि पुलिस से रिलेटेड जब भी कोई इशू आता है तो इनका हाईलाइट होना तो लाजमी हो जाता है। तो आपको ध्यान रखना है कि एफआईआर बेसिकली वो एक इंफॉर्मेशन है जो कि एक विक्टिम है वो पुलिस को आकर के रजिस्टर करवाते हैं। फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट कि हाँ भाई मेरे साथ में एक्स वाई जेड क्राइम हुआ है और इसके संबंध में मैं इन लोगों को जानती हूं जिन लोगों ने ये क्राइम कमिट किया है, तो आप इनके ऊपर कार्रवाई करिए। तो एफआईआर तो देखो इनिशियल स्टेज का काम हो गया। वहीं चार्जशीट की बात करें तो पुलिस जब अपना पूरा इन्वेस्टिगेशन कर लेती है विद इन सिक्सटी टू नाइंटी डेज और उसके बाद में अपना जो पूरा प्रॉपर डॉक्यूमेंट तैयार करती है वो हो गया आपका चार्जशीट। अब एफआईआर की बात आती है तो उसमें एक इंपॉर्टेंट नई टर्म ऐड हुई है, या फिर नई तो क्या बोलेंगे, बहुत ज्यादा ट्रेंड होने वाली अभी रिसेंट टाइम की एक वर्ड है, दैट इज जीरो एफआईआर। होता क्या है कि 2012 में दिल्ली में निर्भया केस हुआ था, अगर आपको थोड़ा बहुत आइडिया हो तो। उस निर्भया केस के बाद में एक कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की गई थी, justice J S Verma committee, और उस कमेटी ने अपने रिपोर्ट में यह कहा था, अपने रिकमेंडेशन में यह कहा था कि देखो इस तरीके के जो हीनियस क्राइम होते हैं ना, रेप वाले जैसे, तो ऐसे केसेस में एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम देखी जाती है कि क्राइम कमिट हो गया एक एरिया में जिसके ऊपर किसी एक पुलिस स्टेशन का ज्यूरिसडिक्शन है, बट वो क्रिमिनल जो है वो कहीं ना कहीं दूसरे किसी एरिया में चला जाता है। अब ऐसी परिस्थितियों में क्राइम कहां पर हुआ, केस किस पुलिस स्टेशन के अंडर है, इंडिविजुअल जिसके साथ में वो पर्टिकुलर क्राइम हुआ है जिसको हम विक्टिम बोलेंगे, वो विक्टिम कैसे यहां पर फिर जस्टिस की इंश्योर कर सकता है कि हाँ जी मुझे न्याय मिलेगी। तो ऐसी परिस्थितियों में उनके पास में एक स्कोप रहता है कि वो अपने नियर बाई पुलिस स्टेशन पे जाकर के, जहां पर भी वो मतलब होश आवास में है, जाकर के अपनी एफआईआर लॉन्च करवा दे और फिर उसके बाद में उस एफआईआर को वो पुलिस स्टेशन जिसने एफआईआर लॉन्च की है वो उस एडिक्वेट पुलिस स्टेशन में ट्रांसफर कर देगा जिस पुलिस स्टेशन का वो पूरा मुद्दा है। तो इस तरीके से एक इंडिविजुअल जो वाकई में क्राइम का शिकार हो चुका है या चुकी है, तो वो कहीं ना कहीं अपनी जस्टिस इंश्योर करने के लिए उसको ये नहीं सोचना पड़ेगा कि भाई मेरे साथ में जो कुछ भी हुआ है वो किस पुलिस स्टेशन के ज्यूरिसडिक्शन में आता है। एक बार आप एफआईआर कराओ, फिर जिस भी ज्यूरिसडिक्शन में आता है उसमें आपकी एफआईआर जो है वो ट्रांसफर कर दी जाएगी। तो इस तरीके की जो एफआईआर है ना, इसको बोलते हैं जीरो एफआईआर। और इसका प्रोविजन कहां पर आया? जस्टिस जेएस वर्मा कमेटी की रिकमेंडेशन के आधार पर। इससे क्या होता है कि सही समय रहते हुए जल्दी से जल्दी इंडिविजुअल को जस्टिस मिल सके। ठीक है, एफआईआर और चार्जशीट की बात करें तो इसमें मोटा डिफरेंस तो मैंने आपको बता दिया, बट यहां पर एक चीज नोटिस कर सकते हो कि चार्जशीट की डेफिनेशन तो आपको सीआरपीसी में मिल जाएगी, बट एफआईआर के बारे में सीआरपीसी और आईपीसी में कहीं पर भी मेंशन्ड नहीं है। बट यस, सीआरपीसी में सेक्शन एक सौ चौवन है ना, वो पुलिस के रूल रेगुलेशंस की बात करता है और उन रूल रेगुलेशन में आपको एफआईआर के बारे में प्रोविजन मिलेगा, ना कि डायरेक्टली आईपीसी या सीआरपीसी में। ठीक है, चार्जशीट मैंने बता दिया, फाइनल डॉक्यूमेंट होता है एक तरीके का, फाइनल रिपोर्ट होती है, जबकि एफआईआर फर्स्ट इंस्टेंस होता है जहां पर एक इंडिविजुअल के साथ में अगर कोई कॉग्निजेबल ऑफेंस हुआ है तो उससे संबंधित सीधी रिपोर्ट दायर की जाए। कॉग्निजेबल ऑफेंस कौन से होते हैं? वो ऑफेंसेस जिनके लिए बिना किसी मजिस्ट्रेरियल अप्रूवल के, बिना किसी वारंट के आप अरेस्ट कर सकते हो और फिर उसके बाद में इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट होगी, राइट। चार्जशीट की बात करें तो सीधी बात है, इसमें एक डॉक्यूमेंट जो होता है वो कहीं ना कहीं आपके पूरा डिटेल के साथ में मजिस्ट्रेट के सामने जाती है, फिर मजिस्ट्रेट फाइनल करता है कि हाँ भाई एक्चुअल में जिस अक्यूज के खिलाफ में पूरी कार्रवाई हो रही है वो है आरोप, वो दोषी है कि नहीं है। तो चार्जशीट तो एक सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट हो गया जुडिशरी के लिए। वहीं दूसरी तरफ एफआईआर जो है वो पुलिस को इन्फॉर्म करने के लिए फर्स्ट रिपोर्ट है। तो इस तरीके से ये अपने आप में एक इंपॉर्टेंट प्रोविजन हमें समझना था चार्जशीट एंड एफआईआर से रिलेटेड, और सुप्रीम कोर्ट का जो वर्डिक्ट था वो हमने देख ही लिया। चलते हैं आगे। नेक्स्ट जो आर्टिकल है that is mandatory minimum sentencing. देखो इसमें क्या होता है कि पिछले साल 2023 से लेकर के हम करंट अफेयर कवर करना है, 2023 का केस है ये। तो बेसिकली सुप्रीम कोर्ट में आप देखते हो कि एक पिटिशन लगती है और वो पिटिशन कुछ ऐसी है जिसमें ये प्रोविज इसमें ये डिमांड की गई थी कि गैंग रेप से रिलेटेड कोई केस आए और उसमें भी जो माइनर्स होते हैं, माइनर का मतलब आप मानो नाबालिग, ओके, 18 से जो कम उम्र है वो, तो बोले उनके साथ में अगर कोई गैंग रेप हो रहा है, ठीक है, या फिर पर्टिकुलरली हम बात करें केवल 12 साल या उससे कम उम्र के जो इंडिविजुअल्स हैं उनके साथ में अगर कोई गैंग रेप होता है तो उस केस में जो मैंडेटरी मिनिमम सेंटेंसिंग का जो प्रोविजन है ना, उसको कहीं ना कहीं बोले एक बार रिव्यू करने की जरूरत है। इस तरीके की पिटीशन लगाई गई सुप्रीम कोर्ट में और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की लीडरशिप में जो बेंच है उसने डिसाइड किया कि हम इसको रिव्यू करेंगे। तो सबसे पहली चीज तो हमें ये ध्यान रखनी है कि जो मिनिमम मैंडेटरी सेंटेंस की हम बात कर रहे हैं उसका प्रोविजन कहां पर है, वो इंडियन पीनल कोड के सेक्शन 376 डी बी में इसके बारे में प्रोविजन है। तो सबसे पहले तो हमें यह पता होना चाहिए कि मिनिमम मैंडेटरी सेंटेंसिंग का मतलब क्या है। देखो सीधी बात है, किसी भी ऑफेंस के लिए, किसी भी ऑफेंस के लिए उसमें पर्टिकुलर हम हीनियस क्राइम्स की बात कर रहे हैं जिनके अंदर कोई रिलैक्सेशन का प्रोविजन जनता नहीं चाहती, तो वहां पर कहीं ना कहीं जनता की बोल दो या फिर सिस्टम में नहीं होना चाहिए, ये कह सकते हैं हम इफेक्टिवली। तो पॉइंट यहां पर आ रहा है कि मिनिमम मैंडेटरी का मतलब हो गया कि कम से कम इतनी सजा तो उस पर्टिकुलर क्रिमिनल को मिलनी ही चाहिए। इसका मतलब ये हो गया कि वहां पर कोर्ट की कोई डिस्क्रिशन ना रहे। कहने का मतलब सुनवाई चल रही है किसी केस के बारे में, मान लो कोई गैंगरेप का ही केस है, तो सुनवाई के दौरान कोर्ट ये ना डिसाइड करे कि कितनी सजा देनी है कितनी नहीं सजा देनी है। भाई सीधी बात है, हीनियस क्राइम है, बहुत संगीन अपराध है, तो ऐसे में उसको कम से कम इतनी सजा तो होनी चाहिए, ज्यादा करो तो बात अलग है। जैसे लाइफ टाइम इंप्रिजनमेंट दो, डेथ सेंटेंस दो, वो एक बात अलग है, बट मिनिमम इतने सालों की, सात साल, तेरह साल, चौदह साल, पंद्रह साल की कम से कम इतनी सजा तो उस क्राइम की होनी ही चाहिए। वो होती है मिनिमम या मैंडेटरी मिनिमम सेंटेंसिंग, राइट। इसकी डिमांड क्यों की जा रही है? क्योंकि फिर क्या होता है, कई बार जुडिशरी जो है वो कहीं एक तरीके से अपने डिस्क्रिशन यूज करती है। अब सीधी बात है, जजमेंट जो दिए जाते हैं उसमें कहीं ना कहीं एक स्कोप बना रहता है। इसी बात की डिमांड जो है वो सुप्रीम कोर्ट में की गई कि भाई देखो इसको रिव्यू करो कि कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट के अपने अथॉरिटीज हैं, वो भी आ, सुप्रीम कोर्ट का मतलब जुडिशरी की जो अथॉरिटी है वो भी एक तरीके से प्रोटेक्ट होनी चाहिए। और जिस क्राइम की हम बात कर रहे हैं उस क्राइम में फाइनल हो गया कि हाँ बंदा यही दोषी है, तो फिर उसके लिए कोई रिलैक्सेशन नहीं होना चाहिए, कम से कम इतनी सजा तो हो जिससे कि समाज में एक प्रॉपर मैसेज भी जाए। तो ये प्रोविजन है आपका मैंडेटरी मिनिमम सेंटेंसिंग का। इसके बारे में जो हमने प्रोविजन लिया है ना, ये बेसिकली अमेरिका और कैनेडियन जो सिस्टम है उससे हमने ये मोर और लेस पिक किया है। आप एक चीज ध्यान रखें, ये जो मैंडेटरी मिनिमम सेंटेंसिंग का जो प्रोविजन है ना, इसमें एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज आ जाती है कि इसमें इसका फायदा तो क्या है, इसका फायदा तो ये होता है कि जुडिशरी फिर बाद में ज्यादा रिलैक्सेशन की तरफ ना जाए और जिसको जितना पनिशमेंट कम से कम मिलना चाहिए उतना मिल जाए। बट वहीं दूसरी तरफ प्रॉब्लम क्या हो जाएगी, अगर मैंडेटरी मिनिमम सेंटेंसिंग की तरफ सबकी मतलब जो भी केसेस आ रहे हैं उनमें अगर रिलाई करना शुरू कर दिया तो फिर कहीं ना कहीं जेल्स जो है वो ओवर क्राउड होने लग जाएंगी, क्योंकि फिर आप क्या करोगे कि कम से कम भाई इतनी सजा तो है जेल में जाओ, इतनी सजा तो है जेल में जाओ, ऐसे में फिर बाद में ओवर क्राउड हो जाएंगी जेलें, जो कि बहुत ज्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती हैं। तो ऐसे में ये अपने आप में थोड़ा सा एक चीज हमें समझनी थी, मैंडेटरी मिनिमम सेंटेंसिंग का मतलब क्या होता है। ठीक है, चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल है न्यूट्रल साइटेशन। देखो इसमें हमें थोड़ा सा ये समझना है न्यूट्रल साइटेशन सिस्टम, इसमें हमें थोड़ा ये समझना है कि एक्चुअल में साइटेशन क्या होता है और साइटेशन में फिर न्यूट्रलिटी का क्या पर्पस है। देखो जब कभी भी सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कोई जजमेंट दिया जाता है ना, ध्यान से समझना, जब भी कोई जजमेंट दिया जाता है तो उस जजमेंट को अलग-अलग जर्नल्स, अलग-अलग जगह पे जहां जहां पर भी उनको रिकॉर्ड किया जाता है, मान लो कोई पब्लिकेशन है, कोई बुक पब्लिश करने वाला है, कोई आप कह सकते हो लॉ से रिलेटेड डॉक्यूमेंट मेंटेन करने वाली कोई एजेंसी है, तो उनके द्वारा उन केसेस को क्या किया जाता है, अलग-अलग तरीके से अलग-अलग फॉर्मेट्स में स्टोर किया जाता है। सबका अपना अपना स्टैंडर्ड होता है, भाई सीधी बात है। जैसे कि अब मान लो कोई भी हम एक्स वाई जेड केस ले लें, 2017 का पुट्टास्वामी केस ले लेते हैं। अब उस केस को किस तरीके से आप रिकॉर्ड कर रहे हो उसका सीक्वेंस है। मान लो पहले साल लिख दिया, फिर केस का नाम लिख दिया, फिर डेट लिख दी, फिर कुछ और लिख दिया। एक तो फॉर्मेट हो गया ये, और एक फॉर्मेट ये हो गया कि पहले आपने नाम लिख दिया केस का, साल लिख दिया, फिर उसके बाद में उसमें पर्टिकुलर फाइल में कहां पर कौन से पेज पे वो मेंशन्ड है या फिर किस टाइम पर वो एक तरीके से जजमेंट आया था। अब इन दोनों में आप देखोगे तो बात के एस पुट्टास्वामी केस की हो रही है, बट आप देखोगे कि फॉर्मेट बिल्कुल डिफरेंट है। तो ये फॉर्मेट जो होता है ना, जिससे हम आइडेंटिफाई कर पाते हैं कि किस केस की बात हो रही है, this is known as citation. और वहीं पर ये दो अलग अलग फॉर्मेट है, केस एक ही है। अब ऐसे में आप ये बताओ कि आप किस जगह पर किसको कोट करना चाह रहे हो। मान लो सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही है और इस पर्टिकुलर केस को आप कोट करना चाहते हो, तो अब आप कौन से डॉक्यूमेंट को लेकर के जाओगे, फिर उस डॉक्यूमेंट को ले जाकर के सुप्रीम कोर्ट में जज साहब को बताओगे, जज साहब फला फला केस, फला फला साल, ये पेज नंबर, इसमें ये बात कही है सुप्रीम कोर्ट ने प्रीवियसली। तो वो बात आप कोट करोगे तो सुप्रीम कोर्ट के पास में एक कंफ्यूजन वाली सिचुएशन क्रिएट हो जाएगी, और नॉर्मल आदमी के लिए भी कंफ्यूजन वाली सिचुएशन क्रिएट हो जाएगी कि भाई आप किस पर्टिकुलर केस की बात कर रहे हो, किसमें आप कौन से सीख पहले, पहले साल बोल रहे हो, फिर क्या बोल रहे हो। एक प्रॉपर स्टैंडर्ड तो फॉर्मेट होना ही चाहिए ना। इसी चीज को फाइनल करने के लिए सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ये कदम उठाया जा रहा है कि जी हम जो है वो न्यूट्रल साइटेशन सिस्टम अब जल्दी ही स्टार्ट करने करेंगे। इसके चलते क्या होगा, कंफ्यूजन नहीं होगा। साइटेशन का मतलब मैंने बता दिया, एक आइडेंटिफिकेशन टैग होता है जिसमें रेफरेंस नंबर अवेलेबल होते हैं, किस साल का क्या जजमेंट है और किस तरीके से उसकी इंडेक्सिंग की हुई है। तो क्यों ना एक ही इंडेक्स का, एक ही सीक्वेंस का या एक ही तरीके का पैटर्न में किसी भी जजमेंट को स्टोर किया जा रहा है अलग अलग जर्नल्स में, अलग अलग बुक्स में, तो कहीं कंफ्यूजन होगा क्या? नहीं। बस यही है आपका neutral citation system. I hope आपको ये चीज समझ में आ गई होगी। आगे चलते हैं। अगला आर्टिकल है जुडिशियल मेजोरिटेरियनिज्म। देखो अभी क्या होता है, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा अभी डीमोनेटाइजेशन वाले केस में क्या होता है, जजमेंट दिया जाता है। अब डीमोनेटाइजेशन वाला जो केस था उसमें आपको पता है बहुत से लोग खुश नहीं थे, है ना, कि एकदम से सरकार ने 8 नवंबर 2016 को 500 और 1000 रुपए के जो नोट थे वो बंद कर दिए। अब ऐसे में सुप्रीम कोर्ट में वो केस जाता है और सुप्रीम कोर्ट ने मोर और लेस उस सरकार के उस जजमेंट को मोर और लेस अपहेल्ड किया, बोला कोई प्रॉब्लम नहीं है, आरबीआई एक्ट 1934 अलाउ करता है गवर्नमेंट को इस तरीके के एक्शन लेने के लिए। अब ऐसी परिस्थितियों में वहां पर जो केस गया था वो बेसिकली ये देखने की चीज थी कि जज आ, मतलब जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस की जो बेंच थी वो कहीं ना कहीं ऑड नंबर्स में होती है, कम से कम पांच जजेस पांच जजेस की बेंच बैठती है अगर कोई भी कॉन्स्टिट्यूशनल इशू आता है तो, और पांच, पांच के बाद में सात, नौ, ग्यारह, तेरह, इस तरीके से ऑड नंबर में जजेस को बिठाया जाता है। इससे क्या हो कि अगर कोई वर्डिक्ट स्प्लिट भी आ रहा है तो उस केस में जजमेंट कहीं ना कहीं उसके उस हिसाब से हो जाएगा जो कि ज्यादा जजेस के द्वारा दिया जा रहा है। जैसे कि आपने एडीएम जबलपुर केस का नाम सुना होगा, जिसमें यह था कि भाई इमरजेंसी हो या फिर सरकार के द्वारा कुछ ऐसी सर्कमस्टांसेस क्रिएट कर दी गई है जिसके चलते इंडिविजुअल के फंडामेंटल राइट्स हैं वो भी खत्म हो रहे हैं, है ना। इवन आर्टिकल 21 की बात कर लो, आर्टिकल 20 की बात कर लो, वो भी खतरे में आ रहे हैं। तो उस केस को लेकर के जब एडीएम जबलपुर केस बना था ना, तो उसमें आप देखोगे कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच थी उसमें जो डिसेंटिंग जज थे एच आर खन्ना जी, उन्होंने ये कहा था कि भाई किसी भी परिस्थिति में किसी इंडिविजुअल की राइट टू लाइफ और ये तो कॉम्प्रोमाइज नहीं होने चाहिए। कुछ फंडामेंटल राइट्स इतने इंटीग्रेटेड हैं हमारी लाइफ के साथ में, हमारे पर्सनल कनेक्ट हैं कि उनको तो कहीं ना कहीं अपहेल्ड होना चाहिए। बट क्या है कि मेजोरिटी ऑफ द जजेस ने उस पर्टिकुलर बेंच के टाइम पर यह दे दिया कि भाई सरकार सही है, इस तरीके के फंडामेंटल राइट्स एक बार सस्पेंड हो सकते हैं। तो ये जो सिचुएशन बन गई ना, इसी को बोलते हैं जुडिशियल मेजोरिटेरियनिज्म। यही डिमोनेटाइजेशन वाले केस में हुआ कि देखा जाए तो सेंसिबली बहुत सारा एक तरीके से यह ओपिनियन था कि डिमोनेटाइजेशन का जो मैकेनिज्म गवर्नमेंट ने अपनाया था वो बहुत ज्यादा अपने आप में हार्श था, वो नहीं होना चाहिए था। बट जजमेंट क्या आया कि गवर्नमेंट ने जो किया वो ठीक था। अगेन वही बात कि कहीं ना कहीं मेजोरिटेरियनिज्म वहां पर आ गया कि ज्यादा जजेस ने इस गवर्नमेंट को फेवर कर दिया और कुछ जजेस, कुछ जजेस गवर्नमेंट के अगेंस्ट में थे, बट वो नंबर्स में कम थे, तो यहां पर चल गई किसकी, मेजोरिटी जिसकी है। अब देखो यहां पर ये अपने आप में बहुत बार सवाल उठता है कि कई बार इस तरीके के जजमेंट आ जाते हैं जिसमें केवल नंबर्स का खेल रह जाता है कि किसके फेवर में ज्यादा नंबर्स, नंबर्स ऑफ जजेस प्रेजेंट है, और वो ही वहां पर फिर काम हो जाता है। तो ऐसे में इस चीज को कई बार क्रिटिसाइज किया जाता है, जुडिशियल मेजोरिटेरियनिज्म को बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज किया जाता है कि भाई ये तो बड़ी प्रॉब्लम है ये, ठीक है। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 145 क्लॉज 5 है ना, उसमें ये प्रोविजन दिया हुआ है कि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के बेसिस में कोई भी अगर जजमेंट आएगा तो वो कहीं ना कहीं मेजोरिटी कंसेंसस के आधार पर आएगा। नो डाउट जितने भी जजेस बैठे हैं, मैंने आपको बताया कि कम से कम कितने जजेस की कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच होगी, आर्टिकल 145 क्लॉज 3 के आधार पर कम से कम पांच की, पांच के बाद में ऑड नंबर्स में पांच, सात, नौ, ग्यारह, तेरह इस तरीके से हो सकते हैं। तो ऐसे में कोशिश तो ये होगी कि सभी जजेस का एक जैसा स्टेटमेंट आए, बट फिर भी अगर कहीं पे कॉन्फ्लिक्ट आए तो चलेगी किसकी, जिसके पास में नंबर्स ज्यादा हैं। अब सीधी बात है कि इस तरीके से ऑड नंबर में अगर आते हैं तो चांसेस ये है कि एक तरफ तो मेजोरिटी क्रिएट हो ही जाएगी और उसी चीज को लेकर के कहीं ना कहीं ऑब्जेक्शंस होते रहते हैं। ठीक है, I hope आपको ये चीज भी समझ में आई होगी। आर्टिकल का ध्यान जरूर रख लेना आप। ओके, आगे चलते हैं। नेक्स्ट अपना आर्टिकल है फॉरेन लॉयर्स एंड फर्म्स। अभी रिसेंटली क्या होता है कि जो बार काउंसिल ऑफ इंडिया है, बार काउंसिल ऑफ इंडिया का मतलब क्या हुआ, जो वकीलों के आप कह सकते हो पूरा एक इंस्टीट्यूशन है जिसमें वकील रजिस्टर कराते हैं खुद को, ठीक है। ये कह सकते हैं कि 1961 में स्टैब्लिश्ड एक ऐसा इंस्टीट्यूशन है जिसमें हमारे यहाँ पर जो भी लॉ प्रैक्टिस करने वाले एडवोकेट्स हैं ना, वकील हैं, उनको कहीं ना कहीं रजिस्टर करवाना पड़ता है, मेंबर बनना पड़ता है, और इसके मेंबर होकर के ही एक इंडिविजुअल इंडियन लॉज को प्रैक्टिस कर सकता है, इंडियन कोर्ट्स में दलील कर सकता है, राइट। तो ऐसे में क्या होता है अभी रिसेंटली कि बार काउंसिल ऑफ इंडिया ने फॉरेन लॉ फर्म्स और फॉरेन लॉयर्स को अलाउ कर दिया है कि वो इंडिया में आकर के ऑफिसेस खोल सकते हैं। जबकि आप क्या देखते हो कि पहले लगातार बार काउंसिल ऑफ इंडिया एक कंजर्वेटिव अप्रोच लेकर के चल रही थी, जिसमें यह था कि बाहर की कोई भी कंपनी या फिर कोई भी बाहर का लॉयर आउट ऑफ इंडिया से है ना, तो वो लोग इंडिया में आकर के इस तरीके की लीगल एक्टिविटीज में इन्वॉल्व नहीं हो सकते। बट यस, यहाँ पर कंप्लीट फ्रीडम नहीं दी जा रही है उनको, उन पे कुछ लिमिटेशन भी बार काउंसिल ऑफ इंडिया के द्वारा लगाई जा रही है। बट यस, यहाँ पर ही अपने आप में एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। 2018 में सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट आया था जिसमें साफ-साफ ये कहा गया था कि फॉरेन लॉ फर्म्स या फॉरेन लॉयर्स जो हैं वो किसी भी हमारे देश में आकर के किसी भी तरीके से कोई भी लीगल एक्टिविटी में इन्वॉल्व नहीं हो सकते, चाहे फिर वो कोर्ट के कोर्ट के सामने हो रही हो या किसी ट्रिब्यूनल के सामने हो रही हो। But bar council of India ने अभी ये अलाउ कर दिया है। अब सवाल ये है कि क्या है इसके पीछे का पूरा मैकेनिज्म। देखो, बात ऐसी है कि हम धीरे-धीरे हमारे देश में इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करना चाहते हैं। सीधी बात है, फॉरेन इन्वेस्टमेंट चाहिए, इकोनॉमी को बूस्ट करना है। अब इन्वेस्टमेंट आएगा तो सीधी बात है कंपनियां बड़ा पैसा लगाएंगी तो कल को ना केस भी बनेंगे कि भाई मैंने इतना इन्वेस्ट किया, मेरे साथ गवर्नमेंट ने ये धोखा कर दिया, हमारे साथ में पहले ये कमिटमेंट हुआ था। कई केसेस बनते हैं, आपको भी पता है। तो वो जो केसेस हैं उन केसेस को सेटल करने के लिए डेफिनेटली फॉरेन कंपनीज के खुद के लॉयर्स भी होते हैं। अब आप बताओ कि किसी कंपनी के इन्वेस्टमेंट को इंडिया में अट्रैक्ट करना है और उस कंपनी जो कि आउट ऑफ इंडिया से है, ठीक है, उस एफडीआई को अट्रैक्ट करने के लिए अगर आप अपनी लीगल पोजीशन को थोड़ा सा लिबरल कर दो कि जिसमें उस कंपनी का जो ओरिजिनल कंट्री है वहां से वो अगर अपने लीगल लॉयर्स को साथ लेकर के आना चाहे और अपने इशू में अपनी दलील करवाना चाहे किसी भी ट्रिब्यूनल के सामने, तो वो हो सकती है कि नहीं। बस यही मेन मुद्दा है कि इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से, और दूसरा एक ट्रांजैक्शनल रिलेशन भी यहां पर निकाला है हमारी बार काउंसिल ऑफ इंडिया ने। वो क्या कि आज अगर बाहर के देशों से लॉयर्स आकर के इंडिया में काम करते हैं, बाहर बाहर की लॉ फर्म्स आकर इंडिया में काम करती हैं, तो हमें भी तो फिर अपॉर्चुनिटी मिलेगी, क्योंकि इंडियन कंपनीज भी दूसरे देशों में जाकर के इन्वेस्ट करती हैं, तो वहां पर हम भी एक्सप्लोर कर पाएंगे। तो ये चीज यहां पर दिमाग लगाई गई। तो अल्टीमेटली इंडिया को एक कह सकते हैं ना कि इंटरनेशनल कॉमर्शियल आर्बिट्रेशन हब के तौर पे डेवलप करने का एक प्रोग्राम है कि इंडिया में जिन्होंने इन्वेस्ट किया वो कंपनियां और भारत की सरकार, या फिर दुनिया में कहीं पर भी इस तरीके से इन्वेस्टमेंट को लेकर के कई बार मुद्दे उलझ जाते हैं तो उनको सॉर्ट आउट करने के लिए आपको जाना पड़ता है कॉमर्शियल आर्बिट्रेशन ट्रिब्यूनल्स के सामने। तो बोलो वो अगर इंडिया में ही हम डेवलप कर ले तो घाटा क्या है, इससे हमारे लॉयर्स को बेनिफिट भी मिलेगा, इंटरनेशनल लॉज के बारे में सीखने को भी मिलेगा और बाहर के केसेस भी हम सॉल्व करेंगे। नहीं तो आपको पता है ना, आपने सुना होगा कि सिंगापुर कॉमर्शियल आर्बिट्रेशन ने ये जजमेंट दिया है इंडिया और इस पर्टिकुलर एक्स वाई जेड कंपनी के बीच में केस जो था उसको, तो हमें भागना पड़ता है फिर बाहर। तो क्यों ना हम हमारे देश में ये व्यवस्था कर दें। इस पॉइंट को ध्यान रखते हुए बार काउंसिल ऑफ इंडिया ने अपने स्टैंड को थोड़ा सा लिबरल किया है। एक चीज गांठ बांध लेना कि यहां पर registration no doubt foreign laws and lawyers का हो रहा है, बट वो सारा मामला जो रहेगा जिसमें वो इन्वॉल्व हो सकेंगे वो मोर और लेस इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड होगा, ये ध्यान रखना। इंडियन लॉज की बात करें ना, भारत में बने हुए कानूनों की, उसमें वो पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। ये एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हमें ध्यान रख लेनी है। समझ गए बात को कि लिमिटेशन है कि इंडियन लॉज को वो प्रैक्टिस नहीं करेंगे, ठीक है। किन एरियाज में वो केस लड़ पाएंगे? भाई सीधी बात है, कोई कॉर्पोरेट इशू आ रहा है, कोई प्रॉपर्टी को या किसी इंटेलेक्चुअल आईपीआर से रिलेटेड मान लो कोई जॉइंट वेंचर है, दो कंपनियों ने मर्ज किया, सरकार और इन्वेस्टमेंट के बीच में या जो भी इन्वेस्टमेंट करने वाली कंपनी है उसके बीच का कोई केस है, उनको टैकल करने के लिए काम करने वाले हैं, ध्यान रखें। और साथ में इंडियन कोर्ट्स में नहीं जा सकते हैं, ये हमें ध्यान रख लेनी है ना। कोर्ट्स में, ट्रिब्यूनल में या स्टैट्यूटरी जो भी अथॉरिटीज है उनमें नहीं जा सकते, बट जाएंगे कहां पे? जहां पर ये मुद्दे उलझे हुए हैं और वो भी किसी फॉरेनर कंपनी के, ये हमें ध्यान रख लेना है। साथ साथ में आप देख सकते हो कि कोई इंडियन इंडिविजुअल अगर किसी कोई, अ, फॉरेनर लॉ फर्म में एसोसिएटेड है, मान लो कि आप वकील हो बट आप किसी दूसरी बाहर की कंपनी से जुड़े हुए हो, तो आप, आपके ऊपर भी वही रेस्ट्रिक्शंस लगेंगी जो कि नॉर्मली दूसरे बाहर के लॉयर या फिर लॉ कंपनी पे लग रहे हैं। तो ये आपको ध्यान रख लेना है। इससे बेनिफिट क्या हो जाएगा कि देखो सीधी बात है, हमारे यहाँ पर केसेस फिर बाद में सॉर्ट आउट होने के लिए आएंगे दुनिया से, हम एक हब के तौर पे इमर्ज हो पाएंगे, इन्वेस्टमेंट आएगा। इन्वेस्ट करने से पहले कंपनियां सोचेंगी नहीं हजार बार कि यार इंडिया में इन्वेस्ट कर देंगे तो वहां पर हमारे लॉयर जाकर के तो हमारा केस ही नहीं लड़ पाएंगे अगर कोई डिस्प्यूट आएगा तो। तो वो चीजें यहाँ पर कहीं ना कहीं इन्वॉल्व हो जाती है। और इसी चीज को ध्यान रख करके ये एक लिबरल अप्रोच अपनाई है बार काउंसिल ऑफ इंडिया ने। अगला आर्टिकल है लिम्स प्रोजेक्ट। ये देखो ministry of law and justice के द्वारा एक कहते हैं ना ऑनलाइन अप्रोच इंप्लीमेंट की गई है। सबसे पहले तो लिम्स की इन्फॉर्म, फुल फॉर्म आपको ध्यान रख लेनी है, that is legal information management and briefing system. Okay, दूसरी चीज, ये एक्चुअल में मैकेनिज्म है क्या, इसमें देखो ये बात है कि हमारे देश में जितने केसेस चल रहे हैं ना, उन केसेस में सरकार का इन्वॉल्वमेंट बहुत ज्यादा है।
और उसमें भी ज़्यादातर केसेस में यूनियन ऑफ इंडिया मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट का इन्वॉल्वमेंट इतना है कि मोटा मोटा अगर देखा जाए ना तो लगभग 43 केस, 43% केसेस या फिगर आउट करें तो लगभग 6,20,000 केसेस ऐसे हैं जिसमें सरकारों का इन्वॉल्वमेंट देखा गया है। तो ऐसी में क्या किया जाए इन केसेस को सॉल्व करने में? देखो सीधी बात है, हमारे यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट में देखा जाए तो 50 से ज़्यादा मिनिस्ट्रीज हैं, अगर एक्यूरेटली बात करें तो लगभग 55 मिनिस्ट्रीज के लगभग ऑपरेट करती हैं। तो इन मिनिस्ट्रीज को एक दूसरे के साथ कनेक्ट करना कि भाई कौन सा केस चल रहा है और इस, इस केस में कौन-कौन सी मिनिस्ट्रीज का इन्वॉल्वमेंट है, तो वो क्या एक वेल इन्फॉर्म्ड डिसीजन ले पाएंगे समय रहते हुए सरकार की तरफ से। तो इस चीज़ को प्रमोट करने के लिए ये लिम्स वाला जो प्रोजेक्ट है ये लॉन्च किया गया है। ये information communication technology based, that means एक ऑनलाइन पोर्टल है जिसमें डिफरेंट मिनिस्ट्रीज को कनेक्ट किया जाएगा। साथ में जो भी वहां पर केसेस को एनरोल किया जा रहा है या जो भी इंफॉर्मेशन डाली जा रही है उसका एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट होगा जो कि मोर और लेस लिम्स में कनेक्टेड जितनी भी मिनिस्ट्रीज हैं उनमें काम करने वाले ऑफिशियल्स के लिए समझना जरूरी होगा, जरूरी होगा, आसान होगा और एक दूसरे की बातों को वो समझ पाएंगे। इससे क्या होता है कि कल को ने यूनियन ऑफ इंडिया या फिर कोई भी गवर्नमेंट से रिलेटेड केस अगर जाता है तो उस केस को जाकर के वो मिनिस्ट्रीज एक साथ मिलकर के लड़े। नहीं तो क्या होता है, केस चल रहा है मान लो ministry of electronics and information technology के खिलाफ में, मान लो वो केस मेजरली, बट पता पड़ा कि उसमें इन्वॉल्वमेंट लॉ मिनिस्ट्री का भी आ रहा है, उसमें इन्वॉल्वमेंट ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री का भी आ रहा है। तो इस तरीके से अगर ये इंटीग्रेटेड मैनर में उस केस में एक साथ जाकर के अपने रिप्रेजेंटेटिव को भेजेंगी तो कितना इजीली सॉल्व हो पाएगा वो केस, राइट। तो इस तरीके की अप्रोच को लाने की कोशिश की जा रही है, एक इंटीग्रल अप्रोच डेवलप करने की कोशिश की जा रही है यहां पर गवर्नमेंट के द्वारा। तो याद रखें लिम्स प्रोजेक्ट। ओके, आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है पेरोल एंड फरलो। बेसिकली अभी रिसेंटली एक इंपॉर्टेंट अपडेट आती है या फिर एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट होती है, वो ये कि prison superintendent, Bombay high court के सामने एक केस जाता है कि प्रिजन सुपरिंटेंडेंट जो हैं उनके द्वारा एक ब्लास्ट कन्विक्ट को, जो कि उम्र 60 साल से ज्यादा हो चुकी है, बोला उनको फरलॉ देने की जरूरत थी, बट उन्होंने फरलॉ नहीं दी। तो उसके लिए उनको कहा बॉम्बे हाई कोर्ट ने प्रिजन सुपरिंटेंडेंट को, ओके, कि आप जो है वो लीगल फी पे करो, इसके बदले में आपने ये एक गड़बड़ काम की है, क्योंकि फरलो जो है वो मोर और लेस एक अधिकार के तौर पे देखा जाता है, जो इनमेट्स होते हैं ना, जो जेल में होते हैं, उनके अधिकार के तौर पे देखा जाता है। अब सवाल यह कि फरलो क्या होता है, और फरलो के पैरेलल एक और वर्ड चलता है, दैट इज पेरोल। पेरोल का नाम तो आपने कई बार सुन लिया होगा कि एक तरीके से शॉर्ट टर्म के लिए इंडिविजुअल्स को बाहर निकाला जाता है या फिर भेजा जाता है on the basis of some circumstances. मान लो किसी को शॉर्ट टर्म जेल हुई है, जेल का पीरियड है वो छोटा है, मान लो 2 साल, 1 साल, 3 साल लमसम मानो, तो ऐसे में उस इंडिविजुअल के घर पे अगर कोई इमरजेंसी आ गई और उस इमरजेंसी के आधार पर उस इंडिविजुअल को बाहर जाने के लिए अलाउ किया जाता है कुछ दिनों के लिए, एक दिन दो दिन इस हिसाब से, या मैक्स सात दिन के हिसाब से अगर मोटी मोटी बात करें तो, तो वो पेरोल हो जाती है। बट फरलॉ कहां पर होती है? जब अगर किसी इंडिविजुअल को सेंटेंस जो हुई है, मान लो कि पहले आरोपी, फिर उसका दोष साबित हो गया, कन्विक्ट हो गया, और उसको सजा जो दी गई है वो लंबे समय के लिए दी गई है, for example life time imprisonment. Next article आ जाता है आपका पेरोल एंड फरलो। बेसिकली अभी रिसेंटली क्या होता है कि बॉम्बे हाई कोर्ट के द्वारा प्रिजन सुपरिंटेंडेंट को एक तरीके से डायरेक्ट किया जाता है और ये कहा जाता है कि भाई आपको एक लीगल फी पे करनी पड़ेगी, क्योंकि आपने 60 साल के एक बुजुर्ग इंसान जो कि ब्लास्ट कन्विक्ट है, that means कोई ब्लास्ट होया हुआ, उस ब्लास्ट में उनका कन्विक्शन फाइनल हुआ और उनको सजा मिल गई लंबी, for example life time imprisonment, तो बोला उनको फरलॉ जो है वो देनी थी, आपने क्यों नहीं दिया, अब आपको लीगल फी पे करनी पड़ेगी। अब यहां पर हमें समझना जरूरी है कि फरलॉ और पे लॉ, पेरोल क्या होता है। देखो सिंपल सी बात है, जब कभी भी किसी को सजा मिली हुई है, जेल में है बंदा, और उसको कुछ दिनों के लिए रिलैक्स करने के लिए अगर बाहर जाना अलाउ किया जाए, अगर सजा लंबी है तो रिलैक्सेशन के हिसाब से, उसके अधिकार के हिसाब से उसको फरलो इशू किया जाता है, जो कि मैक्सिमम चौदह दिन के लिए जा सकती है। इसका मतलब सजा अगर लंबी है ना तो फरलो क्लेम होता है। बट वहीं दूसरी तरफ देखा जाए तो पेरोल जो है वो शॉर्ट टर्म जिसको भी पनिशमेंट मिली रहती है उसको पेरोल पे भेजा जाता है। मान लो किसी को एक साल, दो साल, तीन साल इस तरीके की शॉर्ट टर्म अगर जेल हुई है तो उनको फिर पेरोल पे अलाउ किया जाता है। बट यस, पेरोल वाले को बाहर जाना तभी अलाउ किया जाता है मान लो कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टांस बन गई या फिर कोई इमरजेंसी आ गई घर में या किसी परिवार में किसी मामले में, तो उस चक्कर में। अदरवाइज फरलो जो है वो लॉन्ग टर्म के लिए जाती है। तो यहां पर फरलो जो था वो साठ साल के इस इंडिविजुअल को यहां पर अवेलेबल होना चाहिए था, बट जेल जेल सुपरिंटेंडेंट ने मना कर दिया। इन दोनों के बारे में प्रोविजन आपको मिलेगा प्रिजन्स एक्ट ऑफ 1894। इसका मेन टारगेट क्या है कि जेलों को ह्यूमनाइज किया जाए। कैसे? भाई सीधी बात है, जेल में अगर लगातार एक इंडिविजुअल, मानो किसी को चौदह साल की सजा दे दी, किसी को सात साल की सजा दे दी कि हाँ भाई सात साल आपको जेल में बिताने हैं, तो उस केस में उस इंडिविजुअल को सात साल लगातार जेल में रखोगे तो उसके लिए कितना गजब का ट्रॉमा हो जाएगा। तो इस केस में उनको कहीं ना कहीं एक ब्रेक की भी रिक्वायरमेंट होती है एज पर their rights. जैसे एक पर्सनल इंडिविजुअल है, एक इंडिविजुअल है तो उसके अधिकार भी बनते हैं अपनी बॉडीली फिगर की बात करें तो, तो उसमें फिर उनको फरलो भी इशू किया जाता है। तो इस तरीके से ये दोनों टर्म्स हमें समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो पेरोल का मतलब तो देखो ये है कि जब शॉर्ट टर्म इंप्रिजनमेंट होता है तो उस टाइम पर अगर कोई ऐसी सिचुएशन आ गई, ऐसी कंडीशन आ गई जहां पर एक इंडिविजुअल को थोड़े दिनों के लिए ब्रेक के लिए छोड़ा जा सके, फॉर एग्जांपल दो दिन चार दिन इस तरीके से, तो वो हो जाता है कहीं ना कहीं पेरोल। आप ध्यान रखें, पेरोल देने से पहले हमेशा देखा जाता है कि उस इंडिविजुअल का बिहेवियर कैसा था। अगर वो गुड बिहेवियर है, उसने समय पर रहते हुए अपनी अथॉरिटीज़ के साथ में रिपोर्टिंग भी प्रॉपर की है, मतलब ये है कि जेल में बुलाया गया तो वो पहुंच गया, फिर उसके बीच बीच में ब्रेक भी दिया गया, तो वो सारी चीज़ें एकदम प्रॉपर चल रही है एज पर द नॉर्म्स, तब तो देखो पेरोल पे जा सकते हैं। पर ध्यान रखें शॉर्ट टर्म इंप्रिजनमेंट, कम समय के लिए जेल दी जाती है तभी। बट यस, ये कंडीशनल रिलीज होता है, इसमें कोई अधिकार नहीं है, इसमें आपको रीजन देना पड़ेगा कि क्यों आप बाहर जाना चाहते हो पेरोल पर। फॉर एग्जांपल घर में किसी की तबीयत खराब है, किसी से मिलना है, कोई इमरजेंसी आ गई, या आपकी प्रेजेंस के बिना वो केस या वो मुद्दा आगे बढ़ ही नहीं पा रहा है, तो फिर आपको पेरोल दे दी जाएगी। साथ में वहीं फरलो की बात करें तो जब किसी इंडिविजुअल को लॉन्ग टर्म इंप्रिजनमेंट दे दी जाए तो उसकी सजा में एक हल्का सा रियायत बरतने के लिए ये प्रोविजन है कि भाई सीधी बात है, चौदह साल के लिए अगर लंबी सजा दे दी, सात साल के लिए दे दी, तो बंदा बाहर जा करके थोड़ा सा अपनी फैमिली के साथ मिलजुल करके रहे, अपनी बॉडी, अपनी इमोशन पे या जो कुछ भी उस पर्टिकुलर कन्फाइनमेंट जेल में रहते हुए नेगेटिव असर आ रहे हैं उनको वो थोड़ा सेटल डाउन कर सके, तो उसके लिए ये प्रोविजन फरलो का किया हुआ है, जो कि मैक्सिमम चौदह दिन के लिए अवेलेबल है एक बार में, राइट। इसके अलावा देखा जाए इसमें कोई रीजन देने की जरूरत नहीं है, जैसे कि पेरोल में रीजन दिया जाता है, पेरोल में तो कारण बताना पड़ेगा क्यों जाना चाहते हो, फरलो आपका एक अधिकार है। बट यस, इसका मतलब ये नहीं है कि आप उसके लिए कोई केस ही कर दो कि मुझे फरलो नहीं दिया तो मुझे आ, आप कह सकते हो कि आ, मुझे इसका अधिकार है। नो, नो, ये लीगल एंटाइटलमेंट नहीं है, बट यस ये आपका एक अधिकार के तौर पे देखा जाता है, जिससे कि आपका मेंटल या फिर जो कह सकते हैं इमोशनल ट्रॉमा जो है वो उसको आप नेगेटिव इंपैक्ट्स को आप सेटल कर सको। तो parole for short term imprisonment, furlough for long term imprisonment, parole conditional, furlough आपका अधिकार। इस तरीके की यहां पर हमें प्रोविजन ध्यान रखने हैं। ध्यान रखें, अगर अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट है ना, यूएपीए, या फिर किसी इंडिविजुअल के अगेंस्ट में मल्टीपल मर्डर्स का केस चल रहा है, तो उस इंडिविजुअल को आप देखोगे कि पेरोल अलाउ नहीं किया जाता है। ये हमेशा ध्यान रख लेना है, ठीक है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट आपका आर्टिकल आ जाता है डिजिटाइजेशन ऑफ इंडियन जुडिशरी। देखो आपको ये तो पता ही है कि डिजिटल रेवोल्यूशन खतरनाक तरीके से हमारे देश में फैल रहा है और इसी बात को जुडिशरी भी अडॉप्ट करने में बिल्कुल पीछे नहीं है। तो अभी रिसेंटली क्या होता है कि हमारे जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है उनके द्वारा एक प्रोग्राम लॉन्च किया जाता है जिसको बोला गया ई सुप्रीम कोर्ट रिपोर्ट। इसका मतलब क्या हुआ कि सुप्रीम कोर्ट में जितने भी केसेज आते हैं उन केसेस से रिलेटेड जो डॉक्यूमेंट्स हैं उन डॉक्यूमेंट्स को अभी तक मैन्युअली ऑपरेट या मैन्युअली स्टोर किया जा रहा था, तो क्यों ना उसको आप एक तरीके से ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे ले जाके डाल दो। तो अभी तक सुप्रीम कोर्ट के लगभग चौंतीस हजार के लगभग जजमेंट्स हैं। अब वो जजमेंट्स अगर ऑनलाइन आकर के डाल दिए जाएंगे तो आप कितना बेनिफिट ले सकते हो। अगर आप लॉ स्टूडेंट हो तो आपके लिए बेनिफिट है, अगर आप लॉयर हो तो आप देख सकते हो सुप्रीम कोर्ट के किस जजमेंट में क्या उन्होंने अपनी बात कही थी, और अगर हम हमारी प्रिपरेशन कर रहे हैं तो हमारे लिए कितनी हेल्पफुल हो सकती है, या फिर जनरल पब्लिक, हम आम जनता को कुछ सीखना है, कुछ जानना है किसी केस के बारे में, तो कितना ईजीली एक्सप्लोर कर पाएंगे। तो ये इंश्योर करने के लिए ई एस सी आर प्रोजेक्ट जो है वो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा लॉन्च किया गया है। ये ई एस सी आर की अगर बात करें तो इसका मेन काम ये रहेगा कि कैसे भी करके इंडिपेंडेंस के बाद में जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन एनफोर्समेंट में आ गया था 1950 से, जब से सुप्रीम कोर्ट कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से काम कर रहा है, तब से लेकर अभी तक जितने भी जजमेंट्स हैं उनको लेकर के वो इस डेटा को, उस उन जजमेंट्स को ऑनलाइन अवेलेबल कराएगा। साथ में अगर देखा जाए तो इसमें केवल वेबसाइट ही नहीं, इसमें मोबाइल एप्लीकेशन भी होगी, और साथ में जो नेशनल जुडिशियल डेटा ग्रिड है ना, उस पर भी इसके बारे में इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। अब यहां पर एक लिंक्ड मैनर में हम आगे से आगे बढ़ते चले जाएंगे और जो कुछ भी डिजिटलाइजेशन को प्रमोट करने के लिए सुप्रीम कोर्ट या फिर हमारी जुडिशरी के द्वारा या फिर हमारी सरकार के द्वारा कोई इनिशिएटिव लिया गया है तो वो हम बार-बार में देखते देखते आगे समझेंगे। तो सबसे पहली चीज नेशनल जुडिशियल डेटा ग्रिड, जिसके अंडर में या जिस पर सुप्रीम कोर्ट की ये रिपोर्ट्स हैं वो अवेलेबल होने वाली हैं, वो क्या है वो जानते हैं। ये देखो अगेन ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है और इस प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया गया था। एक प्रोजेक्ट चल रहा है ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट का जिसका नाम है ई कोर्ट्स, ठीक है। ई कोर्ट्स प्रोजेक्ट के तहत ये नेशनल जुडिशियल डेटा ग्रिड है वो तैयार किया गया। अब इसमें क्या होता है, जैसे कि नाम से पता पड़ रहा है नेशनल जुडिशियल डेटा ग्रिड, इसका मतलब सुप्रीम कोर्ट हो, हाई कोर्ट हो, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हो, सबॉर्डिनेट कोर्ट्स हो, जितने भी कोर्ट्स हैं उन कोर्ट्स के जजमेंट और उनसे रिलेटेड जो डेटाबेस है कि कितने केस हैं, कितने केस की पेंडेंसी है, कितने जजेस हैं, वो सारी इंफॉर्मेशन जो है वो नेशनल जुडिशियल डेटा ग्रिड पर आपको अवेलेबल होती है। ध्यान रखना हमें कि इस सारी चीजों को मेंटेन करने के लिए जो बैकबोन है ना, ये सारा जो मैकेनिज्म इलेक्ट्रॉनिकली या डिजिटली मेंटेन करने का या फिर इस प्लेटफॉर्म को तैयार करने का, that is national informatics centre NIC है ना, वो काम कर रहा है, जो कि हमारे देश में ई गवर्नेंस को प्रमोट करने के लिए काम करता है। और मोटी-मोटी बात करें तो ministry of electronics and information technology के अंडर में आने वाली ये एंटिटी है जो कि इस डिजिटलाइजेशन के प्रोग्राम को आगे से आगे बढ़ावा दे रही है।
इसके आगे फिर हमारे लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट आ जाता है, that is e courts. E courts का मतलब क्या है कि कैसे भी करके हम हमारे जो ये जुडिशियल प्रोसीडिंग्स है ना, इन सारी चीजों को हम मोर और लेस इलेक्ट्रॉनिक मैनर में ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर ले जाएं। ये एक पैन इंडिया पूरे देश पर इंप्लीमेंट होने वाला प्रोजेक्ट है जो कि डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस के द्वारा देखा जा रहा है, जो कि ministry of law and justice के अंडर आता है। तो ई कोर्ट प्रोजेक्ट जो है ध्यान रखें किसके द्वारा किया जा रहा है। काम क्या है, सीधी बात है, हमारी जुडिशियरी को डिजिटलाइज करना, हमारी जुडिशियरी को इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी बेसिस पर एडवांस बनाना, जिससे कि आप कह सकते हो ना कि घर बैठे बैठे केसेस की सुनवाई हो जाए आसानी से, है ना, या फिर लंबे लंबे कतारों में नहीं लगना पड़ा, वेटिंग लिस्ट में अभी नंबर नहीं आया, अभी नंबर नहीं आया। और दूसरा, जो लोग एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं, फॉर एग्जांपल कोई रिमोट एरिया में है, कोई गांव में है दूर, तो उन लोगों को जुडिशरी से रिलेटेड कुछ एक्सेस करना हो तो कितनी प्रॉब्लम आएगी, ऑनलाइन होने से कितना बेनिफिट हो सकता है। अभी तक देखो इस ई कोर्ट्स के, ई कोर्ट्स प्रोजेक्ट के दो फेजेस हैं, ठीक है। फर्स्ट फेज 2007 में कम, सात में हुआ था, 2015 में कंप्लीट हो गया, अभी दूसरा फेज चल रहा है। वहीं इस ई कोर्ट में कौन-कौन से प्रोजेक्ट्स इन, मतलब कह सकते हैं इस अम्ब्रेला के अंडर में कौन-कौन से और प्रोजेक्ट्स रन हो रहे हैं, उसमें आप देख सकते हो नेशनल जुडिशियल डेटा ग्रिड हो गया, ई पेमेंट हो गया, national service and tracking, electronic process आ रहा है, आपका वर्चुअल जस्टिस क्लॉक आ रहा है, जस्टिस आईएएस मोबाइल ऐप है, डिजिटल कोर्ट एस टू वास है, इसकी, इसकी वेबसाइट्स हैं वो रन हो रही हैं। तो कहने का मतलब ये एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। टारगेट है कि जुडिशरी को ऑनलाइन लाया जाए, जिससे कि जो केसेस ऑनलाइन बेसिस पर सॉल्व हो सकते हैं ना, कम से कम उनको तो आसानी से सॉल्व किए जाएं, राइट। चलिए next, digital exploration of our judiciary, उसकी बात करें, दैट इज जस्टिस क्लॉक। देखो इस तरीके से जस्टिस क्लॉक गुजरात की जुडिशरी के, गुजरात में डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी ने लॉन्च किया। इसमें क्या है, एक प्रॉपर एलईडी डिस्प्ले होगा, ठीक है। जैसे आप रेलवे स्टेशन पे जाते हो, मेट्रो पे जाते हो, तो आपको पता पड़ता है ना ट्रेन कितनी देर में आ रही है, कौन से प्लेटफॉर्म पर आ रही है, कितनी देर डिले है, या फिर जो कुछ भी आपके पास में अपडेट होना चाहिए वो मिल जाता है। आप मोटी मोटी देखोगे जस्टिस क्लॉक भी यही करने वाला है, ये एलईडी डिस्प्ले होगा जिसमें रियल टाइम में नेशनल जुडिशियल डेटा ग्रिड का जो डेटा है वो दिखाया जाएगा कि कितने केस पेंडिंग है, कितने केस 10 साल से ज्यादा पुराने हैं, कितने 11 से 25 साल या 25 साल से भी पुराने हैं, जनरेशन बीत गई, एक्चुअल में कितनी पेंडेंसीज हैं और आज कितनी केसों की सुनवाई होने वाली है। इस तरीके की जो लिस्टिंग होती है तो इससे एक ट्रांसपेरेंसी आती है, इससे कहीं ना कहीं जो जुडिशियरी है उसके ऊपर भी एक हम ये कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं उनकी अकाउंटेबिलिटी फिक्स होती है कि भाई आपके सामने इतने केसेस आप ढीले कैसे हो, आप काम करो एक्यूरेटली इफेक्टिवली, राइट। तो ये हो गया आपका जस्टिस क्लॉक। आगे चलते हैं।
नेक्स्ट आ जाता है आपका ई प्रोसिक्यूशन पोर्टल। अगेन वही काम, प्रोसिक्यूशन का मतलब क्या होता है भाई, सीधी बात है, कोई क्राइम हुआ है और जो जो क्रिमिनल है, अक्यूज्ड है, उसके खिलाफ में सुनवाई करने के लिए जो प्रोसेस चलता है अदालत में, वो सारा प्रोसिक्यूशन होता है। तो क्यों ना इसको इलेक्ट्रॉनिकली किया जा सके। इससे बेनिफिट क्या होगा कि दूर बैठे हुए, दूर दराज में बैठे हुए इंडिविजुअल्स को भी क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम को एक्सेस करने में जोड़ना है। क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम का मतलब मैंने आपको बता दिया, इसमें पुलिस भी आ गई, जुडिशरी भी आ गई, जेल भी आ गई। तो क्यों ना ऑनलाइन ही ये सारा काम चल जाए, तो इससे जो केसेस इफेक्टिवली इंप्लीमेंट हो सकते हैं, एग्जीक्यूट हो सकते हैं, वो तो किए जाएं। ये जो ई प्रोसिक्यूशन पोर्टल जो है वो आप क्या देखते हो कि कहीं ना कहीं इसमें इंटरऑपरेबल क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम का ही ये पार्ट आ जाता है। अब इंटरऑपरेबल क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम क्या होता है, ये एक तरीके की आप कह सकते हो कि ऐसा मैकेनिज्म तैयार किया गया है जिसमें इलेक्ट्रॉनिकली इलेक्ट्रॉनिकली जो भी डिफरेंट पार्टीज यहां पर इन्वॉल्व है, जैसे कि मैंने बताया पुलिस, जुडिशरी और आपकी जेल, ये तीनों के तीनों अगर ऑनलाइन एक दूसरे से कनेक्टेड होंगे तो किसी भी क्रिमिनल केस से रिलेटेड कोई सुनवाई हो रही होगी तो तीनों की प्रेजेंट अगर प्रेजेंस अगर फिजिकली कोर्ट प्रीमाइसेस में नहीं है तो ज्यादा भी नहीं तो एक दूसरे से इंटरेक्ट ऑनलाइन कॉन्फ्रेंस के थ्रू कर तो पाएंगे और वो एग्जीक्यूशन प्रॉपरली हो पाएगा। आप ध्यान रखें, ये जो इंटरऑपरेबल क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है ये नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के द्वारा इंप्लीमेंट किया जाता है और साथ में आपके जो मेन, जो हमारी कह सकते हैं गवर्नमेंट की तरफ से मेन एजेंसी है जो कि मोर और लेस इस तरीके के इलेक्ट्रॉनिक प्रोग्राम्स को इंप्लीमेंट करने की काम करती है, that is backbone of network, backbone of e governance, that is NIC, National Informatics Centre. ठीक है, तो ये प्रॉपर आप क्या देख पा रहे हो, इसमें मेन टारगेट है कैसे भी करके हमारी जो जुडिशियल प्रोसीडिंग्स है उनको हर्डल्स उनमें कम कर देना है, उनमें स्मूथनेस लेकर के आनी है। कोशिश ये करनी है कि कैसे भी करके आप मिनिमम, आप कह सकते हो एफर्ट्स पे मैक्सिमम आपको डिलीवरी हो सके जो भी सर्विसेज आपको चाहिए क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के आधार पर, राइट। नेक्स्ट आ जाता है आपका टेली लॉ प्रोग्राम। देखो सीधी बात है, हमारे देश में बहुत से लोग ऐसे हैं जो कि कहीं ना कहीं इस तरीके से लीगल सर्विसेज को एक्सेस करने में नाकाम रह जाते हैं, चाहे फिर वो उनकी एजुकेशन की वजह से हो, चाहे उनकी लीगल एक्सेस की वजह से हो। एक्सेस में कमी का कारण क्या हो सकता है? हो सकता है एजुकेशन कम आ रही है, हो सकता है बहुत रिमोट एरिया में लोकेटेड हो, हो सकता है आपके पास में पैसा नहीं है। तो ऐसी परिस्थितियों में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से देखें ना, तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 39 ए याद रख लेना, ये मैंडेट करता है। ये 39 ए का मतलब क्या हो जाता है भाई? ये more or less directive principle of state policy, right. तो डीपीएसपी के तहत कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में लिखा है कि हमारे देश में लीगल सर्विसेज को प्रमोट करने की कोशिश की जाएगी, न्याय को स्थापित करने की कोशिश की जाएगी और उसमें जो भी हर्डल्स आ रही हैं उन हर्डल्स को करेक्ट करने का काम कहीं ना कहीं स्टेट करेगा। ये डीपीएसपी में है और इसी डीपीएसपी को ध्यान रखते हुए आप देखते हो 1987 में legal services authorities act pass भी किया जाता है हमारे पार्लियामेंट के द्वारा और उसमें सेक्शन 12 जो है वो मेंशन करता है कि किन लोगों को free of cost legal services provide की जाएंगी। मानो केस है एक्स और वाई का, एक्स जो है वो कहीं रूरल बैकग्राउंड से बिलोंग करता है और एक्स के पास में एजुकेशन भी नहीं है, बट केस लड़ना है तो क्या करे, क्या वो महंगे वकील को अफोर्ड कर पाएगा? नहीं, तो क्या किया जाए, सरकार उसकी सहायता करे। तो उसे एक्स वाली कैटेगरी के जो भी इंडिविजुअल्स हैं उनका एक तरीके से लिस्टिंग रहती है कि भाई इस पर्टिकुलर कैटेगरी के जो लोग हैं उनको फ्री में लीगल सर्विस या फिर जो वकील लोग हैं वो सहायता प्रदान करें सरकार की तरफ से। इससे क्या हो कि एक इंडिविजुअल को जो अधिकार मिलता है ना खुद से, कहना मतलब खुद को डिफेंड करने का जो अधिकार है वो अधिकार एक गरीब को भी मिलना चाहिए, एक रिमोट एरिया में रहने वाले लोगों को मिलना चाहिए और एक कह सकते हैं कि लेस एजुकेटेड इंडिविजुअल को मिलना चाहिए। तो वो चीज इंश्योर करने के लिए ये टेली लॉ प्रोग्राम लॉन्च किया है। और इसमें क्या होता है कि केस स्टार्ट होने से पहले, है ना, केस स्टार्ट होने से पहले लीगल एडवाइस लेना, कि वकीलों से कांटेक्ट हो जाए, एडवोकेट से कांटेक्ट हो जाए, चाहे आप 200-500 किलोमीटर दूर बैठे हैं बट वो आपकी काउंसलिंग कर दें, आपको समझा दें कि मुद्दा क्या है, केस कैसे लड़ा जाएगा, क्या इसका तरीका हो सकता है। तो कितना आसान हो जाएगा एक इंडिविजुअल के लिए, और वो भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग या फिर वॉइस कॉलिंग के थ्रू, तो कितना आसान हो जाता है। अच्छा, अब सवाल ये आता है कि गांव में फिर बाद में ये कनेक्टिविटी का मैकेनिज्म है, ये प्रोवाइड कौन करेगा? देखो, इसके लिए हमारे पास में common service centres already available हैं, जिनके थ्रू जिनके थ्रू हमारे जो इंडिया के सिटीजन्स हैं वो गवर्नमेंट की बहुत सारी स्कीम्स का ऑलरेडी ऑनलाइन बेनिफिट ले रहे हैं, चाहे फिर वो नरेगा का पैसा उठाने की बात करें या आधार इनेबल्ड पेमेंट्स की बात करें, एक्स वाई जेड कुछ भी उनको स्कॉलरशिप लेनी है, कोई फॉर्म फिल करना है, तो हर गांव में, लगभग लगभग हर गांव में या फिर दो छोटे गांवों के बीच में एक आपको कॉमन सर्विस सेंटर मिल जाएगा। ये कॉमन सर्विस सेंटर जो है ये कहीं ना कहीं मिनिस्ट्री ऑफ लॉ और साथ में law and justice plus ministry of electronics and information technology, इन दोनों के द्वारा ये मैकेनिज्म रन कराया जाता है। और इसी के थ्रू एक इंडिविजुअल जो है वो आसानी से कंटेक्ट कर पाता है लीगल एडवाइजर से, मोर और लेस वकील से। आई बात समझ में? अब यहां पर देखो, जिन लोगों का enrolment legal services authorities act of 1987 में सेक्शन 12 के अंडर कैटेगरी के बेसिस पे हो जाता है, तब तो देखो फ्री में वो एडवाइस मिल जाएगी, अदरवाइज तीस रुपए की नॉमिनल फीस लगती है और ज्यादा कुछ नहीं लगता। तो कुल मिलाकर के देखा जाए तो एक तरीके से जस्टिस इंश्योर करना बहुत ज्यादा जरूरी है। और वहीं पर आर्टिकल 14 की बात कर रहे हैं तो इक्वालिटी बिफोर लॉ का जो मैकेनिज्म है वो तभी इंश्योर होगा जब एक इंडिविजुअल को अपनी खुद के अधिकारों को एक्सरसाइज करने के लिए कंड्यूसिव एनवायरनमेंट बनाया जाए, और वही चीज यहां पर हम देख पा रहे हैं। किस किस चीज से रिलेटेड आप लीगल सर्विसेज ले सकते हो वो यहां पर मेंशन्ड है, चाहे डोमेस्टिक वायलेंस है, कोई फैमिली डिस्प्यूट है, कोई सेक्सुअल हैरेसमेंट है, मतलब मोर और लेस जो कॉमन इश्यूज आते रहते हैं हमारे आसपास में उनसे, जैसे मैटरनिटी बेनिफिट है, राइट। इसके अलावा शेड्यूल्ड कास्ट या शेड्यूल्ड ट्राइब के साथ में कुछ प्रॉब्लम हो रही है, उनको रिहेबिलिटेट करने से रिलेटेड कोई इशू आ रहा है, तो कुल मिलाकर के देखा जाए तो इन सर्विसेज के लिए आप इसे टेली लॉ का मैकेनिज्म जो है उसको यूज कर सकते हैं। ठीक है जी, तो ये हो गया हमारा एक और आर्टिकल। आगे चलते हैं, नेक्स्ट आर्टिकल आ जाता है अपना कोलेजियम सिस्टम। होता क्या है, सुप्रीम कोर्ट में एक जुडिशियल रिव्यू के लिए पिटीशन लगती है, उसमें ये डिमांड की जाती है कि जो हायर जुडिशियरी में जो जज, जजेस की अपॉइंटमेंट होती है जिसके लिए कॉलेजियम सिस्टम काम करता है, बोला उसको कॉन्स्टिट्यूशन के बिहाफ पर एक बार चेक किया जाए, एक बार उसका जुडिशियल रिव्यू होना चाहिए। बट सुप्रीम कोर्ट ने ये जो पिटीशन थी इसको रिजेक्ट कर दिया। ये कहा गया, देखो इसमें होता क्या है कि जब भी सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट्स में जजेस की अपॉइंटमेंट होती है ना, तो वहां पर एक प्रॉपर सिस्टम बनाया है जो कि मोर और लेस कहते हैं ना समय के साथ में डेवलप हो गया, और उसी सिस्टम को कॉलेजियम सिस्टम बोल दिया जाता है, जिसमें एक तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होते ही हैं, प्लस चार सीनियर मोस्ट जजेस और होते हैं। इन पांचों की एक पूरी मीटिंग बैठेगी और उनके द्वारा जो नाम रिकमेंड किए जाते हैं वो जाते हैं प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास में, और प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो है वो council of minister led by prime minister की एड एंड एडवाइस के आधार पर उस दी हुई लिस्ट में जो भी नाम है उन नामों को फाइनल करते हैं कि हाँ जी ये सुप्रीम कोर्ट में जज बनेंगे, ये इस हाई कोर्ट में जज बनेंगे। तो इस तरीके की बातचीत जो है वो कहीं ना कहीं कॉलेजियम सिस्टम के आधार पर रन होती है। तो पहले तो देखो हम कॉलेजियम सिस्टम के बारे में समझेंगे और फिर इसके एवोल्यूशन के बारे में समझेंगे और इसके अंदर कुछ चेंजेस लाने की कोई कोशिश की गई थी या नहीं वो हम जानेंगे। देखो कॉलेजियम सिस्टम बेसिकली जैसा मैंने अभी ये बताया कि हाई कोर्ट्स या हायर कोर्ट्स जिसमें सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट दोनों आ गए, उनमें जजेस की अपॉइंटमेंट हो या फिर ट्रांसफर हो, दोनों के लिए ये एक अपने आप में इंपॉर्टेंट पार्ट अपना रोल प्ले किया करते हैं, जिसमें चीफ जस्टिस के अलावा चार सीनियर मोस्ट जजेस होते ही हैं। आप देखोगे कि इसमें गवर्नमेंट के पास में चॉइस तब आती है जब ये कॉलेजियम सिस्टम की तरफ से रिकमेंडेशंस आ जाती हैं। अब ये कॉलेजियम सिस्टम का एवोल्यूशन कैसे हुआ वो हम थोड़ा डिटेल में जानेंगे, फिर उसके बारे में बाद में देखेंगे कि हाँ भाई सुप्रीम कोर्ट ने अभी जो अपना ये जो रिजेक्शन किया इस पिटीशन का उसमें क्या पॉइंट्स हैं। सबसे पहली चीज हमें ये ध्यान होना चाहिए कि जो हाई कोर्ट्स हैं और जो सुप्रीम कोर्ट है उसमें जजेस की अपॉइंटमेंट को लेकर के हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कहां पर प्रोविजन है। तो ऐसे में आर्टिकल 124 क्लॉज 2, ये तो देखो सीधी बात है, सुप्रीम कोर्ट में जजेस की अपॉइंटमेंट से रिलेटेड सीधा प्रोविजन है जिसमें ये कह रखा है कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो है वो सुप्रीम कोर्ट के जजेस का अपॉइंटमेंट करेंगे, बट यस वो सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं उनके साथ में कंसल्टेशन करेंगे। अगर वहीं दूसरी तरफ आर्टिकल 217 को उठा करके देखो तो वहां पर अगर जजेस की अपॉइंटमेंट की बात की जाए हाई कोर्ट्स में तो वहां पर भी प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया प्लस जिस स्टेट का हाई कोर्ट है उस स्टेट के गवर्नर के साथ में कंसल्टेशन करेंगे और साथ में उस हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के साथ में भी प्रॉपर कंसल्टेशन होगा और उसके आधार पर जजेस की जो है वो अपॉइंटमेंट होगी उस हाई कोर्ट में। तो आर्टिकल 124 और आर्टिकल 217 दोनों आपको ध्यान रख लेने हैं। अब आप देखो कि ये जो कॉलेजियम सिस्टम है ये कैसे डेवलप हुआ, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में जो स्टेटमेंट दिया हुआ है उसमें दिया हुआ है कंसल्टेशन का पॉइंट कि हाँ भाई प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा जब भी जजेस की अपॉइंटमेंट की जाएगी तो उसमें कंसल्ट करेंगे वो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के साथ में। अब सवाल यह है कि कंसल्टेशन का मतलब केवल एक बातचीत करना ही है या फिर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की तरफ से दी हुई जो एडवाइस है वो फाइनल है या फिर कहीं ना कहीं प्रेसिडेंट को वो माननी होती है। तो इस बात को लेकर के एक अपने आप में एक, एक जर्नी कंटिन्यू रहती है। शुरुआत होती है 1981 में। 1981 में जो एक केस था जिसको बोला गया फर्स्ट जजेस केस, जिसमें यह था कि आर्टिकल 124 में जो भी सुप्रीम कोर्ट में जजेस की अपॉइंटमेंट होती है उसमें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के द्वारा दी हुई जो एडवाइस होती है वो केवल कंसल्टेशन पॉइंट ऑफ व्यू से होती है। इसका मतलब ये कि प्रेसिडेंट उस बात को माने या ना माने उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। सुप्रीम कोर्ट में जजेस की अपॉइंटमेंट जो है वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया अपने हिसाब से करेंगे। इसका मतलब क्या हो गया कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया किसकी एड एंड एडवाइस के आधार पर काम करेंगे, council of minister led by prime minister. तो इनडायरेक्टली सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो कहीं ना कहीं अपॉइंट कर रही थी जजेस को। इस बात को लेकर के फिर बाद में आगे डेवलपमेंट्स होते हैं जब 1993 में सेकंड जजेस केस आता है और उस केस में सुप्रीम कोर्ट ने इस फर्स्ट जजेस केस की जो कंकरेंस वाली जो बात थी जिसको एक तरफ कर दिया था कि कंकरेंस का मतलब ये मतलब कंसल्टेशन का मतलब कंकरेंस नहीं है, कंकरेंस का मतलब कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने जो बोल दिया वही बात प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को माननी पड़ेगी। यहां तो क्या बोला कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास में ऑटोनॉमी है, अपने हिसाब से वो जजेस की अपॉइंटमेंट के लिए काम कर सकते हैं। बट सेकंड जजेस केस में 1993 में अपने ही प्रीवियस डिसीजन को इन्होंने ओवर रूल किया। दैट मीन्स इनके द्वारा कहा गया कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के द्वारा जिस भी जज का नाम रिकमेंड कर दिया तो उस नाम को प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को अप्रूव करना होगा। कहने का मतलब चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की एडवाइस जो है वो बाइंडिंग होगी। पर इसमें एक चीज और ऐड कर दी, बाइंडिंग तो बना दी कि हाँ जी प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को वो बात माननी पड़ेगी जो कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने बोल दी, बट साथ में ये भी ऐड कर दिया कि केवल चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया उस बात को डिसाइड नहीं करेंगे कि हाँ भाई किसको सुप्रीम कोर्ट में या हायर कोर्ट्स में जजेस के तौर पे अपॉइंट करना है। उसमें सुप्रीम कोर्ट के दो सीनियर मोस्ट जजेस और होंगे। तो कहने का मतलब तीन जजेस की एक ग्रुपिंग होगी जिसमें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया सबसे ऊपर और बाकी दो सीनियर मोस्ट जजेस और होंगे।
ये तीनों मिलकर के नाम डिसाइड करेंगे और वो नाम जो है वो रिकमेंडेशन में के तौर पे जाएंगे प्रेसिडेंट के पास में, और प्रेसिडेंट फिर उन लिस्ट में से फाइनल करेंगे कि हाँ भाई किसको हमें अपॉइंट करना है हायर जुडिशरी में। फिर आप देखते हो कि थर्ड जजेस केस जो है वो 1998 में जाता है सुप्रीम कोर्ट में। अगेन वही बात कि ये जो सिस्टम डेवलप हुआ है जिसमें तीन जजेस मिलकर के प्रेसिडेंट को अपने तरफ से नेम रिकमेंड कर रहे हैं, तो इसको रिव्यू करने की बात आई तो सुप्रीम कोर्ट ने अब इस तीन जजेस का जो सिस्टम था ना, इसको एक्सपेंड करते हुए पांच जजेस का सिस्टम बना दिया। इसका मतलब क्या हो गया कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया एक तो हो ही गए, उसके अलावा आप ध्यान दोगे कि यहां पर चार सीनियर मोस्ट जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट हैं वो भी इंक्लूड होंगे, तो टोटल पांच जजेस का ये सिस्टम हो गया। और इनके द्वारा जो है वो एक लिस्ट बनाई जाएगी या नाम है वो रिकमेंड किए जाएंगे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को, और प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो है वो फिर उनमें से उन नामों में से अप्रूवल दे देंगे। अब सीधी बात है, यहां पर लिस्ट बनाने का काम तो देखो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के साथ में चार सीनियर मोस्ट जजेस कर रहे हैं, और इसी को बोल दिया गया कॉलेजियम सिस्टम। और ये लिस्ट जो है, इस लिस्ट में से ही फिर प्रेसिडेंट जो है वो नाम फाइनल करेंगे हायर जुडिशरी के लिए जिनकी भी अपॉइंटमेंट हो रही है, पर्टिकुलरली सुप्रीम कोर्ट की अगर बात की जाए तो। आप यहां पर एक चीज ध्यान रखना कि गवर्नमेंट का यहां पर रोल तब आया जब जुडिशरी की तरफ से अपने नाम फाइनल कर दिए गए। इस बात को मेंटेन रखने की पूरी कोशिशें की गई सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। होता क्या है कि यहां पर जिन भी जजेस को आप सुप्रीम कोर्ट में अपॉइंट करवाना चाहते हो उनका आप नाम लिस्ट में लेकर के भेज देते हो प्रेसिडेंट के पास में। अब प्रेसिडेंट जो है वो council of minister led by prime minister के साथ कंसल्टेशन करेंगे, हाँ भाई किस नाम को हमें अप्रूवल देना है, किसको रिजेक्ट करना है। अब आप देखोगे कि अगर एक भी नाम उनमें से पसंद नहीं आया, दोबारा चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और उनके पास में ये नाम चले गए कि हाँ भाई हमारे पास में आप इसको दोबारा से कंसल्ट करो, दोबारा से रिवाइज करो इस लिस्ट को, तो अगेन वो लिस्ट अगर आ जाती है तो वो कहीं ना कहीं प्रेसिडेंट के ऊपर एक बाइंडिंग सिचुएशन क्रिएट हो जाती है। कहने का मतलब एक बार केवल रिव्यू करने के लिए ही उस लिस्ट को भेजा जा सकता है कॉलेजियम सिस्टम के पास में। बट यहां पर इशू क्या आता है कि देखो सुप्रीम कोर्ट में किसकी अपॉइंटमेंट होनी चाहिए, इसमें बोले कॉलेजियम सिस्टम जो है वो अपने हिसाब से अपने ही चहेते जजेस को आगे बढ़ाने की कोशिश करते हैं, तो ऐसे में बोला सुप्रीम कोर्ट पर कोई लगाम नहीं लगती, ये एलिगेशन लगते हैं फिर इस कॉलेजियम सिस्टम पे। बट आप देखोगे कि इस कॉलेजियम सिस्टम को रिप्लेस करने के लिए गवर्नमेंट की तरफ से एफर्ट किया गया 2014 में, और वो एफर्ट क्या था, वो था national judicial appointment commission NJAC, जिसमें यह प्रोविजन था कि ये जो कॉलेजियम सिस्टम है ना, जिसमें केवल सुप्रीम कोर्ट के पांच जजेस ही मिलकर के नाम डिसाइड कर रहे हैं, बोला इसकी जगह एक कमीशन कॉन्स्टिट्यूट किया जाएगा, जिस कमीशन में एक तो होंगे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और उनके अलावा आप देखोगे कि सुप्रीम कोर्ट के दो सीनियर मोस्ट जजेस होंगे, तो तीन रिप्रेजेंटेटिव तो हो गए आपके जुडिशरी की तरफ से, प्लस उसमें जो लॉ एंड जस्टिस मिनिस्टर हैं यूनियन गवर्नमेंट में, एक तो वो हो जाएंगे लॉ एंड जस्टिस मिनिस्टर और एक और दो जने हो जाएंगे एमिनेंट ज्यूरिस्ट जो कि कहीं ना कहीं लॉ के बारे में जानकारी रखते हैं, एमिनेंट पर्सनैलिटी। तो टोटल छह मेंबर का ये कमीशन कॉन्स्टिट्यूट करने की बात की। इसमें एग्जीक्यूटिव्स का भी पार्टिसिपेशन जो था वो देखा जा रहा था। बट यहां पर सुप्रीम कोर्ट में फिर जैसे ही ये प्रोविजन किया गया ना नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन का, ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ninety seven, ninety ninth constitutional amendment के आधार पर हुआ था, ठीक है। पर आप देखोगे कि कॉन्स्टिट्यूशन में जब ये चेंजेस लाए गए, इसके लिए अलग से कानून ला दिया गया, तो फिर सुप्रीम कोर्ट में इस नाइन्टी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट को कर दिया चैलेंज और कहा गया कि भाई ये तो कहीं ना कहीं कॉन्स्टिट्यूशन की बेसिक स्ट्रक्चर का वायलेशन है। बेसिक स्ट्रक्चर की इमरजेंस कहाँ से होती है? 1973 का जो केशवानंद भारती केस है, जिसमें ये प्रोविजन निकाला गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कि कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ ऐसी चीजें हैं जो कि मोर और लेस बहुत ज्यादा इंटीग्रल है कॉन्स्टिट्यूशन की खुद की डेफिनेशन के साथ में, और उसको बिल्कुल भी छेड़ना अलाउ नहीं किया जा सकता। और ऐसे में बोला अगर कॉन्स्टिट्यूशन की उस बेसिक या फंडामेंटल स्ट्रक्चर को चेंज करने की किसी ने कोशिश की तो मान के चलो कि कॉन्स्टिट्यूशन का जो बिहेवियर है, जो हमारे फोर फादर्स ने सोचा था, वो बिगड़ जाएगा। तो ऐसे में ये बेसिक स्ट्रक्चर का डॉक्ट्रिन आ गया आपका 1973 केशवानंद भारती केस में, और इसी बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन को रिकॉल करते हुए इस नाइनटी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट को कर दिया अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार। क्यों? क्योंकि यहां पर हमने देखा कि यूनियन लॉ मिनिस्टर और दो एमिनेंट पर्सन, इनका एक आप कह सकते हो कि इनकी एंट्री हो रही है कॉलेजियम सिस्टम की जगह, जो कि एक्सक्लूसिवली जुडिशरी का काम कर रही थी, जुडिशरी के लोग ही थे, है ना। तो इसको रिप्लेस करने की जब कोशिश की गई तो सुप्रीम कोर्ट में जब केस गया तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि देखो पावर सेपरेशन भी कोई चीज होती है, और पावर सेपरेशन जो है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में वैसे तो आर्टिकल 50 में मेंशन है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, directive principle of state policy में, प्लस साथ में ये बेसिक स्ट्रक्चर का भी पार्ट है। आप इंडिपेंडेंट जुडिशरी या जुडिशियल इंडिपेंडेंस को कॉम्प्रोमाइज करने की कोशिश कर रहे हो, यहां पर एग्जीक्यूटिव्स की एंट्री आना कहीं ना कहीं जुडिशरी के लिए एक इन्फ्रिंजमेंट के तौर पे देखा जाएगा, हस्तक्षेप के तौर पे देखा जाएगा, और उसके आधार पर इन्होंने फिर ये जो प्रोविजन था नाइनटी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट का, जिसके तहत नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन बनाने की बात की गई थी, उसको कर दिया रिजेक्ट। तो कहने का मतलब अल्टीमेटली कॉलेजियम सिस्टम खत्म नहीं हुआ, मोर और लेस वो अभी भी चलता चला जा रहा है। अब जो सुप्रीम कोर्ट में जो अभी रिसेंट केस गया, उस केस में सुप्रीम कोर्ट के क्या ओपिनियन आए? पहली चीज कि देखो कॉन्स्टिट्यूशनली अगर देखा जाए तो कॉलेजियम सिस्टम जो है उसको कहीं पर भी रिव्यू करने की जरूरत नहीं है, कारण कि ये ऑलरेडी इसके मामले में को हम डिस्कस कर चुके हैं नाइन्टी नाइन्थ अमेंडमेंट के आधार पर। इसके अलावा साथ में ये भी कहा कि अगर जुडिशियल रिव्यू के आधार पर कोई ये कहे कि जुडिशियल रिव्यू का मतलब हो गया, आप आर्टिकल 13 की बात कर लो मोटी मोटी कि हाँ भाई कोई भी काम हो रहा है तो उसमें ये देखा जाए कि कॉन्स्टिट्यूशन के कुछ प्रोविजंस हैं, उनका आप वायलेशन तो नहीं कर रहे हो। कहने का मतलब कॉन्स्टिट्यूशन के बिहाफ पर यह चेक करना जरूरी हो जाता है कि जी आप ये बताओ कि ये चीज़ सही है कि गलत है कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग। तो बोला अगर आप जुडिशियल रिव्यू के लिए डालते भी हो तो वहां पर आपके पास में जो रिट जुरिस्डिक्शन है आर्टिकल 32 का, जिसमें आप सर्टियोररी और मैंडमस जैसी रिट्स इशू करते हो, बोलो उनके लिए भी आपके पास में कोई स्पेस नहीं है। इसका मतलब ये हो जाता है कि आप किसी कोर्ट को ये डिसाइड करने के लिए आप कह सकते हैं कि सर्टियोररी जो रिट है ना उसमें सीधा मतलब होता है टू बी सर्टिफाइड। इसका मतलब होता है कि हायर कोर्ट होती है ना वो लोअर कोर्ट के लिए कुछ ऑर्डर्स डिक्लेयर करती है या लोअर कोर्ट की जो भी फंक्शनिंग है उसको चेक करती है, देखती है कि भाई वो अपने जुरिस्डिक्शन में ही काम कर रहे हैं, अपने लिमिट से ज़्यादा तो काम नहीं कर रहे हैं, है ना, किसी केस को अपनी तरफ बुलाना है, किसी केस को एक कोर्ट से दूसरे में ट्रांसफ़र करना है, तो उससे संबंधित भी यहाँ पर जो एक रिट इशू करवाई जा सकती है आर्टिकल 32 के आधार पर, बोला उसके लिए कोई एलिजिबिलिटी नहीं दिखाई देती। कहने का मतलब रिट वाला जो प्रोविजन है उसको भी रिजेक्ट कर दिया। इवन मैंडमस जिसमें आप देखोगे कि जो सुप्रीम कोर्ट है वो आर्टिकल 32 के आधार पर, और हाई कोर्ट की बात करें तो रिट्स का जुरिस्डिक्शन आर्टिकल 226 के आधार पर आ जाता है। तो बोला उसके तहत सुप्रीम कोर्ट जो है, या फिर आप कह सकते हो कि कोर्ट के ऊपर आप कोई डिक्टेशन नहीं लगा सकते कि हाँ जी आपको ये करना होगा। कहने का मतलब ये आ गया कि जुडिशियल रिव्यू के लिए अगर एप्लीकेशन या पिटीशन डाली जा रही है तो उसमें आप कोर्ट पर कोई दबाव नहीं बना सकते। साथ में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि देखो जब भी जजेस की अपॉइंटमेंट होती है तो उसमें एलिजिबिलिटी और सुटेबिलिटी दोनों चीजें देखी जाती है। एलिजिबिलिटी का मतलब ये हो गया कि एक इंडिविजुअल जो कि हाई कोर्ट या फिर सुप्रीम कोर्ट में जज बनने के लायक है या नहीं, वो चीज चेक करना। जैसे कि हाई कोर्ट में जजेस की जो अपॉइंटमेंट होती है वो आर्टिकल 217 क्लॉज 2 के आधार पर होती है, तो उसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या दिया हुआ है कि एक इंडिविजुअल इंडियन सिटीजन हो और उनके पास में एटलीस्ट 10 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए इंडियन जुडिशरी में काम करने का, तो वो लोग वो जुडिशरी में हाई कोर्ट में जज बनने के काबिल हो सक होते हैं। तो ऐसे में बोलो वो एक एलिजिबिलिटी है। और वहीं दूसरी बात सुटेबिलिटी की बात करें तो सुटेबिलिटी देखो वहां पर जब कॉलेजियम सिस्टम में ऑलरेडी 5 इंडिविजुअल जो कि एक्सक्लूसिवली जुडिशियल बैकग्राउंड से हैं, तो उनको वहां पर यह चीज पता करने में ज्यादा मुश्किल नहीं होगी कि किस इंडिविजुअल को अपॉइंट करना है किसको नहीं, कौन सुटेबल है सुप्रीम कोर्ट के लिए, कौन सुटेबल है हाई कोर्ट के लिए। तो वहां पर बोले कोई भी हस्तक्षेप की या रिव्यू करने की कोई जरूरत नहीं है। तो ये आर्ग्यूमेंट्स देते हुए सुप्रीम कोर्ट ने ये कह दिया कि भाई बात ऐसी है कि यहाँ पर हमें कोई ज़रूरत नहीं दिखाई दे रही कि कॉलेजियम सिस्टम को हमें रिव्यू करने की ज़रूरत है as per the constitutional scheme. तो बोले ये चलेगा, आगे कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। ठीक है, तो ये था ये एक आर्टिकल। आगे चलते हैं, नेक्स्ट आपका आर्टिकल आ जाता है सीनियर लॉयर्स एंड एडवोकेट्स। देखो यहां पर हमें बहुत सारी चीजों को माइन्यूटली समझना पड़ेगा क्योंकि ये मामला जो है वो एडवोकेट्स की कैटेगरी से रिलेटेड है। तो सबसे पहले तो सीनियर लॉयर या एडवोकेट्स, इनमें हम आप कहते हैं ना कि डिटेल में जाएं या फिर उनसे संबंधित जो भी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में या फिर उनसे रिलेटेड जो लॉज हैं उनसे हम थोड़ा सा रूबरू हों, उससे पहले हमें दो तीन चीज़ों के बारे में जान लेना जरूरी है। सबसे पहली चीज तो कि एडवोकेट्स कौन होते हैं। देखो एडवोकेट वो होते हैं जिनके पास में एलएलबी की डिग्री है, प्लस जिन्होंने बार काउंसिल ऑफ इंडिया में अपना रजिस्ट्रेशन करा रखा है। इसका मतलब खुद को एक तरीके से वकील के तौर पे जो बता सके कि हाँ जी मैं वकील हूं, वो हो जाते हैं एडवोकेट्स, राइट। दूसरी दूसरी इंपॉर्टेंट टर्म आती है that is advocate on records. हम सुप्रीम कोर्ट के बिहाफ पर अभी बात करने वाले हैं मेनली, ठीक है। एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड्स, देखो जब कभी भी आप सुप्रीम कोर्ट में केस लड़ना चाहते हो, केस दायर करना चाहते हो अपनी पार्टी की तरफ से, तो आपको एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड्स होना जरूरी है। ये क्या होता है, ये देखो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा अपने खुद के स्टैंडर्ड्स फिक्स किए हुए हैं कि भाई हमारे यहाँ पर कौन अपनी तरफ से प्रैक्टिस कर सकता है। तो उनको सुप्रीम कोर्ट के द्वारा एक एग्जाम कंडक्ट कराई जाती है। उस एग्जाम को जिन भी एडवोकेट्स ने पास कर लिया वो ऑटोमेटिकली एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड के तौर पे अपने आप को रजिस्टर कर लेंगे। तो कहने का मतलब ये हो गया कि जो लोग एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड होते हैं वो लोग सुप्रीम कोर्ट में अपना केस लड़ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। केवल एडवोकेट है तो वो कहीं ना कहीं एक असिस्टेंस के तौर असिस्टेंट के तौर पे काम कर सकते हैं, बट लीड रोल जो होगा वो एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड्स जो होंगे उन्हीं का रहेगा, ध्यान रखें। फिर तीसरी इंपॉर्टेंट टर्म है that is senior lawyer और सीनियर एडवोकेट। देखो इसमें सिंपल सी डेफिनेशन है, ये डिफरेंट हाई कोर्ट्स और सुप्रीम कोर्ट की अपनी एक, एक पॉलिसी होती है जिसके तहत एक इंडिविजुअल जो कि ऑलरेडी एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड है बट उस बंदे के पास में बहुत बड़ा एक्सपीरियंस है, बहुत सारे केसेस उन्होंने लड़ लिए और उनके पास में अब सीनियर सीनियरिटी का टैग जो है वो होना चाहिए, जिससे कि फिर उस इंडिविजुअल को इतने महीनों की या सॉरी इतने सालों की जो तपस्या है जिसके आधार पर वो सीनियर बने हैं उसका उनको बेनिफिट मिल सके। तो सीनियर एडवोकेट का जो टैग है वो मोर और लेस एक कह सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दिया जाता है, असाइन किया जाता है, राइट। तो इस तरीके से ये तीन कैटेगरीज को हमें अच्छे से समझना था। अब इन तीनों चीजों को समझ करके आगे बढ़ते हैं तो आपको एक चीजें क्लियर हो जाएगी कि एक्चुअल में यहां पर अब बात क्या है। होता क्या है कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा अभी रिसेंटली नई गाइडलाइंस इशू की गई है कि किसको सीनियर एडवोकेट बोला जाएगा। जैसे मैंने बोला कि सीनियर एडवोकेट का जो डेजिग्नेशन है वो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दिया जाता है और सुप्रीम कोर्ट में भी एक कमेटी कॉन्स्टिट्यूट होती है। उस कमेटी का नाम आपको याद रख लेना है। कमेटी का नाम है committee for designation of senior advocate, जिसमें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया तो होते ही हैं, प्लस दो सीनियर मोस्ट जजेस हो गए, प्लस अटॉर्नी जनरल जो कि आर्टिकल 76 के आधार पर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं, जो कि सरकार के वकील हैं, प्लस एक बार मेंबर होंगे, मतलब सीनियर वकील होंगे जो कि बार काउंसिल ऑफ इंडिया में काम करते हैं। ओके, तो इन लोगों के द्वारा ये जो कमेटी कॉन्स्टिट्यूट हो रही है, इस कमेटी के द्वारा अपनी तरफ से एक तरीके से प्रपोजल दिया जाएगा कि भाई कौन इंडिविजुअल जो है वो सीनियर एडवोकेट के तौर पे काम कर पाएगा सुप्रीम कोर्ट में। तो कहने का मतलब ये है कि पहले की जो गाइडलाइंस थी उन गाइडलाइंस को अभी चेंज किया है। अब सोचने वाली या जानने वाली बात यह है कि अभी क्या चेंज आए हैं या लेटेस्ट क्या है। लेटेस्ट ये देखो, ये है कि अगर अब किसी इंडिविजुअल को सीनियर एडवोकेट की डेजिग्नेशन लेनी है तो सबसे पहले उस इंडिविजुअल के पास में एटलीस्ट 45 इयर्स की एज होनी चाहिए। सबसे पहली चीज, कम से कम 45 साल की उम्र होनी चाहिए। साथ में अगर देखा जाए तो ये जो पूरी कमेटी काम कर रही है यहां पर, जिसको हमने बोला committee for designation of senior advocates, इस कमेटी में जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है और इस, इनके अलावा दो और जजेस हैं, ये अगर मिलकर के किसी को एज रिलैक्सेशन देना चाहें तो अपने हिसाब से दे सकते हैं। इसका मतलब ये हो गया कि मोर और लेस सुप्रीम कोर्ट में जज senior, sorry lawyer senior lawyer का टैग तब ले पाएंगे जब ये क्लासिफिकेशन या फिर ये क्राइटेरिया पूरा कर पाते हैं। आपको ध्यान होना चाहिए कि जो सीनियर एडवोकेट का जो प्रोविजन है वो एडवोकेट्स एक्ट ऑफ 1961, ध्यान रखें एडवोकेट्स, एडवोकेट्स एक्ट ऑफ 1961 के अंडर में आप नोटिस करोगे कि सेक्शन 16 क्लॉज 1 उसमें प्रोविजन दिया हुआ है कि कौन तो सीनियर एडवोकेट होगा और कौन अदर एडवोकेट्स की कैटेगरी में चला जाएगा। सीनियर एडवोकेट का डेजिग्नेशन कौन देता है ये मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं, जिसमें सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट अपने लेवल पर, जिसमें सुप्रीम कोर्ट की अगर बात करें तो 2018 की गाइडलाइन के आधार पर यह कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की हुई है, जिस कमेटी में, जिस कमेटी को बोला जाता है committee for designation of senior advocates, और इनकी रिकमेंडेशन के आधार पर फिर बाद में फाइनल अप्रूवल रहता है कि हाँ जी कौन सीनियर एडवोकेट रहेगा, कौन एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड रहेगा। एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड की बात करें तो सीधी बात है कि अगर किसी इंडिविजुअल को सुप्रीम कोर्ट में केस लड़ना है तो सीधी बात है उसको एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड से तो कांटेक्ट करना ही पड़ेगा। जैसे कि मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड जो है उन्हीं को ये चीज अलाउड है कि वो सुप्रीम कोर्ट में केस लड़ सके। और एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड कौन बनता है? जो एग्जाम पास कर लेता है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो भी प्रीस्क्राइब्ड एग्जाम होती है। समझ गई बात, समझ गए बात को। और इसके अलावा देखा जाए कि एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड जो है उनको गवर्न करने के लिए भी सेपरेट सिस्टम पूरा तैयार किया हुआ है, जिसमें यह रहता है कि बार काउंसिल ऑफ इंडिया में तो आपको एनरोल करना ही पड़ेगा, जैसे कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, क्योंकि एडवोकेट होकर के ही आप एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड के तौर पे काम कर पाओगे, राइट। इसके अलावा देखा जाए तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 145 है ना, ये सुप्रीम कोर्ट को एम्पावर करता है कि अपने जितने भी सुप्रीम कोर्ट के प्रेमाइसेस में जो भी काम हो रहे हैं उनके रूल्स एंड रेगुलेशंस को समय रहते हुए अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं, रेगुलेट कर सकते हैं। इसका मतलब आर्टिकल 145 जो है वो सुप्रीम कोर्ट को अपने हिसाब से अपनी टर्म्स एंड कंडीशन डिफाइन करने के लिए अलाउ करता है, फिर चाहे हम यहाँ पर एडवोकेट्स के स्टेटस की ही बात क्यों ना करें, तो आर्टिकल 145 अलाउ करता है यहाँ पर, यह आपको ध्यान रख लेना है, इसमें आपको कोई प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए। इसके अलावा एडवोकेट्स एक्ट 1961 में सेक्शन 30 के आधार पर एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड्स का कहते हैं ना कि एक तरीके से काम करवाने का प्रोसेस जो है वो मोर और लेस ऑब्जर्व होता है। तो ये चीज हमें ध्यान रखनी नहीं है। मुद्दा क्या है कि अभी रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट के द्वारा सीनियर एडवोकेट्स की क्या एलिजिबिलिटी होगी, किस तरीके से उनका अप्रूवल होगा, उससे रिलेटेड जो गाइडलाइंस हैं वो अभी 2023 में रिलीज हुई हैं, चेंज की गई हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल आपका सील्ड कवर ज्यूरिस्प्रूडेंस। देखो सीधी बात है, जब कभी भी कोई बहुत ही ज्यादा सेंसिटिव केस आ जाता है ना, मान लो जैसे कि आप अभी रिसेंटली बात करें तो राफेल का केस था, राफेल को लेकर के सेंट्रल गवर्नमेंट पर ऑपोजिशन के बाद ऑपोजिशन की तरफ से बहुत सारे एलिगेशंस लगाए गए कि जी बात ऐसी है कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने गफले किए हैं, यहाँ पर इस तरीके से फ्रांस की जो कंपनी है उसके साथ में डील हुई है जिसमें इंडिया को बहुत ज़्यादा घाटा है, बट स्टिल राफेल आ रहे हैं, तो इसमें बोला सुप्रीम कोर्ट को कहीं ना कहीं अपनी तरफ से स्टैंड लेना चाहिए, जस्टिस इंश्योर करनी चाहिए। तो ऐसे में राफेल की जब बात आती है ना, तो सबसे पहली चीज तो इंटरनेशनल रिलेशन की बात आ गई, बायलैटरल रिलेशन इंडिया और फ्रांस। दूसरी अगर बात करें तो यहां पर नेशनल सिक्योरिटी की बात भी है, और तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि यहां पर अगर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कोई जल्दबाजी में ओपनली किसी इस राफेल वाले केस को सुनवाई में ला दिया जाए तो आप सोचो कि कितने सारे कॉन्सिक्वेंसेस हमें देखने को मिल सकते हैं। मतलब पाकिस्तान जैसे देश या हमारे दुश्मन देश तो इस तरीके की बातों को लेकर के क्या-क्या हमारे खिलाफ में प्लानिंग कर सकते हैं वो हम सोच भी नहीं सकते। तो ऐसी परिस्थितियों में जब ऐसी कोई सेंसिटिव इशू है जिसके चलते बहुत कुछ इश्यूज क्रिएट हो सकते हैं मार्केट में या फिर हमारे देश में या फिर इंटरनेशनली, तो उन चीज़ों को अगर सुप्रीम कोर्ट चेक करना चाहे तो उसके लिए एक तरीका निकाला हुआ है, that is sealed covered jurisprudence. इसके अंदर क्या होता है कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो भी कंसर्न्ड एजेंसीज हैं उनको ये कहा जाता है कि देखो हमारे सामने ऐसे ऐसे केस, हमारे सामने ऐसे ऐसे पिटिशंस आ रही हैं, आप एक काम करो, आपके पास में जो भी रिपोर्ट्स हैं उन रिपोर्ट्स को नो डाउट हम पब्लिक तो नहीं कर सकते क्योंकि पब्लिक करना बहुत ज़्यादा रिस्की हो जाएगा, तो आप एक काम करिए, उन रिपोर्ट्स को एक पेपर में या फिर एनवलप में डाल करके और हमें दे दीजिए, और उन रिपोर्ट्स को हम देख करके और फिर बाद में डिसाइड कर लेंगे कि एक्चुअल में मुद्दा कहाँ तक या कितना ग्रेविटी वाला है। अगर कहीं पर लापरवाही दिखी तो उस हिसाब से काम किया जाएगा, अदरवाइज अंदर के अंदर सारी रिपोर्ट को हम स्टडी करके और फाइनली एक जो होता है ना कि हाँ जी राफेल के मामले में कुछ घपला मिला कि नहीं मिला, ठीक है, एनआरसी वाला केस था, ठीक है, बीसीसीआई में रिफॉर्म लाने वाली बात थी, इन चीज़ों को फिर बाद में हम क्लियर कर देंगे। तो यही बात अभी रिसेंट टाइम में क्या होता है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के द्वारा securities and exchange board of India को कहा और साथ में यूनियन गवर्नमेंट को कहा कि देखो बात ऐसी है कि हमारे यहाँ पर अब लगातार इन्वेस्टमेंट का जो एक राइज देखने को मिल रहा है, जिसमें फॉरेन इन्वेस्टर्स भी पैसा लगा रहे हैं और लोकल इन्वेस्टर्स भी बहुत पैसा लगा रहे हैं, बट वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा है, इन्वेस्टर्स की प्रोटेक्शन करना हमारी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। तो ऐसे में सेबी को और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को कहा कि आप कहीं पर भी इन्वेस्टर के लिए जो भी आपने प्रोटेक्शन प्रोविजंस कर रखे हैं ना, उससे संबंधित आपकी जो भी गाइडलाइंस हैं या इंटरनल जो भी आपका इंफ्रास्ट्रक्चर है उसकी डिटेल हमें कहीं ना कहीं प्रोवाइड की जाए। इससे क्या हो कि सुप्रीम कोर्ट कहीं ना कहीं ये चीज़ कॉन्फिडेंटली कह सके कि इंडिया में जो लोग भी इस तरीके की बातें कर रहे हैं कि इंडिया में इन्वेस्टमेंट बहुत खतरे वाली बात है या मार्केट कभी भी फ्लॉप हो सकता है, तो सुप्रीम कोर्ट उस बात को बिल्कुल खारिज कर दे अगर फर्दर कोई इस तरीके की पिटीशन आती है तो। तो यही चीज यहां पर हमें समझनी है। आप ध्यान रखें, ये जो सील्ड कवर में जो भी इस तरीके की इन्वेस्टिगेशन या फिर जो भी आप कह सकते हो कि सुनवाइयां सुप्रीम कोर्ट के द्वारा की जा रही है, इसके लिए कहीं पर भी कोई लीगल कानून नहीं है। इसमें सुप्रीम कोर्ट क्या करता है, सुप्रीम कोर्ट का 2013 का अपना खुद का रूल है, ओके, सुप्रीम कोर्ट रूल्स 2013, उसमें आप देखोगे कि सुप्रीम कोर्ट इसके अंडर में रूल्स है ना, इसमें रूल नंबर 7 है ऑर्डर थर्टींथ का, उसके आधार पर सुप्रीम कोर्ट इस तरीके की रिक्वेस्ट है, इस तरीके की डिमांड कर सकता है कंसर्निंग जो भी इंस्टीट्यूशन या पार्टीज है उनसे। Plus Indian evidences act of 1872 में भी सेक्शन 123 सुप्रीम कोर्ट को अलाउ करता है कि सुप्रीम कोर्ट को अगर कोई मुद्दा ऐसा लगे कि जो वाकई में पब्लिक में ओपन नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है, तो उसके लिए फिर वो अगर इन्वेस्टिगेट करना चाहें या फिर कुछ अपनी इंक्वायरी फाइनलाइज करना चाहें तो सील्ड कवर ज्यूरिस्प्रूडेंस का यूज वो कर सकते हैं। तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से चीज़ों को बहुत सोच समझ करके आगे करने की ज़रूरत होती है जब कभी भी हम इस तरीके के केसेस की इन्वॉल्वमेंट में आ जाते हैं तो, ठीक है ना।
आगे चलते हैं। नेक्स्ट आपका आर्टिकल है that is detention and custody. देखो अभी होता क्या है कि सुप्रीम कोर्ट के सामने एक केस आता है जिसमें एक अक्यूज को, मतलब एक आरोपी को, एक चीज तो आपको ध्यान हो ही चुकी होगी अब तक कि अक्यूज वो है जिसके पे केवल आपने आरोप लगाए हैं, जबकि कन्विक्शन हो जाने के बाद में दोषी हो गया, मतलब सजा साबित हो जाएगी, हाँ जी भी तूने किया है गड़बड़, अब तेरे को सजा मिलेगी। तो यहां पर क्या है कि सुप्रीम कोर्ट ने कंसर्न रेज किया कि एक अक्यूज्ड को पुलिस कस्टडी में पंद्रह दिन से ज्यादा समय तक रख लिया, जबकि यहां पर हम देखें तो कॉन्स्टिट्यूशन प्रोविजन के हिसाब से देखो या फिर हम सीआरपीसी के प्रोविजंस के आधार पर देखें तो उसमें तो साफ-साफ ये लिखा हुआ है कि भाई एक इंडिविजुअल को अगर पुलिस अरेस्ट करती है तो वो 24 घंटे से ज्यादा अपने पास में नहीं रखेगी और 24 घंटे के अंदर अंदर जो भी कंसर्न्ड मजिस्ट्रेट है उनके सामने पेश किया जाएगा और मजिस्ट्रेट अगर उस अरेस्ट को अप्रूव कर देते हैं तब तो उस अरेस्ट को कंटिन्यू किया जाएगा, अदरवाइज उस इंडिविजुअल को छोड़ दिया जाएगा। तो कहने का मतलब ये 24 घंटे का प्रोविजन तो हमें पता है, बट यहां पर तो पुलिस कस्टडी की बात आई तो 15 दिन की बात कर दी, ये क्या है? देखो इसके पीछे एक छोटी सी स्टोरी है। वो स्टोरी कुछ ऐसी है कि जब पुलिस कस्टडी में किसी को रखा जाता है, जैसे किसी पुलिस स्टेशन में अरेस्ट किया और पुलिस स्टेशन में रखा जा रहा है और उसमें पुलिस को इन्वेस्टिगेट करने में जो कुछ भी, अब सीधी बात है पुलिस के सामने, पुलिस को अगर मजिस्ट्रेट के सामने लेकर के जाना है जिस भी इंडिविजुअल को उन्होंने अरेस्ट किया है और उनको 24 घंटे के अंदर अंदर लेकर के जाना है, पर कई बार ऐसा भी तो हो सकता है ना कि पुलिस के सामने, पुलिस के सामने ये 24 घंटे बहुत छोटे पड़ गए, उनको इन्वेस्टिगेट करने में, अपनी बात साबित करने में पुलिस को 24 घंटों में सबूत ही नहीं मिल रहे हैं। तो ऐसे में पुलिस जो है वो मजिस्ट्रेट से रिक्वेस्ट कर सकती है कि सर हमें जो है आप थोड़ा और टाइम दीजिए। तो ऐसे में मजिस्ट्रेट जो हैं वो सीआरपीसी की सेक्शन 57 के आधार पर, वैसे तो 24 घंटे का प्रोविजन है, बट सेक्शन 167 के आधार पर उस 24 घंटे से बढ़ा करके 15 दिन तक, मैक्सिमम 15 दिन तक, इसका मतलब 24 घंटे का मतलब एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, 12 दिन, 15 दिन, मैक्सिमम 15 दिन का टाइम और दे सकते हैं पुलिस को। इसका मतलब ये हो गया कि अगर कोई इंडिविजुअल पुलिस कस्टडी में है, ओके, अगर कोई इंडिविजुअल पुलिस कस्टडी मतलब पुलिस के, पुलिस स्टेशन की जेल में है, तो आप मानो कि उसको मैक्सिमम आप 15 दिन तक रख सकते हो, इससे ज्यादा नहीं रखा जा सकता। और ये बात जब सुप्रीम कोर्ट ने देखी कि एक इंडिविजुअल को 15 दिन से ज्यादा तक रख लिया, तो सुप्रीम कोर्ट ने अपनी कंसर्न शो कर दी। तो एक बार मैं फिर से इसको चीज को समअप कर देता हूं, ध्यान से समझ लेना आप इस बात को। देखो, जब भी किसी इंडिविजुअल को अरेस्ट किया जाता है तो अरेस्ट करने का काम हो गया पुलिस का, ठीक है। अब पुलिस अगर अरेस्ट करेगी तो सीधी बात है पुलिस को 24 घंटे के अंदर अंदर मजिस्ट्रेट के सामने ले जाना पड़ेगा।
अब आप देखो कि पुलिस को भी तो वहां पर अपने बात रखनी पड़ेगी ना कि हाँ जी हमने इस इंडिविजुअल को अरेस्ट किया है और इसके खिलाफ में हमारे पास में ये ये सबूत हैं। तो नो डाउट पुलिस के पास में 24 घंटे का टाइम है। अगर 24 घंटे वाले टाइम में मजिस्ट्रेट के सामने चले जाते हैं ना, तब तो देखो वो सारा काम हो रहा है सीआरपीसी के सेक्शन 57 के अंतर्गत। बट अगर पुलिस के पास में एविडेंसेस नहीं है, पुलिस ये कह रही है कि हमें पूरा विश्वास है या फिर हमें थोड़ा सा टाइम दे दो, एक दिन दो दिन या मैक्सिमम 15 दिन का, इसके आधार पर हम और एविडेंसेस कलेक्ट करके साबित कर देंगे कि एक्चुअल में यही बंदा कल्प्रिट है, इसको एक्चुअल में अरेस्ट किया गया है, तो कोई गलत नहीं है। तो ऐसे में मजिस्ट्रेट जो हैं वो सीआरपीसी में सेक्शन 167 का यूज करते हुए पुलिस को 15 दिन तक का टाइम दे सकते हैं। 15 से कम भी हो सकता है और मैक्सिमम 15 दिन हो सकते हैं। तो ऐसे में फिर पुलिस को एक रिलैक्सेशन स्पेस मिल जाता है, फिर वो इन्वेस्टिगेट करके अपने रिपोर्ट जो है या फिर आप कह सकते हो अपने एविडेंसेस है उनको लेकर के मजिस्ट्रेट के सामने अपनी दलील पेश कर सकते हैं। तो इस तरीके का जो प्रोविजन है that is related to custody. अब देखो पुलिस कस्टडी और इसके अलावा एक और आती है that is judicial custody. ऐसे में पुलिस कस्टडी तो देखो मोर और लेस मुझे लगता है आपको समझ में आ गई है ना, क्या होती है पुलिस कस्टडी। अब जुडिशियल कस्टडी क्या होती है, मानो कि किसी इंडिविजुअल को अरेस्ट कर लिया गया, राइट, किसी को अरेस्ट कर लिया गया और अरेस्ट करने के बाद में मजिस्ट्रेट ने यह कहा कि देखो इस इंडिविजुअल की जो सुनवाई है, ट्रायल है, वो थोड़ा लंबा चलने वाला है, तो ऐसे में एक काम करो, इसको उठा करके और जेल में रख लो। अब जेल कौन सी होगी, वो सेंट्रल या स्टेट लेवल की जो जेल होती है, पुलिस वाल, पुलिस थाने वाली जेल नहीं होगी, ये जेलर वाली जेल होगी। उस जेल में उनको रखा जाएगा, वो हो जाती है आपकी जुडिशियल कस्टडी, जेसी जिसको बोलते हैं। और जुडिशियल कस्टडी आपकी कितनी हो सकती है, देखो डिपेंड करता है कि केस किस ग्रेविटी का है। तो ऐसे में 60 से 90 दिन तक की जुडिशियल कस्टडी हो सकती है। और ये चीज कहीं ना कहीं इस पे डिपेंड करेगी कि देखो इंडिविजुअल जो है वो तो नो डाउट जेल में है, ध्यान रखें इंडिविजुअल है वो तो जेल में है क्योंकि मजिस्ट्रेट ने बोल दिया और मजिस्ट्रेट के ऑर्डर के आधार पर यह अरेस्ट हुआ या फिर जेल में रखा जा रहा है, इसलिए जुडिशियल कस्टडी इसको बोल दिया गया। बट आप ध्यान रखें कि ये 60 से 90 दिन के अंदर फिर पुलिस को ऑर्डर दिया जाएगा कि भाई आप इन्वेस्टिगेट करो कि क्या-क्या एविडेंसेस उस पर्टिकुलर इंडिविजुअल के खिलाफ में आपको मिलते हैं, फिर सुनवाई होगी। अब अगर मान लो कि 60 से 90 दिन के अंदर पुलिस वहां पर कोई एविडेंस कलेक्ट नहीं कर पाती है, जबकि बंदे को आपने जेल में रोक रखा है, तो फिर वो कहीं ना कहीं जुडिशियल कस्टडी का एक लिमिट क्रॉस हो जाएगा, फिर उसके आप कह सकते हो वो अलग प्रोविजंस एडिशनली आ जाते हैं जिसमें बेल की इनकी फिर बातचीत होने लग जाती है। तो पॉइंट यहां पर क्या आता है कि किस तरीके से जुडिशियल कस्टडी और पुलिस कस्टडी है वो काम करती है। तो ध्यान से आप देख लें, पुलिस कस्टडी जब पुलिस को लगे कि यार इस इंडिविजुअल ने क्राइम किया है तो वो उसको अरेस्ट कर सकते हैं और अपने थाने में रख सकते हैं। बट यस, उस इंडिविजुअल के पास में अधिकार है कि वो 24 घंटे के अंदर अंदर पुलिस के मजिस्ट्रेट के सामने जाए, पर मजिस्ट्रेट से रिक्वेस्ट करके पुलिस 15 दिन तक का टाइम ले सकती है, जो मैं आपको बता चुका हूं सेक्शन 167 के आधार पर सीआरपीसी के अंडर। और वहीं दूसरी तरफ जुडिशियल कस्टडी की अगर बात करें तो ये देखो जुडिशियल मजिस्ट्रेट के द्वारा दी जाती है और ये मैक्सिमम कितनी हो सकती है, 60 से 90 दिन तक की। इसका मतलब ये हो गया ट्रायल अभी चलेगा या फिर चल रहा है, बट इंडिविजुअल को केवल शक के दायरे पर रखा गया है, बट मजिस्ट्रेट के ऑर्डर के आधार पर कहां पर, जेलर वाली जेल के अंदर, तो वो हो जाएगा आपका जुडिशियल कस्टडी। I hope आपको इन दोनों चीजों में एक के तरीके से समझने में कोई इशू नहीं आएगा। ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट आपका आर्टिकल आ जाता है रिव्यू पिटीशन। देखो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा अगर किसी भी इशू पे कोई वर्डिक्ट दे दिया जाता है ना, और उस वर्डिक्ट को देने के बाद में जो भी पार्टीज इन्वॉल्व थी उनको ये लगता है कि कहीं पर एरर हुई है, या फिर उनको ये लगे कि भाई जो भी सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया, जजमेंट की सुनवाई जब हो रही थी उस टाइम पर हमें जो एविडेंसेस देने थे उन एविडेंसेस में कुछ ऐसे डिसाइसिव एविडेंसेस अब हमारे हाथ लगे हैं जो कि उस टाइम हम नहीं दे पाए, जिसके चलते हमारे अगेंस्ट में सुप्रीम कोर्ट ने वर्डिक्ट दे दिया, तो वहां पर उस पर्टिकुलर वर्डिक्ट के खिलाफ जाकर के सुप्रीम कोर्ट में रिव्यू पिटीशन डाली जा सकती है। जैसे कि नाम से पता पड़ रहा है कि सुप्रीम कोर्ट अपने जजमेंट को रिव्यू कर ले, क्योंकि जो भी वहां पर एप्लीकेंट है, या फिर ध्यान रखें केवल एप्लीकेंट नहीं, मतलब जो कंसर्न पार्टीज हैं केवल वो ही नहीं, उनके अलावा भी अगर कोई इंडिविजुअल एक्स वाई जेड, आप हो, मैं हूं, कोई और, उनको भी अगर लगे कि यार ये जजमेंट में जल्दबाजी कर दी सुप्रीम कोर्ट ने, एविडेंसेस तो अभी और भी है हमारे पास में, तो ऐसे में आप देखोगे कि जब जजमेंट दिया है ना, उसके 30 दिन के अंदर अंदर रिव्यू पिटीशन डाली जा सकती है सुप्रीम कोर्ट में। और ये सारा प्रोविजन होता है आर्टिकल 137 के आधार पर। आर्टिकल 137 क्या कहता है कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो अपने खुद के जजमेंट्स को रिव्यू कर सकता है। इसका मतलब सुप्रीम कोर्ट से अगर कोई जजमेंट के टाइम पे कुछ एरर हो गई हो ना, तो उसको करेक्ट करने का एक ऑप्शन अवेलेबल रहता है। ध्यान रखें कि आर्टिकल 137 पे ऑलरेडी UPSC Prelims में क्वेश्चन पूछ चुकी है, ध्यान रखना इस बात की। इसके अलावा आर्टिकल 145 को क्या कहता है, वो साफ-साफ ये कहता है कि सुप्रीम कोर्ट अपने सिस्टम को रन कराने के लिए डिफरेंट रूल्स एंड रेगुलेशन से related guidelines time to time issue कर सकता है। तो कहने का मतलब ये हुआ कि सुप्रीम कोर्ट को अगर लगे कि हाँ जी हमारे द्वारा पिछले कुछ सालों में ऐसा कुछ काम किया गया है जिसको हमें करेक्ट करना है, तो उसके लिए सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 145 का यूज करते हुए अपनी खुद की गाइडलाइंस इशू कर सकता है, जैसे कि हमने प्रीवियसली और अच्छे से डिस्कस किया है। रिव्यू पिटीशन की ध्यान रखें हमें, इसमें कुछ लिमिटेशंस भी रहती हैं। वो लिमिटेशन क्या रहती हैं या फिर किस कंडीशन में आप रिव्यू पिटीशन डाल सकते हो, तो उसके लिए 2013 में सुप्रीम कोर्ट ने तीन इंपॉर्टेंट ग्राउंड्स डिसाइड किए थे। पहला, कि आपको यूं लगे कि हाँ हमारे पास में अभी लेटेस्ट कोई चीज हाथ लगी है जो कि सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को बिल्कुल यू टर्न कर सकती है, ओवरटर्न कर सकती है, चेंज कर सकती है, और उसी मुद्दे से रिलेटेड जिसका जजमेंट सुप्रीम कोर्ट का ऑलरेडी आ चुका है, तो आप रिव्यू पिटीशन डाल सकते हो। अगर आपको लगे कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा एक मिस्टेक हुई है और सुप्रीम कोर्ट भी इस चीज को कंसिडर करे कि हाँ जी वाकई में एरर हुई है, तो उसको फिर रिव्यू किया जा सकता है। एक चीज हमें यहां ध्यान रखनी है कि यहां पर जिस जिन जजेस की बेंच ने पहले जजमेंट दिया हुआ होता है उन्हीं जजेस की बेंच के सामने रिव्यू पिटीशन लगती है। हाँ, अगर वहां पर किसी जज का रिटायरमेंट हो गया या फिर जज अनअवेलेबल है तो वहां पर उनकी जगह कोई दूसरा जज आ जाएगा, बट मोर और लेस वो ही जजेस की बेंच होगी जिस जजेस की बेंच ने पहले वर्डिक्ट दिया है। और तीसरा कारण हो सकता है कि आपके पास में कुछ ऐसा कारण है जो कि आप साबित कर पाते हो कि भाई कहीं ना कहीं हमें रिव्यू करने का एक राइट है, तो रिव्यू करेगा सुप्रीम कोर्ट। तो कहने का मतलब ये तीन चीजों को ध्यान रख करके ही supreme court review petition accept करता है या रिजेक्ट करता है। ठीक है, ऐसी बात नहीं है कि supreme court review petition reject ही करता है, एक्सेप्ट भी करता है। बहुत सारे जजमेंट अपने खुद के सुप्रीम कोर्ट ने करेक्ट किए हैं पास्ट के भी। एक चीज हमें ध्यान रखनी है कि रिव्यू पिटीशन आप एक महीने के अंदर अंदर, तीस दिन के अंदर अंदर डाल सकते हो। बट यस, मान लो कि आप एविडेंस कलेक्ट करने में लग रहे थे और एविडेंसेस के कलेक्शन में आपको तीस दिन से ज्यादा का समय लग गया, वही मुद्दा जिस पे सुप्रीम कोर्ट का ऑलरेडी वर्डिक्ट आ गया, बट आप रिव्यू कराना चाहते हो, बट आप एविडेंस कलेक्ट करने में कहीं प्रॉब्लम आ रही थी और आपने विद प्रूफ एक लॉयलिटी के साथ में सुप्रीम कोर्ट की उस बेंच के सामने रिक्वेस्ट डाली कि एक बार रिव्यू कर लीजिए हमारे आपके उस जजमेंट को, हमारे पास में कुछ एडिशनल एविडेंसेस हैं जो कि उस जजमेंट में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाले हैं। तो सिचुएशन की ग्रेविटी को ध्यान रखते हुए सुप्रीम कोर्ट की वो जजेस की बेंच जो है वो डिसाइड कर सकती है कि हाँ जी रिव्यू करना है या नहीं करना। तो कहने का मतलब यहां पर कि सुप्रीम कोर्ट अपने ही जजमेंट को रिव्यू करता है आर्टिकल 137 के तहत, और इससे संबंधित अपनी गाइडलाइंस हैं या सुप्रीम कोर्ट अपनी प्रोसीडिंग से रिलेटेड जो भी अपडेट्स है टाइम टू टाइम आर्टिकल 145 के तहत करता रहता है। तो ये हमें ध्यान रख लेना है। अब देखो रिव्यू पिटीशन के अलावा जब रिव्यू पिटीशन का ऑप्शन भी एकदम खत्म हो गया, रिक्वेस्ट डाल दी जी एक बार देख लो, पता आपको पता पड़ेगा कि हम जो एविडेंसेस दे रहे हैं वो हम आ, मतलब आपके जजमेंट को बिल्कुल यू टर्न कर देगा। अगर उसका रिजेक्शन हो गया तब आपके पास में लास्ट ऑप्शन बचता है, that is curative petition. Curative petition ये 2002 का एक केस है सुप्रीम कोर्ट का ही, नाम है रूपा हुर्रा वर्सेस अशोक हुर्रा।
इस केस में प्रोविजन ये था कि आर्टिकल 137 के आधार पर जो रिव्यू पिटीशन का प्रोविजन है वो अगर एक इंडिविजुअल या फिर एक पार्टी के द्वारा एक्सप्लोर करने की कोशिश की जाती है, बट वहां पर अगर रिव्यू पिटीशन रिजेक्ट हो गई तो कहीं ना कहीं क्यूरेटिव पिटीशन एक लास्ट ऑप्शन के तौर पे आपके पास अवेलेबल होता है, जो कि आप सुप्रीम कोर्ट में लगा सकते हो और सुप्रीम कोर्ट से दरख्वास्त कर सकते हो कि भाई बात ऐसी है, हमारे पास में अभी कुछ ऐसे एविडेंसेस हैं, ऐसे हमारे पास में कुछ एडिशनल सपोर्टिव डॉक्यूमेंट या फिर कुछ सपोर्टिंग कंटेंट है जो कि जजमेंट में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है, तो वहां पर फिर क्यूरेटिव पिटीशन आपके पास अवेलेबल होती है। अगर क्यूरेटिव पिटीशन रिजेक्ट हो गई तो उसके बाद में आपके पास में अपील का कोई स्कोप नहीं बचता, अगर हम जनरल एक्सेस या जनरल जो भी सुप्रीम कोर्ट की प्रोसीडिंग होती है उसकी अगर बात करें तो। तो इस तरीके से रिव्यू पिटीशन है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। ध्यान रखें ये 1996 में सुप्रीम कोर्ट ने अपने रूल्स में बोल दिया था, बोला 30 दिन के अंदर अंदर रिव्यू पिटीशन डाल सकते हो, बट यस रिव्यू पिटीशन के रिजेक्शन के बाद में भी एक ऑप्शन है, दैट इज क्यूरेटिव पिटीशन, जो कि मोर और लेस सुप्रीम कोर्ट के अपनी खुद की ही प्रोसीडिंग्स में 2002 का जो केस है हुर्रा फैमिली वाला, ठीक है, रूपा हुर्रा वर्सेस अशोक हुर्रा, उस केस में ये निकल के आता है। ठीक है, ध्यान रखें इस बात का। आगे चलते हैं, नेक्स्ट आपका आर्टिकल आ जाता है दैट इज बेल. देखो जमानत की अगर बात करें ना तो सबसे पहले तो देखो हमें जमानत के तरीके पता होने चाहिए, फिर हम इस पूरे आर्टिकल को समझेंगे, एकदम आसानी से आपके दिमाग में सेट हो जाएगी चीजें। देखो बेल बेसिकली आपको पता है जब किसी इंडिविजुअल को जब पुलिस के द्वारा अरेस्ट किया जाता है ना, तो उस केस में उस इंडिविजुअल को अपनी कहते हैं ना कि ट्रायल के टाइम पे, मान लो कि पुलिस इन्वेस्टिगेट करेगी, फिर पता नहीं क्या एविडेंसेज आएंगे, तो उस केस में एक इंडिविजुअल जो है वो हो सकता है इस बात को कह के कि हाँ जी मैं इस पर्टिकुलर केस में इन्वॉल्व नहीं था, इसके लिए उन्होंने कुछ ऐसी कन्विंसिंग बातें या कन्विंसिंग चीज़ें कह दी मजिस्ट्रेट के सामने, तो देखो बेल मिल जाएगी। बेल का मतलब जमानत एक तरीके से कि हाँ भाई केस तो अपने हिसाब से चलता रहेगा, पर जब तक प्रोसीडिंग हो रही है या फिर जब तक ट्रायल चल रहा है या ट्रायल होने से पहले की हम बात करें कि हाँ भाई एफआईआर तो लॉन्च हो गया, ठीक है, केस स्टार्ट हो गया, बट अभी जुडिशियल प्रोसीडिंग चलना अभी बाकी है, तो ऐसे में आप रिक्वेस्ट डाल सकते हो कि मेरी तबीयत खराब है या कोई और कारण, या फिर ये साबित कर दो कि मैं इसमें इन्वॉल्व नहीं हूं, आप मेरे खिलाफ में चाहे आप कर लो अपने इन्वेस्टिगेशन जो भी करनी है, बट मैं इन्वॉल्व नहीं हूं इसमें, मेरे ऊपर मिनिमम आप कह सकते हो कि डाउट ही नहीं है, कोई स्कोप ही नहीं है, तो आप मुझे बेल दे दो, जमानत दे दो। तो ऐसे में आप देखते हो कि जब कभी भी पुलिस के द्वारा नॉन बेलेबल ऑफेंस में, नॉन बेलेबल ऑफेंस का मतलब ऐसे क्राइम या ऐसा कोई आप कह सकते हो ऑफेंस जिसके चलते अगर कन्विक्शन फाइनल हो गया तो उसके बाद में बेल मिलने का कोई स्कोप नहीं है, मोटी मोटी बात करें, या फिर ऐसा क्राइम जिसके अंदर बेल का कोई स्कोप ही नहीं रहता, उनके लिए उनमें अगर आप या कोई इंडिविजुअल एक्स वाई जेड उलझ गया तो वो बेल की डिमांड कर सकता है। ठीक है, इसका मतलब यह है कि पुलिस अरेस्ट करे बट इन्वेस्टिगेशन चलती रहे, तो पुलिस कस्टडी में ना रह करके या जुडिशियल कस्टडी में ना रह करके आप जेल से बाहर रहना चाहते हो कि भाई जब तक मेरा दोष साबित नहीं होता तब तक आप मुझे कस्टडी में मत रखो। कस्टडीज क्या होती है हम ऑलरेडी देख चुके हैं, इसमें आपको डाउट नहीं होना चाहिए। तो ऐसे में क्या है कि बेल का जो प्रोविजन है ना, इसको आप मोर और लेस चार कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हो। ध्यान से समझ लेना, ये कैटेगरी समझना जरूरी है, तब जाके कंटेक्स्ट अच्छे से समझ में आएगा सेकंड्स में कि सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा। देखो बेल के चार तरीके हैं। पहला तो है रेगुलर बेल। रेगुलर बेल में तो क्या होता है, अगर हम सीआरपीसी की धाराओं की बात करें तो उसमें आपको सेक्शन 137 मिलेगा और सेक्शन सॉरी 437 मिलेगा और सेक्शन 439 मिलेगा। ये दो सेक्शंस के आधार पर आप रेगुलर बेल ले सकते हो। रेगुलर बेल का मतलब सिंपल सा ये है कि मजिस्ट्रेट के सामने जाकर के, मजिस्ट्रेट के सामने कब जाओगे, पुलिस ने अरेस्ट किया इंडिविजुअल को और 24 घंटे के अंदर अंदर मजिस्ट्रेट के सामने आप चले गए और वहां पर आपने ये कहा कि भाई सीधी बात है कि अभी आपकी इन्वेस्टिगेशन बाकी है, आप मुझे बेल दे दीजिए। तो मजिस्ट्रेट जो है वो, अगर मजिस्ट्रेट के सामने आप गए, जिस एलिजिबल मजिस्ट्रेट की हम बात कर रहे हैं, तब तो देखो आपका सेक्शन 437 के आधार पर आपको जमानत दे दी जाएगी। और अगर आप किसी हाई कोर्ट या सेशन कोर्ट में गए तब आपको वहां पर एक तरीके से जो आप कह सकते हो बेल मिलेगी वो सेक्शन 439 के आधार पर। तो ये तो देखो रेगुलर बेल है कि भाई इन्वेस्टिगेशन हो रही है, होने दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट आप मुझे रिलीफ दे दो। तो ये रेगुलर बेल का प्रोविजन होता है जो कि मोर और लेस आप नॉर्मल केसेस में देख सकते हो। पर वहीं दूसरी तरफ हम और अलग तरीकों की बेल्स की बात करें तो फिर आ जाती है आपकी डिफॉल्ट बेल। क्या आ गई? Default bail. Default bail क्या होती है? सिंपल सी बात है। सबसे पहली चीज, ये बात हमने ऑलरेडी डिस्कस कर ली है, क्योंकि सीआरपीसी में जो सेक्शन 167 है ना, उसके तहत ही ये प्रोविजन अवेलेबल है डिफॉल्ट बेल वाला। वो कैसे होता है, मानो किसी इंडिविजुअल को अरेस्ट कर लिया गया और जिस केस की हम बात कर रहे हैं वो केस थोड़ा सा हैवी पनिशमेंट वाला है, ठीक है, 10 साल तक उसकी अगर सजा जा रही है, 10 साल से ज्यादा जा रही है, तो ऐसे में अगर पुलिस की इन्वेस्टिगेशन में, ध्यान से समझना इस बात को, पुलिस की इन्वेस्टिगेशन में 60 से 90 दिन का टाइम मजिस्ट्रेट के द्वारा दिया गया बट 60 से 90 दिन के टाइम में पुलिस जो है वो प्रॉपर चार्जशीट दायर नहीं कर पा रही है। चार्जशीट दायर या फिर कहो कि इन्वेस्टिगेशन के आधार पर जो रिपोर्ट बनती है फाइनल, वो दायर नहीं कर पा रही है। तो आप देखोगे कि जो इंडिविजुअल अरेस्ट किया गया है वो इंडिविजुअल अपनी एक रिक्वेस्ट डाल सकता है, अपनी एप्लीकेशन डाल सकता है कि देखो 60 से 90 दिन का टाइम बीत चुका है, अभी तक भी पुलिस ने अपनी रिपोर्ट सबमिट नहीं की है, तो आप मुझे डिफ़ॉल्ट बेल दे दीजिए। तो ऐसे में ये एक अधिकार के तौर पे देखा जाता है कि एक इंडिविजुअल को अरेस्ट कर लिया, बट यह 60 से 90 दिन के टाइम के अंतर्गत भी रिपोर्ट तैयार करने में पुलिस सक्षम नहीं है, तो इंडिविजुअल आप कह सकते हो डिफ़ॉल्ट बेल के आप कह सकते हो अधिकार में आ जाता है, वो डिफ़ॉल्ट बेल की एप्लीकेशन डाल सकता है। और ये प्रोविजन आपको सीआरपीसी के सेक्शन 167 में मिलेगा। इसके अलावा जब एफआईआर लॉन्च हो गई, ठीक है, पुलिस के पास में रिपोर्ट गई और पुलिस जो है वो आपको अरेस्ट करने के लिए बिल्कुल रेडी है, तो ऐसी परिस्थितियों में आप क्या करते हो कि अपने वकील को भेज करके या अपने किसी रिप्रेजेंटेटिव को भेज करके और आप मजिस्ट्रेट के पास भेजोगे उसको और कहोगे कि मजिस्ट्रेट साहब को जाके बताओ कि ऐसे ऐसे करके एक एफआईआर लॉन्च हुई है और उसमें मेरा कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है, और ये साबित कर देता है वकील या फिर कोई भी इंडिविजुअल या आप खुद, तो अब आपको मजिस्ट्रेट वहां पर जमानत के लिए अप्रूवल दे देता है। मतलब अरेस्ट से पहले ही आपको जमानत मिल गई, इसको बोलते हैं एंटिसिपेटरी बेल। इसका मतलब आपने एंटिसिपेट कर लिया। क्रिकेट मैच देखते हो तो आपने नोटिस किया होगा कि जब बॉल स्निक होकर के कहीं गिरती है या फिर स्लिप वाला फील्डर या शॉर्ट, शॉर्ट गली में या कहीं पर कोई फील्डर अगर लगा हुआ हो तो वो पहले ही जंप कर जाता है कि हाँ जी बॉल इधर जाएगी, और उधर से जंप करते हैं हाथ में बॉल आ गई, कैच आउट कर देता है बैट्समैन को। तो कमेंटेटर क्या बोलता है, एंटिसिपेशन बहुत अच्छा किया था, है ना। तो वो एंटिसिपेशन का मतलब क्या हो गया कि आप पूर्वानुमान कर लेते हो। तो यहां पर जेल होने से पहले ही आपने क्या ले ली, बेल ले ली, तो ये एंटिसिपेटरी बेल है। इसका प्रोविजन आपको सीआरपीसी में सेक्शन 438 के आधार पर मिलता है, ये आपको ध्यान रख लेना है। इसके अलावा और बात करें तो यहाँ पर हम जो रेगुलर बेल की बात करते हैं वो मोर और लेस आपकी स्टैट्यूटरी बेल हो जाती है, ठीक है। और उसके अलावा देखा जाए तो आपके सामने और भी प्रोविजंस हैं, जैसे कि ट्रांजिएंट एंटिसिपेटरी बेल। इसका मतलब क्या है कि नो डाउट आप एंटिसिपेटरी बेल की डिमांड कर रहे हो मजिस्ट्रेट के सामने, बट केस किसी एक स्टेट में हुआ है और ज्यूरिसडिक्शन किसी और स्टेट का आ रहा है, तो इस चक्कर में वहां पर मामला जो है वो ट्रांजिशनल हो गया। तो ऐसे में आप ट्रांजिएंट एप्लीकेशन भी डाल सकते हो एंटिसिपेटरी बेल के लिए।
ये हमें जरूरी था जानना कि कौन-कौन सी बेल्स होती हैं, किस तरीके से वो काम करती हैं। और एक बेल होती है आपकी इंटरिम बेल, चौथी तरीके की। ये सीआरपीसी में कहीं पर भी इसके बारे में प्रोविजन नहीं है, ध्यान रखना। पहली चीज तो सीआरपीसी में इंटरिम बेल के बारे में कोई प्रोविजन नहीं है। ये मोर और लेस टेम्परेरी बेसिस पर होती है, जिसमें आप मजिस्ट्रेट से रिक्वेस्ट करके या अपनी तरफ से डिमांड करके ये कह सकते हो कि जब तक देखो कुछ साबित नहीं होता आप मुझे रिलैक्सेशन दे दो, जेल में रखने की बजाय आप मुझे फ्री रहने का मौका दीजिए, बट यस जब भी सुनवाई होगी मैं वापस आ जाऊंगा। तो बेल देने के पीछे ये एक बहुत बड़ा आर्ग्यूमेंट होता है कि भाई आप जब भी आपकी डेट होगी तब आप आ जाओगे। तो इस तरीके से चार बेल्स हो गई आपकी मोटी मोटी। तो होता क्या है, रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि देखो आर्टिकल 21 है that is related to right to life with dignity, उसके तहत एक इंडिविजुअल के अधिकारों की जब बात की जाए तो जब इंडिविजुअल को अगर आपने जेल में रखा हुआ है और उस जेल में या फिर कस्टडी में रखने की आप कोशिश कर रहे हो और रखा जा रहा है और उसके खिलाफ में जो चार्जशीट पुलिस को दायर करनी चाहिए वो 60 से 90 दिन के दरमियान नहीं कर पा रहे हैं, तो ऐसे में उस इंडिविजुअल का अधिकार है कि उसको वो बेल दी जाए। वो बेल कौन सी हो गई? Default bail. तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि डिफॉल्ट बेल जो है वो अक्यूज्ड आरोपी का एक अधिकार है जो कि आर्टिकल 21 के अंडर आता है और उसको स्टेट डिनाई नहीं कर सकता, सरकारी संस्थाएं डिनाई नहीं कर सकती। और डिफॉल्ट बेल मैंने आपको बता दिया कि वाकई में एक ही अधिकार है, बट अधिकार के लिए आपको रिक्वेस्ट डालनी पड़ती है कोर्ट पे, और इस बात पर ठप्पा सुप्रीम कोर्ट ने लगा दिया कि भाई जब इन्वेस्टिगेशन करके पुलिस साबित ही नहीं कर पा रही है तो कहीं ना कहीं डिफॉल्ट बेल जो है वो देनी चाहिए अक्यूज्ड को, राइट। इसके अलावा आप देख सकते हो कि आर्टिकल 32 है ना, वो भी कहीं ना कहीं यहां पर एक तरीके से अपने आप आ जाता है, क्योंकि आर्टिकल 21 का इन्वॉल्वमेंट हो गया तो फंडामेंटल राइट्स के प्रोटेक्शन के लिए आप कहाँ जाओगे, फंडामेंटल राइट्स से रिलेटेड जो रेमेडीज हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में अवेलेबल है, तो ऑटोमेटिकली यहाँ पर कहीं ना कहीं सर्टियोररी और प्रोहिबिशन जैसी जो आप कह सकते हो, अ, अ, कह सकते हैं रिट्स है वो आ जाती है यहाँ पर, जहां पर हायर कोर्ट जो है वो लोअर कोर्ट को अपनी तरफ से डायरेक्शन दे सकता है कि भाई इस पर्टिकुलर केस में ये करो, ये, अ, इस पर्टिकुलर केस को या तो आप इस दूसरे हाई कोर्ट में शिफ्ट करो या हायर कोर्ट में शिफ्ट करो, आपका ज्यूरिसडिक्शन नहीं है। तो कहने का मतलब हो गया कि आर्टिकल 32 के आधार पर आर्टिकल 21 को प्रोटेक्ट करने का प्रोविजन है अगर मामला आ जाता है एक डिफॉल्ट बेल का। और डिफॉल्ट बेल का मतलब मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं कि जब नब-, 60 से 60 से 90 दिन तक अगर इन्वेस्टिगेशन कर लिया, कुछ नहीं मिला पुलिस को, पुलिस फाइनली रिपोर्ट ही नहीं कर पा रही है, तो देखो उस इंडिविजुअल को फिर बाद में फ्री करना, फ्री का मतलब उसको बेल देनी होगी। फिर उसके बाद में सवाल ही आता है कि पुलिस का क्या स्टैंड रहेगा। तो देखो पुलिस जो है ना वो मजिस्ट्रेट के सामने अपनी रिक्वेस्ट भी दायर कर सकती है कि देखो हमें 10 दिन या 15 दिन, एक हफ्ता और दे दो, हम एक हफ्ते के अंदर पूरी फाइनल रिपोर्ट सबमिट कर देंगे। अदरवाइज अगर रिपोर्ट सबमिट ना हो तो आप इनको बेल पे भेज देना जिसको हमने अरेस्ट किया है। तो इस तरीके का पूरा प्रोसेस होता है। अब आप एक चीज नोटिस कर रहे होंगे कि 60 से 90 दिन की बात हम बार-बार कर रहे हैं, ये 60 और 90 दिन की रेंज कैसे डिसाइड होगी? देखो इसके पीछे सिंपल सा है, अगर क्राइम ऐसा है जिसके लिए पनिशमेंट 10 साल या उससे कम है तो 60 दिन के अंदर इन्वेस्टिगेट करके फाइनल करना होगा, और अगर क्राइम 10 साल से ज्यादा है तो मानो 90 दिन का उनको टाइम मिल जाएगा। तो कहने का मतलब as per the gravity of the situation ये चीज डिसाइड की जाएगी। अच्छा, इंडिविजुअल को जब रखा जाता है मजिस्ट्रेट के ऑर्डर के आधार पर और 60 से 90 दिन की रेंज की हम बात कर रहे हैं, तो आप ये बताइए पुलिस कस्टडी में जाएगा या फिर, अ, क-, जुडिशियल कस्टडी में जाएगा? ऑब्वियसली जुडिशियल कस्टडी में, क्योंकि पुलिस कस्टडी में तो मैक्सिमम कितने दिन दिए थे? 15 दिन, याद है सेक्शन 167। ओके, ध्यान रखना इस बात को। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आपका आर्टिकल आ जाता है that is stamping and arbitration. सबसे पहली चीज तो आर्बिट्रेशन आपको पता होनी चाहिए, फिर स्टैंपिंग के बारे में समझेंगे और फिर इस मुद्दे को जानने की कोशिश करेंगे कि क्या है ये पूरा माजरा। देखो, जब भी दो पार्टीज के बीच में कोई भी बिजनेस या कुछ भी स्टार्ट होता है तो वो कहीं ना कहीं एक एग्रीमेंट साइन करते हैं, राइट। उस एग्रीमेंट में कुछ ऐसे प्रोविजंस होते हैं जिनमें वो अपनी हिस्सेदारी की बात भी करते हैं, और कुछ ऐसे प्रोविजन भी होते हैं जिनमें ऐसा होता है कि कल को ना हमारा एग्रीमेंट अगर टूटता है तो हम कैसे उस पूरे हमारी कोलैबोरेशन को डिवाइड करेंगे, किसका कितना हिस्सा होगा, किसकी क्या जिम्मेदारी होगी, कौन कल्प्रिट होगा, कौन नहीं होगा। तो ऐसे में अगर आप देखोगे कि एग्रीमेंट हो गया, पार्टीज काम कर रही हैं और दोनों के बीच में डिस्प्यूट आ गया, तो डिस्प्यूट आने के बाद में दोनों पार्टीज ए, पार्टी ए और पार्टी बी दोनों एक दूसरे पे एलिगेशन लगा रहे हैं कि तू गलत है, तू गलत है, तेरे को ज्यादा हर्जाना भुगतना पड़ेगा, तेरे को ज्यादा हर्जाना भुगतना पड़ेगा। तो ऐसी परिस्थितियों में इन दोनों के बीच में आ गया डिस्प्यूट, तो डिस्प्यूट को रिजॉल्व करने के लिए चाहिए आपको डिस्प्यूट रेजोल्यूशन सिस्टम। ओके, अब सवाल यह है कि डिस्प्यूट रेजोल्यूशन सिस्टम में आपके पास में है कोर्ट्स। अब सवाल यह आ जाता है कि कोर्ट्स में ये दोनों पार्टीज जाने के लिए खुश हैं क्या? क्योंकि कोर्ट में जाने का मतलब सबसे पहली चीज आपको वकील करना पड़ेगा, आप नॉर्मली हर किसी से बात नहीं कर सकते, वकील को हायर करना पड़ेगा, फिर उसके बाद में आपको पैसा लगाना पड़ेगा और फिर आपको टाइम और एफर्ट्स लगाने पड़ेंगे, तब जाकर के कोर्ट के पता नहीं कब जजमेंट आएंगे। तो क्या इतनी लंबी लिटिगेशन को जाने के लिए ए और बी पार्टी दोनों राजी हैं क्या?
जनरली नहीं होती। तो क्या किया जाए? इनके लिए फिर निकलता है आर्बिट्रेशन का मैकेनिज्म, जिसको हम बोल सकते हैं ऑल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेजोल्यूशन। क्या बोलेंगे? Alternative dispute resolution. ये कैसे काम करता है? सीधी बात है, ए और बी दोनों मिलकर के किसी न्यूट्रल पार्टी को, एक्स को चूज करेंगे, जिसको मोर और लेस इनके मुद्दे के बारे में पता है, बट यस इस मुद्दे से उनको कोई लेन देन नहीं है, उनको फायदा होगा कि नुकसान होगा। अल्टीमेटली एक न्यूट्रल पार्टी को चूज करेंगे और वो न्यूट्रल पार्टी दोनों की बात सुनेगा, दोनों के एविडेंसेस सुनेगा और फिर उसके बाद में जजमेंट दे देगा, और वो जजमेंट जो है वो मोर और लेस दोनों के ऊपर बाइंडिंग होगा, चाहे बी को खामियाजा भुगतना पड़े जो कुछ भी एग्रीमेंट था उसकी टर्म्स एंड कंडीशन के आधार पर, या फिर ए को, दोनों को मानना पड़ेगा। ठीक है, अब सवाल यह है कि मानने से मना कर दिया ए या बी ने। अब यहां पर एक्स ने जो पॉइंट बोला वो था आपका आर्बिट्रेशन, मध्यस्थता करवा दी, दोनों के बीच में मुद्दा सॉर्ट आउट करा दिया। इन दोनों के बीच में कॉन्सिलिएशन भी हो सकता है, समझौता भी करवाया जा सकता है, अरे यार मिल बांट के बैठ लो, सॉर्ट आउट कर लो ना, क्यों फालतू में केस लड़ रहे हो। और आर्बिट्रेटर के द्वारा जो बात बोल दी गई वो बात मानी भी जा सकती है, बट अगर ए और बी में से कोई एक बोल दे कि मैं तो नहीं मान रहा भाई आर्बिट्रेटर की जजमेंट को, तो फिर उसके बाद में ऑप्शन बचा रहता है that is court. इसका मतलब मध्यस्थता करने के बावजूद भी कोई सॉल्यूशन ना निकले तो पार्टीज जा सकती हैं कोर्ट में। अब देखो मुद्दा आ जाता है अब अपने आर्टिकल का। I hope arbitration आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे काम करता है। ठीक है, इसमें जुडिशरी का कोई लेन देन नहीं है, यहां पर प्राइवेट कोर्ट बैठता है, यूं मानो। ठीक है, एक न्यूट्रल इंडिविजुअल को बुलाया जाता है जिसको ज्ञान है उनके मैटर का और उसको उस मैटर से कोई लेन देन भी नहीं है, तो न्यूट्रल जजमेंट दे देगा। तो अगर वो बात मान ली तो मुद्दा वहीं रफा दफा हो गया, और अगर नहीं मानी तो चलो आ जाओ अब कोर्ट में आ जाओ। अब कोर्ट में अगर कोई पहुंचता है तो सीधी बात है उस आर्बिट्रेशन का जो भी जजमेंट आया था या उस आर्बिट्रेरी जजमेंट की हम बात करें या एग्रीमेंट की बात करें तो उसका कोई ना कोई डॉक्यूमेंट तो फाइनल किया होगा उस पार्टी एक्स ने, उस न्यूट्रल जज, प्राइवेट जज ने, है ना, जिसको उन दोनों ने मिलकर के डिसाइड किया था। तो एक्स के द्वारा दिया हुआ वो जो डॉक्यूमेंट है वो डॉक्यूमेंट अगर प्रॉपर स्टैम्प्ड डॉक्यूमेंट पे प्रिंट करवाया गया है और उसकी रजिस्ट्रेशन करवाई गई है और उसकी स्टैम्प ड्यूटी भी पे की गई है, तब तो वो हो गया स्टैम्प्ड आर्बिट्रेशन एग्रीमेंट। और अगर इस तरीके से कोई स्टैम्प, स्टैम्प का मतलब वो पांच हजार के वो कागज पे प्रिंट होकर के आता है ना, ठीक है, मैं इमेज लेना भूल गया, दिखाना चाहिए था मुझे आपको। वैसे आप जानते हो कि जो भी एग्रीमेंट्स होते हैं वो किस तरीके से होते हैं, है ना, जब जिनको भी रजिस्टर कराना होता है बीस हज़ार, दस हज़ार, पाँच हज़ार का वो स्टैंप होता है, ऊपर नोट छपा हुआ रहता है, राइट, तो वो स्टैंप हो गया। अब अगर मान लो कि कोई आर्बिट्रेशन बिना किसी स्टैंप वाले डॉक्यूमेंट पे हुआ था, अब उस आर्बिट्रेशन वाले एग्रीमेंट के खिलाफ में कोई भी पार्टी कोर्ट जाना चाहे तो अब सवाल यह आता है कि जब स्टैम्प्ड, स्टैम्प्ड एग्रीमेंट नहीं है तो क्या उसको डॉक्यूमेंट को लीगल डॉक्यूमेंट के तौर पे कोर्ट में यूज किया जा सकता है या नहीं? ये था सवाल, और सुप्रीम कोर्ट की सात जजेस की बेंच ने बोल दिया, देखो बात ऐसी है कि 2023 में तो हमने ये कहा था, अप्रैल 2023 में, आई मीन पहले तो पहले का हमारा जजमेंट ये था कि आर्बिट्रेशन जो है वो प्रॉपर स्टैम्प्ड डॉक्यूमेंट होना चाहिए तो ही उसको आप रेफरेंस के तौर पे यूज कर सकते हो कोर्ट में। बट हम हमारे प्रीवियस जजमेंट को चेंज कर रहे हैं और सातों जजेस की, सातों जजेस ने क्या कहा यूनानिमसली विदाउट एनी ऑपोजिशन कि भाई अगर आर्बिट्रेशन हुआ है और उसका जो फाइनल एग्रीमेंट है उसका कोई स्टैंप नहीं है, उसको कोई भी रजिस्ट्रेशन में रजिस्टर नहीं कराया गया, बट उस डॉक्यूमेंट के ऊपर दोनों पार्टीज ने साइन किए थे जब आर्बिट्रेशन ने का, और मतलब जो आर्बिट्रेटर था उसने प्रॉपर काम कराया, तो बोला ऐसे डॉक्यूमेंट को भी आप लीगली एनफोर्सिएबल मान के चलो। That means court की प्रोसीडिंग में वो डॉक्यूमेंट हेल्पफुल है, ये बात कह दी सुप्रीम कोर्ट ने। अब आप देखोगे कि जो स्टैंप ड्यूटी होती है ना, ये बेसिकली एक तरीके का टैक्स होता है जो कि अलग-अलग स्टेट्स के द्वारा अपने हिसाब से अप्लाई किया जाता है। स्टेट गवर्नमेंट्स की रेवेन्यू की बात करें ना, तो उनकी कमाई का एक बहुत बड़ा जरिया है स्टैम्प ड्यूटी। जब कभी भी आप कोई बड़ी प्रॉपर्टी खरीदते हो, कोई बड़ा एग्रीमेंट करते हो और उसका जब भी रजिस्ट्रेशन कराया जाता है तो आपको स्टैम्प ड्यूटी देनी पड़ती है, जो कि government of that particular state उनके आप कह सकते हो अकाउंट में जाता है पैसा, गवर्नमेंट के अकाउंट में जाता है स्टेट की में। इसका मतलब हर एक स्टेट की अपनी खुद की स्टैंप ड्यूटीज अलग-अलग होती हैं। हाँ, ये है कि कुछ एग्रीमेंट्स हैं, जैसे मान लो सेंट्रल लेवल पे अप्रोच होने वाले, तो सेंट्रल गवर्नमेंट उनके लिए अपनी ड्यूटी फिक्स करके चलती है, और स्टेट लेवल का है जैसे मान लो कोई प्रॉपर्टी के लेन देन का, तो वो स्टेट लेवल की ड्यूटी वहां पर इंपोज होती है। ड्यूटी मतलब टैक्स। ओके, तो इस तरीके से सारा मैकेनिज्म काम करता है। I hope आपको ये चीज समझ में आई होगी। ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट अपना टॉपिक आता है criminal law reform bills. Recently आपको पता है कि पार्लियामेंट में तीन इंपॉर्टेंट बिल्स इंट्रोड्यूस किए जाते हैं। वो तीनों बिल थे हमारे क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में काम आने वाले कॉलोनियल एरा से रिलेटेड लॉज को रिप्लेस करने के लिए। तो तीन कॉलोनियल लॉज जो हैं उनकी बात करें तो वो एक तो है इंडियन पीनल कोड आपका, जो कि 1860 का है। एक आपका आ जाता है इंडियन एविडेंसेस एक्ट जो कि 1872 का है, और फिर उसके बाद में आपका आ जाता है code of criminal procedure CrPC जो कि 1973 का है। तो कुल मिलाकर के देखा जाए तो ये पुराने कानूनों को रिप्लेस करने के लिए बिल्स इंट्रोड्यूस होते हैं पार्लियामेंट में, पार्लियामेंट में पारित हो जाता है, फिर उसके बाद में जाता है वो प्रेसिडेंट के पास में असेंट के लिए, और ultimately president of India Draupadi Murmu ji ने साइन कर दिया, अप्रूवल दे दिया, और ये जो बिल्स थे ये अल्टीमेटली बन गए एक्ट। इसका मतलब क्या हुआ कि अब ये जो तीनों नए बिल्स हैं, नए कौन से थे, नए कौन से हैं, जो कि इन पुराने तीनों को रिप्लेस करेंगे। एक तो है भारतीय न्याय संहिता जिसको बीएनएस बोलेंगे, जो कि इंडियन पीनल कोड को रिप्लेस करने वाली है। एक आप देखोगे भारतीय आप, आ, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता, ठीक है, वो आपके ये सीआरपीसी को रिप्लेस करेगा। और एक हो गया भारतीय साक्ष्य एक्ट, साक्ष्य का मतलब एविडेंस, ठीक है, ये इंडियन एविडेंसेस एक्ट को रिप्लेस करने वाला है। तो कुल मिलाकर के देखा जाए तो पुराने तीनों लॉज के लिए नए लॉज तैयार किए गए हैं। तो हमारे लिए ये जानना बहुत ज़रूरी होता है कि नए तीन लॉज में क्या इंपॉर्टेंट प्रोविजंस हैं जो कि हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हमें ध्यान रखने की ज़रूरत है। जैसे कि कौन सी नई चीज़ें इंट्रोड्यूस हुई है, क्या कोई चेंज किया गया है, या कोई कंट्रोवर्शियल इशू है जिसको यहाँ पर अपडेट किया गया है, तो वो हम जानने की कोशिश करेंगे इन तीनों लॉज में। सबसे पहले हम बात करते हैं भारतीय न्याय संहिता। इसको नॉर्मली देखा जाए ना तो इंडियन पीनल कोड को भी भारतीय न्याय संहिता ही बोला जाता था। तो अभी जो भारतीय न्याय संहिता पास हुई है ना, इसको आप बी एन एस टू भी बोल सकते हो। B N S two, B N S one तो क्या हो गया जो इंडियन पीनल कोड है, ठीक है, बी एन एस टू का मतलब अभी जो आया है। तो यहाँ पर क्या क्या चीज़ें चेंज की गई हैं, कौन कौन सी चीज़ों को रिटेन किया गया है, वो हम जानते हैं। देखो, सबसे पहली चीज़ तो किसी भी इंडिविजुअल के खिलाफ में अगर कोई ऑफेंस होता है, कोई भी क्राइम अगर किया जाता है, जैसे कि मान लो मर्डर है, ठीक है, या फिर सुसाइड के लिए एक तरीके से उकसाने की बात हो गई, या किसी के ऊपर आप असॉल्ट अटैक करते हो, तो इन चीज़ों को मोर और लेस आईपीसी का जो प्रोविज़न था ना इंडियन पीनल कोड का, वही प्रोविज़न कंटिन्यू किया गया है। दैट मीन्स इसमें कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं किए गए हैं। बस एक नया जो एडिशन किया गया है वो ये कि अगर आप ऑर्गेनाइज्ड क्राइम के अंदर इन्वॉल्व हो, जैसे कि आपने प्लानिंग की, सोच समझ करके पत्थरबाजी के लिए तैयारियां करी, ठीक है, तो वो ऑर्गेनाइज्ड क्राइम है। सोच समझ करके किसी के एक तरीके से ट्रैप बनाने की कोशिश की जिसके खिलाफ में, या किसी इंस्टीट्यूशन को आप ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हो, तो वो ऑर्गेनाइज्ड क्राइम हो गया जिसके तहत आपने एक पूरा प्रॉपर प्लान किया है, फिर उसको एग्जीक्यूट किया है। इसके अलावा टेररिज्म की जो एक्टिविटीज़ हैं उनको भी यहाँ पर अभी कह सकते हैं कि ऑफेंस के तौर पे कंसिडर किया गया है। तो कुल मिलाकर के अगर देखा जाए ना तो मोर और लेस यहाँ पर जो आईपीसी के प्रोविजंस थे ऑफेंस अगेंस्ट द बॉडी में, वो ही मोर और लेस कंटिन्यू किए हैं, बट एडिशन और कर दिया गया है। फिर बाद में आता है जो सेक्सुअल ऑफेंस होता है वुमेन्स के अगेंस्ट में, उससे रिलेटेड अपडेट। उसमें देखो ऐसा था कि अगर किसी इंडिविजुअल के साथ में गैंग रेप हो जाता है तो वहां पर विक्टिम की जो एज थी उस एज को वहां पर माइनर और मेजर डिक्लेयर करने के लिए जो क्लासिफिकेशन था वो था 16 साल का, कि हाँ भाई 16 साल से कम जो है वो तो माइनर बोले जाएंगे और 16 साल से ज़्यादा वाले हो गए वो मेजर बोल दिए जाएंगे, मतलब बालिग और नाबालिग वाला केस है।
अब क्या कर दिया, 16 की जगह उसको बढ़ा करके 18 साल, 18 साल या उससे ज़्यादा है तब तो देखो उसको मेजर मतलब बालिग बोल दिया जाएगा, और 18 से कम है तो फिर वो नाबालिग बोल दिया जाएगा। अब आपको पता है नाबालिग के साथ में अगर कोई गैंगरेप होता है तो फिर बाद में बहुत बुरा या बहुत ही ज़्यादा हीनियस, और मतलब नो डाउट गैंगरेप अपने आप में हीनियस क्राइम है, बट नाबालिग के साथ में अगर हो गया 18 से कम उम्र के साथ वालों के साथ, तो उनको और भी ज़्यादा कड़ाई से उनको ट्रीट किया जाएगा। इसके अलावा किसी भी वुमेन के साथ में, किसी भी वुमेन के साथ में धोखाधड़ी करते हुए अगर उसके साथ में आपने मतलब किसी भी इंडिविजुअल ने सेक्सुअल इंटरकोर्स कर लिया, मतलब शादी का झांसा दे दिया या कुछ और तरीके से बातों में बहला फुसला करके अगर एक तरीके से सेक्सुअल एक्सप्लॉइटेशन किसी वुमेन का हुआ तो वो भी क्रिमिनलाइज कर दिया गया है। तो इस तरीके से सेक्सुअल ऑफेंसेस को भी यहाँ पर एक प्रॉपर डिफाइन करने की कोशिश की गई है as per the today's circumstances. फिर इसके बाद में सेडिशन का जो केस था, मतलब आपको ध्यान होगा कि कई बार ऐसे केस आते हैं कि राजद्रोह का नाम दे करके और उनके खिलाफ में अंग्रेजों ने भी बहुत सारे केसेस किए थे, जैसे बाल गंगाधर तिलक हो गए, महात्मा गांधी हो गए, इनके खिलाफ में वो चीज़ जो थी वो मोर और लेस कॉलोनियल पीरियड से अभी तक भी कंटिन्यू चलती चली जा रही है। बहुत सारे न्यूज़ चैनल्स हैं उनके खिलाफ में भी सेडिशन के चार्ज लगा करके, किसी इंडिविजुअल के खिलाफ में सेडिशन का चार्ज लगा करके और उनके खिलाफ में कार्रवाई होती रही। तो इस चीज़ को अब हटा दिया गया है। बट यस, जो राजद्रोह के टूल्स थे ना वो यहाँ पर अभी मेंशन किए गए हैं। जैसे कि अगर किसी इंडिविजुअल ने या किसी भी ग्रुप ने मिलकर के लोगों के मन में अलग सेपरेट होने की भावना जगाने की कोशिश की, आम लो, आप लोगों को भड़का रहे हो कि हाँ वो हथियारबंद क्रांति कर दे, जैसे कि जम्मू कश्मीर में देखा जाता था पहले कि यूथ को किस तरीके से एक ऑर्गेनाइज्ड मैनर में तैयार किया जाता था पत्थर फेंकने के लिए, ठीक है। इसके अलावा देखा जाए कि एक एक पर्टिकुलर एरिया के लोगों को आप इतना भड़का दो कि वो देश से ही अलग होने की बात कर लें, देश के टुकड़े करने तक की बात कर दें, तो इन चीज़ों को अभी क्राइम क्रिमिनल प्रोसीडिंग के अंडर कंसिडर किया गया। राजद्रोह सेडिशन का पॉइंट है वो तो हटा दिया, बट जो एक तरीके से आप लोगों के मन में सिस्टम को लेकर के एक गलत भावना पैदा करने की टेंडेंसी के साथ में अगर उनको भड़काते हो तो उस चीज़ को क्रिमिनलाइज कर दिया गया है। साथ में अगर आप सेपरेटिस्ट, जैसे कि आपने देखा होगा कि हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के लिए जो लोग थे वो एक तरीके की इस तरीके की टेंडेंसी रखते थे कि भाई आ, कश्मीर जो है वो तो अलग हो सकता है कभी भी, तो इसके चलते कश्मीर को कभी सेटल करना ही नहीं पॉसिबल हो पाया। तो वो चीज़ें जब कोई क्रिएट करता है समाज में तो उनको रोकना भी ज़रूरी हो जाता है। तो उसके लिए क्या किया गया कि अगर कोई भी सेपरेटिस्ट अलगाववादी सोच की कोई भी एक्टिविटी करता हुआ दिखेगा तो उसको भी आप वहां पर पीनलाइज करोगे। इसके अलावा इंडिया की सॉवरेनिटी और इंटीग्रिटी के लिए चैलेंज करने वाला कोई भी काम हो जिसके चलते इंडिया के आइडिया को ही खतरा है तो भी देखो एक्शन लिया जाएगा। इसके अलावा कुछ ऐसे आपने शब्दों का उपयोग किया, कुछ ऐसे साइंस आपने यूज किए जिसके चलते दंगे या कुछ भी तरीके की प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है, तो वो चीज़ कहीं ना कहीं पेनलाइज कर दी गई है। मोर और लेस अगर देखा जाए ना तो आज के ज़माने में आपको ध्यान है कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का, इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन का यूज़ करके लोगों को, जवानों को भड़काने की बहुत कोशिशें की जाती हैं, तो उन चीज़ों को भी टैकल करने के लिए यहाँ पर प्रोविज़न किए गए हैं। इसके अलावा आगे देखें तो मॉब लिंचिंग, आपको ध्यान है ना, कई ऐसे केसेस आए थे जहां पर आप देखते हो कि एकदम से भीड़ जो है वो कुछ लोगों पर टूट पड़ती है और वो भीड़ के अंदर फिर लोग, वो एक इंडिविजुअल के ऊपर जब पचास आदमी एक साथ टूट के पड़ेंगे तो वहां पर आपको पता ही है कि उस इंसान को बचान बचना कितना मुश्किल हो जाता है। तो होता क्या है कि भीड़ जब एकदम से अटैक कर देना तो उसके लिए हमारे पास में ऐसे एडिक्वेट कोई प्रोविज़न थे नहीं कि कैसे भीड़ को पनिश किया जाए, बट अब सीधा इसको मर्डर के कैटेगरी में डाल दिया गया है। सीधी बात है, अगर किसी इंडिविजुअल की रेस, कास्ट, सेक्स, लैंग्वेज और उसकी पर्सनल बिलीफ के ऊपर सवालिया निशान उठाते हुए अगर भीड़ इकट्ठा होकर के और फिर अटैक कर देगी और उसके चलते अगर इंडिविजुअल की डेथ हो गई तो उसको मॉब लिंचिंग बोला जाएगा और उसके चलते पनिशमेंट होगी या तो आपकी ताउम्र कैद या फिर डेथ पेनल्टी भी दी जा सकती है। तो ये अपने आप में एक इंपॉर्टेंट अपडेट जो है वो किया गया है भारतीय न्याय संहिता में। इसके अलावा छोटे मोटे जो ऑर्गेनाइज्ड क्राइम्स होते हैं, जैसे कि चोरी करने के लिए कोई प्रोग्राम कर रहे हो, कोई किसी की बाइक चुरा के लेके जा रहे हो, किसी के कार में लैपटॉप पड़ा है, लैपटॉप चोरी करके लेकर जा रहा है, कोई किसी के पॉकेट से मोबाइल चोरी करके लेके जा रहा है, तो ये छोटी बड़ी जितनी बड़ी भी एटीएम मशीन से कैश निकाल के चोरी किया जा रहा है, इनको भी अब प्रॉपर डेफिनेशन दी गई है इस भारतीय न्याय संहिता के तहत, जिसके चलते अगर इंडिविजुअल इन कैटेगरीज में कहीं पर भी किसी भी ऑफेंस में संलिप्त पाया गया तो उसको प्रॉपर पनिशमेंट दिया जाएगा। ठीक है, इसके अलावा कुछ चेंजेस की बात करें तो पेनल्टी से रिलेटेड कुछ चेंजेस किए गए हैं, वो देखो इतना माइन्यूटली हमारे लिए जाना जरूरी नहीं है। कारण क्या है कि हम ये देखें कि पाँच साल की जगह दस साल की सज़ा कर दी, सात की जगह तीन कर दी, तो वो चीज़ें इतने माइन्यूटली जाना थोड़ा सा पॉसिबल भी नहीं है और जाएंगे तो याद भी नहीं रहेगा। तो मेन मेन जो चीज़ें थी भारतीय न्याय संहिता की जिसने इंडियन पीनल कोड को रिप्लेस करना है वो हमने देखा। इसके आगे हमारा दूसरा जो आ जाता है भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता एक्ट 2023 के इंपॉर्टेंट प्रोविजंस की हम बात करें तो इसमें सबसे पहला प्रोविजन है that is related to detention of under trials. वो इंडिविजुअल्स जिनके खिलाफ में अभी कानूनी कार्रवाई चल रही है, सुनवाई जो है वो फाइनल नहीं हो पाई है, कहते हैं ना कंक्लूजन निकल जाए, कन्विक्शन हो जाए या फिर फ्री कर दिया जाए, वो अभी हो नहीं रहा है बट प्रोसेस अभी कंटिन्यू है, तो उन इंडिविजुअल्स को कैसे ट्रीट किया जाए। देखो आपको पता है कि हमने कस्टडीज़ के बारे में ऑलरेडी बात कर ली है, तो जिन इंडिविजुअल्स को पुलिस कस्टडी या फिर आप कह सकते हो जुडिशियल कस्टडी में रखा हुआ और उनके खिलाफ में अभी कार्रवाई चल ही रही है और उनकी सजा जितनी मिली थी उस सजा का अगर उन्होंने 50 परसेंट या उससे ज़्यादा ऑलरेडी काट लिया, मतलब ये कि जिस क्राइम के लिए उनको कस्टडी में रखा गया है ना, उसके लिए आप देखोगे कि उन्होंने अपनी टोटल जितनी सज़ा मिल सकती है उसका 50 परसेंट तो केवल ट्रायल्स के टाइम पे ही छोड़ निकाल दिया। तो ऐसे में क्या होता था कि पहले कि 50 परसेंट अगर एक तरीके से सज़ा कट कट चुकी है तो उस इंडिविजुअल को रिलीज़ कर दिया जाता था पर्सनल बॉन्ड के बेसिस पे एग्रीमेंट करवा, हाँ जी कि मैंने अपनी 50 परसेंट सज़ा जो है अच्छे तरीके से बिताई है तो मैं यहाँ पर फ्री होने के लिए यहाँ पर रिक्वेस्ट डाल रहा हूँ। तो अब आप देखोगे कि अगर किसी ऑफेंस के लिए डेथ पनिशमेंट है ना, तब तो देखो इस तरीके के प्रोविज़न अब एप्लीकेबल नहीं होंगे। नहीं तो सीआरपीसी क्या कहता था कि 50 परसेंट सजा अगर काट दी तो चलो ठीक है आप फ्री हो सकते हो। बट अब क्या कर दिया कि डेथ पनिशमेंट अगर किसी को मिली हुई है ना, इसका मतलब बहुत ज़्यादा हीनियस क्राइम रहा होगा, तो बोला उनको इस तरीके की फैसिलिटी नहीं मिलेगी, राइट। दूसरा इंपॉर्टेंट प्रोविजन है वो रिलेटेड है मेडिकल एग्जामिनेशन से रिलेटेड। देखो सीआरपीसी में मेडिकल एग्जामिनेशन अलाउड है, जैसे कि कोई आप रेप का केस आता है तो वहाँ पर मेडिकल एग्जामिनेशन की ज़रूरत पड़ती है। तो सीआरपीसी में ये प्रोविज़न था कि कम से कम सब इंस्पेक्टर लेवल का इंडिविजुअल, एसआई लेवल का इंडिविजुअल या उससे हायर पोस्ट पे कोई इंडिविजुअल हो तो वो अगर रिक्वेस्ट करे मेडिकल एग्जामिनेशन की तो मेडिकल एग्जामिनेशन होगी, अदरवाइज नहीं होगी। बट अब भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता में क्या डाल दिया गया है कि कोई भी पुलिस ऑफिसर जो एसआई रैंक का हो या उससे कम रैंक का हो, वो भी अगर रिक्वेस्ट कर दे कि हाँ जी मेडिकल एग्जामिनेशन होनी चाहिए, तो फिर देखो मेडिकल एग्जामिनेशन कंडक्ट कराई जाएगी। फिर फॉरेंसिक इन्वेस्टिगेशन की बात करें, आपको पता है कि बाल से, ठीक है, हेयर सैंपल हो गया, किसी का कोई ब्लड सैंपल मिल रहा है, तो उनसे क्या पता पड़ता है कि भाई कोई इंडिविजुअल जो क्राइम स्पॉट पे प्रेजेंट था उसका आइडेंटिफिकेशन करना बड़ा आसान होता है डीएनए टेस्टिंग के आधार पर। तो यहाँ पर प्रोविज़न ये कर दिया कि अगर किसी भी केस में जो क्राइम आ रहा है उसमें सजा का प्रावधान अगर सात साल या उससे ज़्यादा है ना, तो फॉरेंसिक इन्वेस्टिगेशन मैंडेटरी है। ध्यान समझें, सात साल या उससे ज़्यादा है तो आप कम मान के चलो कि उसको मैंडेटरी हो गई वहाँ पर फॉरेंसिक इन्वेस्टिगेशन। हाँ, सात से कम सजा है वो ऑप्शनल रहेगा, वो डिपेंड करेगा सिचुएशन पे, क्या कहती है जुडिशरी, किस तरीके से आगे बातचीत होती है, वो अलग बात हो जाती है। बट सात साल या उससे ज़्यादा की सजा है तो इसका मतलब फॉरेंसिक इन्वेस्टिगेशन ज़रूर होगी। इसके अलावा सिग्नेचर और फिंगर इंप्रेशंस को भी वहाँ पर इंक्लूड अब कर दिया गया है कि देखो सीआरपीसी में तो क्या प्रोविज़न था, मजिस्ट्रेट को ये पावर थी कि किसी भी पर्सन को वो ऑर्डर दे सकते हैं, है ना, कि आप जाइए और मतलब जिस पे भी आपको सैंपल कलेक्ट करने हैं उनके सैंपल्स आप कलेक्ट कर सकते हो, जिससे कि इन्वेस्टिगेशन में आसानी हो किसी भी क्राइम क्राइम के इशू को।
बट बीएनएसएस में इस प्रोविजन को एक्सपेंड कर दिया है, ठीक है। वो क्या था, वो क्या कर दिया कि अब आप वॉइस सैंपल भी ले सकते हो, आवाज़ का सैंपल भी ले सकते हो और फिंगर इंप्रेशन भी लिए जा सकते हैं। इसका मतलब इन्वेस्टिगेशन को और ज़्यादा स्मूथ बनाने के लिए ये सैंपल कलेक्शन का प्रोविजन थोड़ा सा ब्रॉडन किया गया है। अगर हम भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता जो कि सीआरपीसी को रिप्लेस करने वाली है उसके प्रोविजंस की बात करें। फिर हम बात करें टाइमलाइन की, तो यहाँ पर प्रोविजन कर दिया गया है कि जैसे मान लो कोई मेडिकल एग्जामिनेशन होनी है, राइट, तो मेडिकल एग्जामिनेशन से रिलेटेड रिपोर्ट आपको सात दिन के अंदर अंदर सबमिट करनी पड़ेगी। केस जो है उसकी सुनवाई तीस दिन के अंदर अंदर करने की कोशिश हो, बट यस अगर कोई एक्सेप्शनल सर्कमस्टांस आ जाए तो पैंतालीस दिन तक भी उसको सॉर्ट आउट कर दिया जाए। तो कुल मिलाकर के टाइमलाइन का प्रोविजन भी यहाँ पे डाल दिया। इससे क्या होगा कि वो जो एक लाइन आती है ना, justice delayed is justice denied, वो कहीं ना कहीं फिर बाद में टैकल होना पॉसिबल हो पाएगी। इसके अलावा प्रिवेंटिव डिटेंशन से रिलेटेड प्रोविजन आपको पता है किसी इंडिविजुअल को आप अरेस्ट कर लेते हो, क्यों करती है पुलिस कि भाई खतरा है कि अगर वो पब्लिक डोमेन में रहेगा तो कुछ ना कुछ प्रॉब्लम कर सकता है। तो ऐसे में फ्यूचर एस्पेक्ट को ध्यान रखते हुए आपने उस इंडिविजुअल को पहले ही अरेस्ट करके अपने पास में रख लिया या फिर उसको एक ऐसे एरिया में एनक्लोजर में रख लिया कि हाँ भाई वो पब्लिक डोमेन में ना जाए, नहीं तो प्रॉब्लम हो सकती थी। तो आप देखोगे कि इस तरीके की सिचुएशन को टैकल करने से संबंधित जो प्रोविजन है वो कुछ ऐसा है कि अरेस्ट करने के 24 घंटे के अंदर अंदर आपको मजिस्ट्रेट के सामने पेश होना होता है, राइट। तो 24 घंटे बिल्कुल बाइंडिंग कर दिए गए हैं, ठीक है। और 24 घंटे के बाद में आप देखोगे, 24 घंटे के बाद में मतलब 24 घंटे के अंदर अंदर आप लेकर के आ गए किसके पास में, मजिस्ट्रेट के पास में। और मजिस्ट्रेट जो है वो ये कोशिश करें कि वहां पर अगर बेल का कोई प्रोविजन ऑप्शन है तो वो दे दिया जाए। इसका मतलब ये है कि अगर केस है ना, छोटा मोटा केस है, पिटी केस है ना, जिसके अंदर ये है कि बहुत ज़्यादा सजा के प्रावधान नहीं है, बट वही चीज़ है कि उस इंडिविजुअल को वहाँ पर जेल में डालने की बजाय अगर बेल पे दे दिया जाए और फिर उसके बाद में इन्वेस्टिगेट हो इन्वेस्टिगेशन होकर के उस इंडिविजुअल के खिलाफ में ट्रायल्स चलें तो बोले ये सही रहेगा, इससे जेल भी ओवर क्राउडेड नहीं होगी। तो इस तरीके का प्रोविजन जो है वो किया गया है। इसके अलावा देखा जाए तो हथकड़ी बांधने से संबंधित सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि देखो हथकड़ी बांधना ठीक बात नहीं है जब तक कि ट्रायल कंप्लीट होकर के कन्विक्शन ना हो जाए, राइट। तो अब क्या प्रोविजन कर दिया बीएनएसएस में कि देखो इकोनॉमिक ऑफेंसेज है ना, उनमें तो हथकड़ी मत डालो, पर अगर कोई हीनियस क्राइम आ जाए जिसमें सजाई बहुत भारी है, सात साल उससे ज़्यादा, तो वो हथकड़ी डाली जा सकती है। इसको लेकर के देखो बहुत सारी कंट्रोवर्सीज भी आ रही हैं। इसके अलावा मर्सी पिटिशन जो स्टेट में होम डिपार्टमेंट है या फिर आप बात कर सकते हो सेंट्रल गवर्नमेंट में होम मिनिस्ट्री है, उनसे क्या है कि कोई भी क्रिमिनल या कोई भी इंडिविजुअल अपनी एक तरीके सज़ा कम करवाने के लिए एक माफ़ी या माफ़ीनामा लिखवा सकता है। तो देखो इसका प्रोविज़न ख़त्म कर दिया गया है, मर्सी पिटिशन अब नहीं लगेगी। ये एक अपने आप में इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है।
फिर आ जाओ कम्युनिटी सर्विस के प्रोविजन के बारे में। देखो अगर कोई छोटा मोटा क्राइम किया जिसकी सज़ा एक साल छः महीने या दस साल सॉरी दो साल तक हो रही है, तो ऐसे केसेस के अंदर उस इंडिविजुअल को कम्युनिटी सर्विस देने के लिए कहा जाएगा। पर एक चीज़ ध्यान रखें, अगर एक इंडिविजुअल रिपीटेड ऑफेंडर है, बार बार ऑफेंस करता है, तब तो देखो कम्युनिटी सर्विसेज का प्रोविजन है नहीं, अदरवाइज वो कम्युनिटी के लिए सर्विस करेगा, मतलब एक तरीके से ऐसे काम करेगा जो समाज कल्याण के लिए होंगे, पर उसका पेमेंट उसको नहीं मिलेगा। कहने का मतलब अपनी तरफ से एक काम करवाया जाएगा कि उसका रिफॉर्मेशन हो सके जो क्रिमिनल है उसका, ठीक है, जिससे कि वो दोबारा क्राइम ना करे और समाज में सौहार्द की जो भावना है वो आ सके। टाइम लाइन वाली बात हम ऑलरेडी कर ही चुके हैं। तो ये प्रोविजन थे आपके बी एन एस एस से रिलेटेड। चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट आपका आर्टिकल है that is भारतीय साक्ष्य एक्ट। साक्ष्य का मतलब हो गया एविडेंस एक्ट, जो कि Indian evidences act of 1872 को रिप्लेस कर रहा है। अब आप देखोगे कि यहाँ पर क्या क्या प्रोविजंस डाले हैं वो देखते हैं। पहली चीज तो हमें ये देखना है कि साक्ष्य एविडेंस है ना, उनको हम दो कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं, एक तो प्राइमरी और एक होते हैं सेकेंडरी। प्राइमरी का मतलब जो सबसे प्राइम है कि हाँ ये तो सबसे पहले साक्ष्य होने ही चाहिए, एविडेंसेस तो आने ही चाहिए। सेकेंडरी होते हैं जो प्राइमरी को सपोर्ट करते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या क्या चेंजेस हैं और क्या क्या चीज़ें कैरी ऑन की गई है वो समझते हैं। देखो admissibility of electronic records. Electronic records को पहले मोर और लेस सेकेंडरी एविडेंस के तौर पे माना गया था। अगर हम इंडियन एविडेंसेस एक्ट की बात करें, इसका मतलब ये हो गया कि मान लो किसी के पास में सीसीटीवी फुटेज है, किसी के पास में कोई रिकॉर्डिंग है, कोई वीडियो रिकॉर्डिंग है, कुछ भी है, तो वो चीज़ें कहीं ना कहीं पहले सेकेंडरी लेवल पे था कि नहीं यार ये तो बाद में है सपोर्टिंग में, हाँ सर हमारे पास ये भी एविडेंस है, तो वो सेकेंडरी लेवल पे था सपोर्ट के तौर पे। बट अब क्या कर दिया है कि इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड का जो कुछ भी अगर कोई एविडेंस के तौर पे आपके पास में अवेलेबल है, ठीक है, तो उसको प्राइमरी एविडेंस के तौर पे देखा जाएगा। इसका मतलब सीसीटीवी या फिर कुछ भी रिकॉर्डिंग हो रखी है तो वो कहीं ना कहीं डायरेक्टली आप एविडेंस के तौर पे दे सकते हो कि देखो ये भी है। शुरू में जब केस शुरू हो तभी आप दे सकते हो कि ये एविडेंसेज है, राइट। फिर आती है पुलिस कन्फेशन। इसका प्रोविजन देखो सीधी बात है, इसमें ये था कि पुलिस के सामने जो भी बात अगर किसी ने कही है, पुलिस ने कुछ कहलवा दिया, तो वो चीज़ें कहीं ना कहीं पहले मानी जाती थी। बट अब क्या कर दिया है भारतीय साक्ष्य एक्ट के आधार पर कि देखो पुलिस के सामने हो सकता है कि डर के मारे किसी ने कुछ यस यस या नो कह दिया हो, तो वो चीज़ एक्सेप्टेबल नहीं होगी। पर हाँ एक चीज़ ठीक है कि पुलिस के सामने जब इन्वेस्टिगेशन हो रही है, पुलिस अपने हिसाब से स्टेटमेंट ले रही है, है ना, इंडिविजुअल्स के, तो हो सकता है कि उस स्टेटमेंट के आधार पर अगर इन्वेस्टिगेशन को आगे किया जाए और इन्वेस्टिगेशन में कुछ इन्फॉर्मेशन मिलती है जो कि केस को सॉल्व करने में हेल्प कर रही है, तो वो इन्फॉर्मेशन काम आ जाएगी। बट वो स्टेटमेंट तो कहीं ना कहीं केवल हेल्पिंग हैंड के तौर पे ही काम आएंगे, पर वो एविडेंस के तौर पे नहीं होंगे। इसका मतलब पुलिस के द्वारा कुछ भी उगलवाया जा रहा है ना अगर क्रिमिनल से या किसी भी एक्स वाई जेड से, तो वो एविडेंस के तौर पर काम नहीं किया जाएगा, उसका केवल आप अपने केस को सॉल्व करने में पुलिस हेल्प ले सकती है, ठीक है।
फिर बात आती है डॉक्यूमेंट्री एविडेंस की। देखो इंडियन एविडेंसेस एक्ट है ना, उसमें राइटिंग, मैपिंग और कोई इमेजेस हैं उनको एविडेंस के तौर पे देखती थी, बट अब इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड्स को भी डाल दिया, जो कि हमने डाल दी ऑलरेडी बात कर ली है, ठीक है। ओरल एविडेंसेस हैं उनकी बात करें तो ये जो हमारा एविडेंस एक्ट था उसमें ओरल एविडेंस में स्टेटमेंट हो सकते थे वो कि जो कि जो मोर और लेस कोर्ट के सामने हुआ करते थे। बट अब क्या है कि एक इंडिविजुअल को अगर मान लो कि आउट ऑफ इंडिया चला गया और उस वो एविडेंस के तौर पे अपनी बात कुछ बोलना चाहता है तो वो इलेक्ट्रॉनिक कैमरा के थ्रू भी अपनी बात कह सकता है, ठीक है। जैसे आपने केसेस सुने होंगे कुछ, जैसे मैं आपको बताता हूँ, ये जो जॉनी डेप और एम्बर हर्ड का जो केस था उसमें एक एविडेंस या फिर मतलब जो स्टेटमेंट लिए गए थे उन स्टेटमेंट्स में एक इंडिविजुअल अपनी कार में से सीधा लाइव आकर के फिर कोर्ट में अपनी बात बोल रहा था, ठीक है। तो इस तरीके का भी रास्ता निकाला जा रहा है। कहने का मतलब मॉडर्न डेज की जो या फिर हम कटिंग एज टेक्नोलॉजी की बात करें, इनको भी इंक्लूड करने की बात हो रही है, राइट। इसके अलावा सेकेंडरी एविडेंसेस में अभी ओरल और रिटन एडमिशन ये तो है, मतलब ये भी इंक्लूड कर दिया, और इन्वेस्टिगेशन के टाइम पे जो कुछ भी पेपर या जो कुछ भी सैंपल कुछ भी अगर डिटेक्ट होता है उसका अगर एग्जामिनेशन करवाया जाता है एक्सपर्ट्स के द्वारा, और एक्सपर्ट्स के द्वारा कोई अगर ओपिनियन दिया गया है कि देखो हमारे हिसाब से तो ये ये चीज़ें निकल के आ रही है, तो वो एक्सपर्ट का ओपिनियन है ना, वो भी कहीं ना कहीं एक सेकेंडरी एविडेंस के तौर पे कंसिडर किया जाएगा। तो इस तरीके के चेंजेस जो हैं वो अभी देखे गए हैं भारतीय साक्ष्य एक्ट जो कि इंडियन एविडेंसेस एक्ट को रिप्लेस करने वाला है उसमें। और इसके अलावा इसमें प्रोविजंस हैं, ये बात हम ऑलरेडी कर चुके हैं कि इलेक्ट्रॉनिक एविडेंसेस जो हैं उनको आपने प्राइमरी में इंक्लूड कर दिया और सेकेंडरी का आपने एक्सपेंशन कर दिया, ठीक है। तो इस तरीके से ये प्रोविजन आ गया। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट अपना आर्टिकल आ गया लीगल सर्विसेज कमेटी। होता क्या है कि recently justice B R Gavai जो हैं उनको सुप्रीम कोर्ट की जो लीगल सर्विस कमेटी है ना उसके चेयरमैन के तौर पे नॉमिनेट किया जाता है। इसलिए ये जो supreme court legal service committee है ये न्यूज़ में आ गई। अब हमें यहाँ पर समझना है कि ये कमेटी क्या होती है, कौन इसको कॉन्स्टिट्यूट करता है, इससे संबंधित क्या कानून है, क्या इसका बैकग्राउंड है। देखो हमारे देश की अगर बात करें ना तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 39 ए, ठीक है, directive principle of state policy, वो साफ साफ ये एक तरीके से गाइड करता है स्टेट को कि भाई आप अपने देश में किसी भी इंडिविजुअल को जस्टिस इंश्योर करने के लिए अगर उसको सहायता दे देने की व्यवस्था करो तो चाहे फिर वो वकील के तौर पे दो या फिर उसको जस्टिस एक्सेस करने के लिए जो जजेस हैं उनकी तरफ से अपनी तरफ से कोई इनिशिएटिव देने की हम बात करें, तो कुल मिलाकर के किसी के पास में जस्टिस डिनाई नहीं होनी चाहिए, किसी को भी जस्टिस एक्सेस करने में प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए just because of monetary status, कि पैसे की कमी थी इस वजह से वो जस्टिस इंश्योर नहीं करा पा रहे हैं खुद के लिए। तो सरकार की या फिर कहें कि ये कहीं ना कहीं स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है कि वो सरकारी तंत्र की तरफ से एक सपोर्टिंग हेड हैंड अवेलेबल कराए उन लोगों के लिए जिनके पास में जस्टिस इंश्योर करना, एक्सेस करना प्रॉब्लम में आ जाता है। चाहे फिर वो रूरल, रिमोट रूरल एरिया में रहने वाले लोग हों जिनके पास पैसा नहीं है, आदिवासी लोग हो सकते हैं, महिलाएं हो सकती हैं, जो भी डिप्राइव्ड सेक्शन से बिलोंग करता है हमारी सोसाइटी में, तो उनके लिए आर्टिकल 39 ए स्टेट को गाइड करता है कि भाई देखो जस्टिस तो इक्वल, इक्वल एक्सेस तो होना ही चाहिए जस्टिस का। और इसी चीज़ को ध्यान रखते हुए जब से हमारा कॉन्स्टिट्यूशन एनफोर्समेंट में आया ना 1950 से, तब से लेकर लगातार इस तरीके की बातें उठती रही है। आप देखोगे कि 1980 में आते आते तो एक कमेटी तक कॉन्स्टिट्यूट कर दी गई थी नेशनल लेवल पे। उस टाइम पर पहली जो कमेटी कॉन्स्टिट्यूट हुई थी ना इस तरीके की लीगल एड देने के लिए, सहायता देने के लिए कानूनी तौर पर, उसमें आप देखोगे सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस पी एन भगवती जो थे उनके द्वारा उस कमेटी को लीड किया गया था जब 1980 में पहली बार इस तरीके की कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की गई थी। फिर जब इस बात को समझा गया कि वाकई में इस तरीके की कमेटीज जो हैं वो तो बहुत कमजोर तबके के लोगों के लिए बहुत सहायता वाली है, तो इस चीज को ध्यान रखते हुए 1987 ने, सेवन में फिर पार्लियामेंट के द्वारा एक एक्ट पारित किया गया जिसको बोला गया legal service authority act of 1987, ठीक है, एल एस ए ए, ठीक है, legal service authority act of 1987 ये पारित किया। और इसी एक्ट के आधार पर आप देखोगे कि इसी एक्ट का सेक्शन थ्री ए है, उस थ्री ए के अंडर में ये कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की जाती है सुप्रीम कोर्ट के अंडर में। ध्यान रखें इस बात का, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा किया गया। इसके अलावा नेशनल और सुप्रीम कोर्ट की ये कमेटी मोर और लेस मॉनिटरिंग क्या कर रही है कि पूरे देश में लीगल एक्सेस में किसी को समस्या ना आए। इसी के अलावा सेक्शन थ्री ए जो है इस लीगल सर्विस अथॉरिटी एक्ट का, इसके अंडर में एक इंपॉर्टेंट बॉडी भी कॉन्स्टिट्यूट कर रखी है जिसको बोलते हैं national legal service authority, N L S A, NALSA भी बोल दिया जाता है इसको। इसका काम क्या है कि इन कमिटीज की फंक्शनिंग को प्रॉपरली इंश्योर करना। आप देखोगे कि नेशनल लेवल पर भी कमिटीज कॉन्स्टिट्यूट होती है इस तरीके की लीगल सर्विस प्रोवाइड करने के लिए, स्टेट लेवल पर भी कॉन्स्टिट्यूट होती है और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी इंश्योर होती है। कहने का मतलब कि किसी भी लेवल के ऊपर हमारे जो सिटीजन्स हैं उनको ये समस्या नहीं आनी चाहिए कि भाई हमारे पास में रिसोर्सेज नहीं थे इस वजह से हम केस हार गए। नहीं, ये कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा इनजस्टिस वाली बात हो जाएगी। अब आप देखोगे कि ये जो नालसा है, सबसे पहले हम बात करें इस एक्ट में legal services authority act of 1987 में जो नालसा स्टैब्लिश किया गया वो ही मोर और लेस आप देखोगे कि इन कमिटीज को मॉनिटर करने का काम करता है। अच्छा, ये कमिटीज को बनाने का जो काम है उसमें सबसे इंपॉर्टेंट रोल आ जाता है सुप्रीम कोर्ट का, ठीक है। यहाँ पर हम जब legal service committee of supreme court की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट का रोल आएगा, जिसमें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं इस नालसा में, और उसी के, उन्हीं के रिकमेंडेशन के आधार पर यहाँ पर ये लीगल सर्विस कमेटी है, इसके मेंबर्स की या चेयरमैन की नॉमिनेशन होती है। तो यहाँ पर अभी हम सुप्रीम कोर्ट की इस लीगल सर्विस कमेटी की बात कर रहे हैं, तो इसके चेयरमैन के तौर पे जस्टिस बी आर गवई का जो नाम आया है वो more or less chief justice of India की रिकमेंडेशन पे आया है। उन्होंने ये नाम सजेस्ट किया है कि हाँ जी इनको बना दिया जाए। काम क्या है कि कैसे भी करके सोसाइटी में कमज़ोर तबके के लोग हैं उनकी सहायता हो किसी भी लीगल इशू में। ध्यान रखें ये जो सुप्रीम कोर्ट की लीगल सर्विस कमेटी है इसमें मोर और लेस अभी के समय लगभग टेन मेंबर्स हैं। ओके, एक तो देखो चेयरपर्सन हो गए जो कि यहाँ पर जस्टिस बी आर गवई जी हो गए, और बाकी नौ मेंबर्स और होते हैं जिनको chief justice of India nominate करते हैं। इसके अलावा इन कमेटीज़ को काम कराने के लिए आपको पता है फर्दर ऑफिसर्स की रिक्वायरमेंट भी होती है, वो भी मोर और लेस आप देखोगे कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ कंसल्टेशन करते हैं और उन ऑफिसर्स की अपॉइंटमेंट होती है, जिसके चलते फिर easy going legal services available कराना पॉसिबल हो पाता है हमारे लोगों के लिए। इसके अलावा यहाँ पर हमें ये भी जानना जरूरी है कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 39 ए नो डाउट डीपीएसपी सीधा कहता है फ्री लीगल एड प्रोवाइड की जाए हमारे समाज के जो भी आ, कमज़ोर तबके के लोग हैं, बट साथ साथ में आर्टिकल 14 है ना वो भी कहता है राइट टू इक्वालिटी। इसका मतलब क्या हो गया कि हमारे समाज में जो लोग भी कमज़ोर हैं उनको पीछे नहीं रहने देना है, उनको भी बराबर ही एक्सेस मिले जो भी जस्टिस चल रही है उससे संबंधित। इसके अलावा कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 22 क्लॉज 1 ये क्या कहता है भाई, सीधी बात है एक इंडिविजुअल को पूरा अधिकार है कि खुद की बात, खुद के अगेंस्ट में कोई बात आए तो खुद को डिफेंड करने का अधिकार हो, राइट। आर्टिकल 22 ये कहता है कि अरेस्ट करो तो पहले बताओ कि हाँ भाई क्यों अरेस्ट कर रहे हो, और वहाँ पर डिफेंड करने की नौबत आए तो फिर डिफेंड करने की व्यवस्था भी वहाँ पर मिले। तो कहने का मतलब एक इंडिविजुअल कहीं पर भी जस्टिस एक्सेस करने में पीछे ना रहे, ये इंश्योर करना स्टेट की ड्यूटी है, ये ऑब्लिगेशन है। और इस तरीके से ये तीनों आर्टिकल्स जो हैं वो इस तरीके की fee free legal aid provide करने के लिए काम करते हैं। ये चीज़ हम ऑलरेडी प्रीवियस डिस्कशन में भी कवर कर चुके हैं, प्रीवियस आर्टिकल्स में भी कवर कर चुके हैं, तो ये चीज़ आपको ध्यान रख लेनी है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट अपना जो आर्टिकल है that is related to defamation law. देखो ये मानहानि का मामला है, डिफेमेशन से रिलेटेड हमारा एक कॉन्टेक्स्ट ऑलरेडी कवर्ड है, तो ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको समझने में। आप अगर किसी इंडिविजुअल को इस तरीके से हार्म पहुंचाना चाह रहे हो, एक होता ना कि बहुत ही ज़्यादा इंटेंशनली किसी को डैमेज करना चाह रहे हो, इंजरी पहुंचाना चाह रहे हो, फॉर एग्जांपल रेपुटेशन एकदम ही खत्म करने की कोशिश कर रहे हो, जैसे राहुल गांधी जी का केस हमने डिस्कस किया था कि उन्होंने मोदी कम्युनिटी के ऊपर ऐसा स्टेटमेंट दे दिया जिसके चलते सूरत के कोर्ट ने राहुल गांधी जी के खिलाफ में ये जो कहते हैं ना कि क्रिमिनल डिफेमेशन केस है उसके चलते उनको फिर बाद में एक कन्विक्ट कर दिया और उसके चलते फिर उनकी लोकसभा की मेंबरशिप है वो भी चली गई थी, राइट। तो पॉइंट यहाँ पर आता है कि किसी का भी मानहानि होना दो कैटेगरीज में आप डिवाइड कर सकते हो, एक तो सिविल कैटेगरी होती है और एक होती है क्रिमिनल। सिविल के अंदर तो क्या होता है कि पनिशमेंट ज़्यादा हैवी नहीं होता, मोर और लेस वहाँ पर मॉनेटरी कॉम्पनसेशन दिला दिया जाता है कि किसी इंडिविजुअल एक्स ने वाई के ऊपर उल्टा सीधा कोई कमेंट दे दिया तो वाई को जो है वो पूरे इवैल्यूएशन कैलकुलेशन के आधार पर जितना कुछ भी लॉस हुआ है उसकी कॉम्पनसेशन एक्स के द्वारा दे दी जाएगी। ये इस तरीके से सिविल केस में तो देखो मॉनेटरी सेटलमेंट का प्रोविजन रहता है, जिसमें कोई भी court, high court, subordinate court ये जजमेंट कर सकते हैं। वहीं दूसरी तरफ क्रिमिनल डिफेमेशन का मामला आ गया ना, इसका मतलब आपने इतना कुछ डैमेज कर दिया इंडिविजुअल का कि उसकी रिकवरी पॉसिबल नहीं है, तो वहां पर फिर इंडिविजुअल को जेल भी हो सकती है, फाइन भी हो सकता है और दोनों भी हो सकते हैं। और राहुल गांधी जी वाला केस जो है वो आप देखोगे कि इंडियन पीनल कोड के सेक्शन 500 के अंडर आ जाता है, और वैसे ये आपका सिविल डिफेमेशन है, ये सेक्शन 499 के अंडर आ जाता है। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रख लेना है डिफेमेशन का मतलब क्या होता है, किस तरीके से इसको ट्रीट किया जाता है। और वैसे हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 19 है, वो साफ-साफ आपको पता है प्रोविजन क्या करता है, freedom of speech and expression की। अब आपको पता है कि freedom of speech and expression unlimited तो है नहीं, एब्सोल्यूट तो है नहीं, वहां पर भी रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस हैं जो कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के उसी आर्टिकल के क्लॉज 2 में मेंशन्ड है कि अगर इंडिया की सॉवरेनिटी इंटीग्रिटी के लिए खतरा पैदा करने वाले कोई भी ऐसे काम कर रहे हो तो वो कहीं ना कहीं रोके जाएंगे भाई, सीधी बात है। देश की सिक्योरिटी के लिए, राष्ट्र की सिक्योरिटी के लिए खतरा बनने की कोशिश कर रहे हो तो भी केस दायर होगा या आपके ऊपर लिमिट्स इम्पोज होंगी। हमारे जिस भी देश के साथ में फ्रेंडली रिलेशन उनके खिलाफ में अगर कोई स्टेटमेंट देते हुए मिले तो कहीं ना कहीं आपको रोका जाएगा। पब्लिक ऑर्डर, that mean जो भी सारा एक सेटलमेंट प्रॉपर चल रहा है हमारे आसपास में, उसको बिगाड़ने की कोशिश की तो प्रॉब्लम, आसपास में जो एक डेकोरम है उसको बिगाड़ने की कोशिश की, दैट मीन्स मोरालिटी को कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हो तो आपके ऊपर लिमिटेशन है। अगर कोर्ट ने कोई जजमेंट दे दिया और वो चीज़ आप नहीं मान रहे हो, कोर्ट की डायरेक्टिव्स को नहीं मान रहे हो, कोर्ट का कंटेम्प्ट कर रहे हो, तो भी आपके freedom of speech and expression के ऊपर लिमिटेशन लगती है। और डिफेमेशन तो आ ही जाता है, क्योंकि आप freedom of speech and expression का यूज अगर करते हो तो उसमें आपको ये देखना होगा कि आपके जो फेलो सिटीजन्स हैं उनको कहीं ना कहीं खतरा नहीं हो, राइट। इसके अलावा फिर कहीं पर भी आप दंगे या फिर इस तरीके के काम भड़काने की कोशिश ना करो जो कि पूरे सिस्टम को हिला के रख दे। तो कहने का मतलब आपको freedom of speech and expression no doubt मिला हुआ है, आप एक्सरसाइज करिए, बट इन लिमिटेशंस को ध्यान में रखते हुए करिए। इनको कॉम्प्रोमाइज या इन पर कहीं पर भी खतरा मंडराया तो आपके ऊपर रेस्ट्रिक्शन लग जाएगी, आपके खिलाफ में कार्रवाई की जाएगी, राइट। तो इस तरीके से डिफेमेशन वाला मामला यहीं पर आ जाता है। चलते हैं आगे। फिर देखो इस पर्टिकुलर वीडियो का ये जो आपका जुडिशियल सेगमेंट वाला है ना, इसका अगर बात करें ना, ठीक है, बाकी तो और भी वीडियोस हैं और भी हमारे पास में आर्टिकल्स हैं इस पर्टिकुलर सेगमेंट का। ये हमारा लास्ट आर्टिकल शॉर्ट न्यूज़ का, इसमें कुछ चीज़ें हैं जो हमें समझनी है। फोरम शॉपिंग, फोरम शॉपिंग का मतलब क्या होता है? देखो सीधी बात है, जब कोई भी केस लड़ने के लिए जाता है कोर्ट में तो वो इंडिविजुअल अगर थोड़ा बहुत भी स्मार्ट हो और उसकी साठ घाट बढ़िया है, अंदर जजेस तक अप्रोच है मान लो, या फिर वकीलों से इतनी बढ़िया सेटिंग है कि उस इंडिविजुअल ने ऐसा, या फिर वकीलों ने कुछ ऐसा प्लान करने की कोशिश की कि भाई हम तो किस टाइम पर पर्टिकुलर हमारे केस को सुनवाई करवाएंगे जिस टाइम पर कोई एक्स वाई जी केस सुनवाई चल रही होगी। इसका मतलब क्या हो गया कि एक केस जो चल रहा है, जिसकी सुनवाई चल रही है या सुनवाई हो चुकी है, उसी केस के पैरेलल अगर आप अपने केस को लेकर के आते हो तो कहीं ना कहीं जो एग्जिस्टिंग लॉज हैं या कह सकते हो जो एग्जिस्टिंग जजमेंट है उसका बेनिफिट आपको अपने जजमेंट में मिलता हुआ दिखाई दे, तो वही चीज़ आपकी फोरम शॉपिंग हो जाती है कि हाँ भाई हमने सोच समझ करके ऐसा टाइमिंग चूज किया है या इस तरीके की टाइमिंग सेट करवा दी। आप चॉइस नहीं करते हो बट आपने सेटिंग करवा दी, राइट। तो आप उस टाइम पर इस अपने फेवर में जजमेंट आए उस तरीके के केस की वेट की कि यार ये केस आ रहा है हमारे फेवर का सा, तो इस केस में अगर जजमेंट आएगा तो ये हमें फेवर कर जाएगा बाद में। तो इस तरीके की अगर सेटिंग कर लेते हैं तो वो फोरम शॉपिंग होती है, जो कि मोर और लेस कहीं ना कहीं गलत है, राइट। क्योंकि फेवरेबल एंड गलत तो क्या मतलब इस ये कह सकते हैं कि हाँ जी फेवरेबल एनवायरनमेंट का बेनिफिट उठाने की कोशिश की जाए, राइट, वो चीज़ हो जाती है। फिर आ जाओ बेंच हंटिंग। सीधी बात है, आप ये डिमांड करने लगे हो कि मेरे केस को तो ये एक्स वाई जेड जजेस की बेंच ही सुने, और उसके ऊपर आप अपनी तरफ से साठ गांठ बिठाओ, पिटिशनर ये कोशिश करने लग जाए कि हाँ यार ये जजेस की बेंच के पास मेरा केस चला जाए तो बैठ जाए, तो बेंच हंटिंग कहलाती है। इसके अलावा नेक्स्ट आता है डॉक्ट्रिन ऑफ प्रोमिसरी एस्टॉपल। देखो किसी भी चीज़ को आप प्रॉमिस करते हो, मान लो आपने एक सिचुएशन में कोई स्टेटमेंट दे दिया एक्स, और फिर उसके मतलब कोई भी स्टेटमेंट दे दिया कि हाँ जी मैं ये कर लूंगा, फिर पता पड़ा कि सिचुएशन बदली और सिचुएशन आ गई वाई, बिल्कुल एडवर्स सिचुएशन, और आपने स्टेटमेंट बदल दिया, और आप कहते हो कि मेरी उस टाइम की स्टेटमेंट और अब की स्टेटमेंट दोनों अलग अलग सिचुएशन में है, तो आप इन दोनों को कॉन्ट्राडिक्शन में मत लो। तो ये चीज़ कहीं ना कहीं एक तरीके से प्रॉमिस जो है उसका वायलेशन हो गया। अब इस चीज़ को अगर ज्यूरिसडिक्शनल पर्पसेस में आप ये देखो कि दोनों स्टेटमेंट्स को आप मेंटेन करने की कोशिश करोगे तो वहां पर फिर जुडिशरी की तरफ से डॉक्ट्रिन ऑफ प्रोमिसरी एस्टोपल आ जाएगा, और उसमें क्या कहा जाएगा कि देखो आपने पहले जो बात कही थी वो, अब जो बात कही है वो दोनों बिल्कुल अलग अलग हैं, और दोनों में से सिर्फ एक ही बात मानी जाएगी जो कि मोर और लेस पहले जो आपने प्रॉमिस किया वो माना जाएगा। ये जनरली देखो कॉन्ट्रैक्ट्स होता है ना दो पार्टीज के बीच में, वहां पर यह बात उलझती है कि आपने पहले ये बोल दिया और फिर बाद में सिचुएशन बदली तो आपने अपनी स्टेटमेंट बदल दी है। तो यहां पर जरूरत पड़ती है कि doctrine of promissory estoppel apply हो, कि आपने जो पहले बात बोली वो चीज आपकी, आपको उस पर उतरना पड़ेगा खरा, दूसरी बात आपकी नहीं चलेगी। बट अभी रिसेंटली क्या होता है कि जो डिफेंस फोर्सेज में जो रिक्रूटमेंट का प्रोसेस होता है उसको लेकर के एक केस गया सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट से ये डिमांड की गई कि आप जो है डॉक्ट्रिन ऑफ ये जो प्रोमिसरी एस्टोपल है ये अप्लाई करो। क्यों कि सरकार ने पहले पहले कुछ और प्रॉमिस किया था, अब टाइम बदलने के साथ में सरकार का स्टेटमेंट कुछ और ही हो गया, तो यहाँ पर कोर्ट को कोर्ट में, कोर्ट को डिफेंस में जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस चल रहे हैं उसके चलते सरकार की अकाउंटेबिलिटी फिक्स करनी चाहिए, पहले वाले स्टेटमेंट पे सरकार को खरा उतरने के लिए फोर्स करना चाहिए। बट सुप्रीम कोर्ट की तरफ से क्या बोल दिया गया, देखो यहाँ पर मामला अगर पूरा ओवरऑल देखा जाए ना तो इसमें एक लार्जर पिक्चर देखते हैं ना तो ये स्टेटमेंट चेंज होना कोई खतरा पैदा नहीं कर रहा, तो इस केस में हम यहाँ पर प्रोमिसरी एस्टोपल वाला जो डॉक्ट्रिन है वो अप्लाई नहीं करेंगे। इसका मतलब सरकार अपना स्टेटमेंट बदल रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये प्रोबेबली अग्निवीर स्कीम से रिलेटेड था कि उस टाइम पर कई ऐसी रिक्रूटमेंट्स चल रही थी, ठीक है, और वो रिक्रूटमेंट जो थी वो होल्ड पे चली गई, और वो होल्ड पे चली गई और अब अग्निवीर स्कीम आ गई, तो वो होल्ड वाली स्कीम वाला जो प्रोविजन था वो लैप्स होकर के आपने अग्निवीर वाला अप्लाई कर दिया, तो उसके चलते सरकार का पहले का स्टेटमेंट और अब के स्टेटमेंट डिफरेंस आ गया। इसलिए डिमांड की गई थी कि यार सरकार की अकाउंटेबिलिटी फिक्स करने के लिए doctrine of promissory estoppel apply करो। बट सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला कि भाई लार्जर पिक्चर देखने पे ये स्टेटमेंट चेंज होने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, सरकार स्टेटमेंट चेंज कर रही है, अगर अपना स्टैंड चेंज कर रही है कोई इश्यू नहीं है। तो इस तरीके से ये कहीं ना कहीं एक ऐसा कह सकते ना कि सुप्रीम कोर्ट का या फिर कोर्ट की तरफ से अपनी तरफ से ये एक प्रोसेस है वो फॉलो किया जाता है। फिर आ जाओ जज रिक्यूजल। जजेस रिक्यूजल का मतलब ये है कि मान लो कोई केस है और उस केस में जो जजेस की बेंच बैठ रही है ना, जिनके सामने सुनवाई जा रही है, वो जजेस की बेंच में से एक या दो जजेस को यूं लगा कि यार इस केस को अगर मैं सुनूंगा तो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आएगा, क्योंकि इसमें मेरा भी मामला उलझा हुआ है, तो मैं तो देखो इस केस में नहीं हूं, मैं अपने आप को विड्रॉ करता हूं। तो इस तरीके से जज ने अपने आप को रिक्यूज कर दिया। इससे क्या हुआ कि वहां पर नए जज की जगह बनेगी, नया जज आ जाएगा, फिर एक अनबायस्ड मैनर में बिना किसी प्रॉब्लम के जजमेंट देना पॉसिबल हो पाएगा। तो ये जो काम हो गया जहां पर जज ने अपने आप को एक पर्टिकुलर सुनवाई में बेंच में से खुद को विड्रॉ कर लिया, this is known as जजेस रिक्यूजल। ओके, इसके बारे में देखो कोई स्टैट्यूटरी लॉ या कुछ नहीं है, ये एक सिंपल प्रोसेस है जो कि नॉर्मली मोर और लेस, आप देख सकते हो हायर जुडिशरी में देखा जाता है। ठीक है, तो इस तरीके से Judicial System से रिलेटेड हमारा जो पोर्शन था वो कंप्लीट हुआ।